Hi, Hindi audio book dot com में आपका स्वागत है। आइए आज सुनते हैं roger w babson द्वारा लिखित बुक What is success का पहला चैप्टर, जिसका टाइटल है महान लोगों का विश्लेषण। मुझे एक बार स्वर्गीय जे पियरपोंट मॉर्गन के साथ महासागर पार करने का अवसर मिला था। हम दोनों इटली जा रहे थे। हम अब एड्रियाटिक समुद्र में यात्रा करते हुए पहले अजोरेंस और मेडिरा आइसलैंड में कुछ समय रुककर आगे जाते थे, लेकिन इस बार कुछ यात्रियों को छोड़कर हम मेडिरा आइसलैंड के पहाड़ों पर मिस्टर मॉर्गन के साथ चल पड़े। यात्रा शुरू करने के लिए पहाड़ी की शुरुआत में ही बने टिकट ऑफ़िस से हमने राउंड ट्रिप टिकट खरीद लिया। हमारी संख्या ज़्यादा होने के कारण हमें टिकट खरीदने के लिए खिड़की के सामने लाइन बनानी पड़ी। यह लाइन काफ़ी तेज़ी से बढ़ रही थी। अब मिस्टर मॉर्गन की बारी आई और वे खिड़की पर पहुँच गए, लेकिन उन्हें यहाँ काफ़ी समय लग रहा था। इस देरी का कारण पूछने पर पता चला कि मिस्टर मॉर्गन के पास वहाँ पर चलने वाली करेंसी नहीं थी, बल्कि उनके पास अमेरिकी डॉलर थे। हालाँकि यह टिकट मात्र कुछ सेंट की ही थी, लेकिन फिर भी सही पैसा नहीं होने की वजह से उन्हें इसे खरीदने के लिए काफ़ी मशक्कत करनी पड़ी। इस समय मॉर्गन का टिकट पाने के लिए वास्तव में डॉलर की बजाय बहुत ज़्यादा समय और तर्क शक्ति की आवश्यकता थी। वे जब वापस जहाज़ पर लौटे, तब उन्होंने महसूस किया कि उनका समय इतना कीमती है कि उन्हें हर घंटे के सैकड़ों डॉलर मिल रहे थे, लेकिन फिर भी कुछ छुट्टे पैसे यानी पन्नी इकट्ठी करने के लिए सैकड़ों डॉलर का समय और मेहनत करनी पड़ी थी। इस हिसाब से जब उन्होंने पूरे ग्रुप का हिसाब लगाया तो उन्होंने यहाँ पर जितना समय लगाया था, इसकी लागत कई हज़ार डॉलर थी। इसे लेकर मिस्टर मॉर्गन निराश नहीं थे, बल्कि वे तो केवल उत्तर खोज रहे थे कि इंटेग्रिटी का कोई सबक कभी महँगा नहीं पड़ता, क्योंकि इंटेग्रिटी सीखने की आवश्यकता आज के कारोबारी जीवन में सबसे बड़ी उच्च पदों पर बैठे लोगों को है। मॉर्गन कहते हैं कि जब भी इंटीग्रिटी सीखने का कोई अवसर उनके सामने प्रेजेंट होता है तो वे इसे लपक लेते हैं। कभी कभी अवसर तब भी उनके सामने आता है जब वे न्यूयॉर्क बैंक के अध्यक्ष या किसी ग्रेट रेल रोड सिस्टम के जनरल मैनेजर के साथ बात कर रहे होते हैं। और कभी कभी अवसर ऐसे समय पर आता है जब सड़क पर चलने वाले के साथ बातचीत करते समय या टिकट खरीदते समय, जैसा कि आज सुबह हुआ था। बिज़नेस की सबसे बड़ी ज़रूरत अखंडता यानी इंटीग्रिटी है, और जब इसे सीखने का अवसर होता है तब यह बिना किसी कीमत के हमारे सामने उत्पन्न हो जाता है। खासकर युवाओं को इसे सीखने की ज़रूरत है, क्योंकि यह हर बार आपकी सफलता को निश्चित करने की गारंटी देता है।
जे पियरपोंट मॉर्गन उस दौर के एक सर्वश्रेष्ठ कप्तान थे, जब अमेरिकी वित्त में आईएनजी आंकड़ा 93 की मंदी के बाद मार्केट उठ रहा था। अभी तक वे कई मायनों में एक बहुत ही साधारण व्यक्ति थे। उनका एक अनिश्चित स्वभाव था, जिसे उन्होंने बड़ी मुश्किल से नियंत्रित किया। उनका सबसे खास स्वभाव यह था कि वे अक्सर जल्दी निर्णय और एक्शन ले लेते थे, जिससे वे अक्सर गंभीर गलतियाँ कर बैठते थे, जिसका उनके दुश्मन लाभ उठाते थे। लेकिन वे मित्र और शत्रु दोनों को एक समान देखते थे, जिससे सभी ने उन पर भरोसा किया। जब दो बड़े रेल रोड सिस्टम के बीच किसी बात को लेकर अनबन हो गई थी, तब अधिकारियों ने इसे सुलझाने का भार मॉर्गन के कंधों पर छोड़ दिया। उस समय जब कई ग्रेट स्टील कॉरपोरेशन ने एक दूसरे को बर्बाद करने के लिए कीमतें कम करनी शुरू कर दी थी, तब मॉर्गन अकेले आदमी थे जो उस समय के इस फाइनेंशियल कम्युनिटी को आने वाली बर्बादी से बचा सकते थे। इससे पहले भी इस कम्युनिटी पर जब भी कोई मुसीबत आई, उस समय सभी ने एकमत से मॉर्गन पर सहमति जताई कि वे जैसा कहेंगे, हम सभी वैसा ही करेंगे। और इसी विश्वास को बनाए रखते हुए वे उन्हें इस अंधेरे जंगल से बाहर लेकर आए। और यह बात विशेष रूप से उन्नीस सौ तिरानवे, उन्नीस सौ तीन और 1907 की भयंकर मंदी के समय सच साबित हो चुकी थी। वे एकमात्र ऐसे व्यक्ति थे जो मंदी के दौरान विचलित करने वाली ताकतों को एक साथ लाने और उन्हें सामान्य उद्देश्य के लिए काम करने में सक्षम बनाते थे। उन्होंने उन पर भरोसा किया, क्योंकि वे ईमानदारी से अपनी कम्युनिटी के साथ हमेशा खड़े रहे। यह गुण उन्हें अपने पिता जूलियस से विरासत में मिला था, जिसे अब उनका बेटा जैक आगे बढ़ा रहा है, जो अब मॉर्गन हाउस का मुखिया है। एक सफल करियर की बिल्डिंग बनाने के लिए इंटीग्रिटी सबसे पहली खड़ी की जाने वाली दीवार है। बेईमान आदमी इसमें कभी सुखी नहीं रह सकता। सच्चाई और खुशी हमेशा एक साथ रहते हैं। हो सकता है एक सच्चा आदमी हो और खुश न हो, लेकिन यह नहीं हो सकता कि एक झूठा इंसान हमेशा खुश हो। इस संसार में किसी भी बीमारी की अपेक्षा बेईमानी ने लोगों को सबसे ज़्यादा मारा है। मेरे प्रोफेशनल वर्क के दौरान मुझे बड़ी बड़ी इंडस्ट्रीज़ की हिस्ट्री स्टडी करने का अवसर मिला है। मैंने इस स्टडी के दौरान यह पाया है कि इन सभी बड़े बिज़नेस में से प्रत्येक को बनाने के लिए इसका विचार सबसे पहले किसी एक व्यक्ति की आत्मा में पैदा हुआ है। इसी तरह अमेरिका के किसी भी महापुरुष के संघर्षों को बताए बिना अमेरिका के किसी भी महान उद्योग की कहानी बताना असंभव है।
इसलिए जब स्टीमशिप के बारे में बात की जाती है तो हम फुल्टन के बारे में सोचते हैं। जब ट्रांस अटलांटिक केबल के बारे में बात की जाती है तो हम फ़ील्ड के बारे में सोचते हैं। जब टेलीग्राफ का उल्लेख किया जाता है तो हम मोर्स के बारे में सोचते हैं, और जब काटने की मशीन दिखाई देती है तो हम मैककॉर्मिक के बारे में सोचते हैं। रबड़ उद्योगों के साथ गुडियर का नाम हमेशा के लिए जुड़ा रहेगा। राइट का नाम हवाई जहाज़ के साथ, एडिसन का नाम गर्मा गर्म बल्ब के साथ, वायरलेस टेलीग्राफ के साथ मार्कोनी और अलेक्जेंडर ग्राहम बेल टेलीफोन के साथ। फिर जब कोई उन लोगों के जीवन का अध्ययन करना शुरू करता है तो वह अनिवार्य रूप से पाता है कि वे सभी अत्यधिक मेहनती थे। प्रतिभा ही कड़ी मेहनत का दूसरा नाम है। इससे ज़्यादा सत्य और दूसरा कोई भी आज उपलब्ध नहीं है। मुझे याद है कि एक बार मैं अपने न्यूयॉर्क ऑफ़िस में था और क्लर्क ने मुझे बताया था कि थॉमस ए एडिसन के सहायक मिस्टर मिडोक्राफ्ट मुझसे फ़ोन पर बात करना चाहते हैं। वे न्यूजर्सी के वेस्ट ऑरेंज से बात कर रहे थे और उन्होंने कहा कि मिस्टर एडिसन मुझे आज 12 बजे मिलना चाहते हैं। मैंने अपनी घड़ी को देखते हुए जब उसमें अभी बारह बजने में बीस मिनट बाकी थे, मैंने उत्तर दिया, मुझे माफ़ कीजिएगा, अब बारह बजने में मात्र बीस मिनट ही बचे हैं। इतने कम समय में मैं संभवतः वेस्ट ऑरेंज, न्यू जर्सी तक समय पर नहीं पहुँच सकता। ओह, मिस्टर मिडोक्राफ्ट ने उत्तर दिया, मिस्टर एडिसन आपसे दोपहर के बारह बजे नहीं, बल्कि वे तो आपसे रात के बारह बजे मिलने के लिए कह रहे हैं। लगभग दस बजे मैं पेंसिल्वेनिया होटल से निकला, जहाँ मैं न्यूयॉर्क में रुकना पसंद करता हूँ, और वेस्ट ऑरेंज न्यू जर्सी के लिए ट्रेन पकड़कर लगभग ग्यारह बजे मिस्टर एडिसन के घर पहुँचा। मुझे लिविंग रूम में ले जाया गया और मिस्टर एडिसन पियानो पर कुछ संगीत सुन रहे हैं। उनके पास एक प्रसिद्ध पियानो वादक था जो संगीत को जोड़ने की कोशिश कर रहा था। यह एक भव्य पियानो था जिसका कवर चौड़ा था। मिस्टर एडिसन पियानो के दूसरी तरफ़ झुके हुए थे और अपने कान को हाथ और अपने सिर को कवर किए हुए थे। ज़ाहिर तौर पर फोनोग्राफ संगीत के सभी टुकड़ों को ठीक से रिकॉर्ड नहीं कर सका था। इस अद्भुत मशीन द्वारा हाई और लो नोड अच्छी तरह से रिकॉर्ड नहीं किए गए थे। मिस्टर एडिसन के पास इस समय बड़ी संख्या में संगीत के सिलेक्शन के ऑप्शन थे, जो यह आदमी बजाने की कोशिश कर रहा था। वे इनमें से कुछ को कुछ राग बजाए जाने के बाद बाहर फेंक देते थे। कुछ को वह आधा बजाता और फिर बाहर फेंक देता। कभी कभी वह किसी को ठीक पाता तो उसे अपनी जेब में रख लेता। अब बारह बजने में पाँच मिनट बाकी थे, जब उन्होंने इसे बर्खास्त कर दिया। फिर पियानो वादक और मुझे ऊपर आने के लिए कहा। ठीक बारह बजे हम भोजन के लिए बैठ गए।
मिसिज एडिसन ने मुझे बताया कि इतनी देरी में भोजन करना हमारे साथ एक प्रथा जैसी ही बात बन गई है। मिस्टर एडिसन विलक्षण प्रतिभा के धनी थे। एक दिन में 18 से 20 घंटे काम करना उनके लिए कुछ भी नहीं था। जब वे किसी काम में ज़्यादा इंटरेस्ट लेते थे तो दो या तीन दिनों तक बिना कपड़े बदले लगातार लैब में व्यस्त रहते हैं। हालाँकि उनकी लैब उनके घर के नज़दीक ही थी। यदि हम इंडस्ट्री के उन महान लोगों की कोई एक उत्कृष्ट विशेषता की बात करें, जो उनकी सबसे कॉमन बात है, वह यह है कि उनमें से प्रत्येक किसी न किसी काम में फेल रहे हैं। किसी भी एक मनुष्य में सभी गुण नहीं हो सकते हैं। इंडस्ट्री के लगभग हर महान कैप्टन की निर्णय लेने की क्षमता को छोड़कर कोई न कोई विशिष्ट कमज़ोरी होती है। दूसरी ओर, वे सभी ज़बरदस्त मेहनती होते हैं। जब वे लोग जनरल बोगी में सवारी करते हैं तो अक्सर उनके पक्ष और विपक्ष में आमतौर पर चर्चा सुनने को मिलती है। धन, शक्ति और प्रसिद्धि अर्जित करने वालों की आलोचना और महिमा मंडन करना आम बात है। हालाँकि आपने इन ग्रेट पर्सनैलिटीज में से एक को भी कभी नहीं सुना हो सकता है। आप बिना इनके आलोचकों को सुने भी सर्वसम्मति से इस बात के लिए सहमत हो सकते हैं कि वे एक महान कार्यकर्ता थे। उनके बारे में और जो कुछ भी निश्चित तौर पर कहा जाए तो यह है कि वे मेहनती हैं। वे सुबह ऑफ़िस में सबसे पहले और रात में निकलने वाले सबसे आखिरी इंसान होते हैं। वे हमेशा अपने काम के बारे में सोचते रहते हैं। इसलिए इंडस्ट्री के लिए उन्हें सफलता की दूसरी दीवार के रूप में चुनना बहुत ही उचित है। इसके अलावा इंटीग्रिटी की तरह ही यह एक महत्वपूर्ण वॉल है। ये दोनों मिलकर ही किसी भी स्ट्रक्चर का कॉर्नर बनाते हैं। अठारह से लेकर 1903 तक मैगजीन्स और न्यूज़पेपर्स ने स्टैंडर्ड ऑयल कंपनी और उसके संस्थापक जॉन डी रॉकफेलर की बहुत सारी कहानियाँ पब्लिश की थी। स्टैंडर्ड ऑयल कंपनी या मिस्टर रॉकफेलर के बारे में इन दिनों मार्केट में कुछ भी बुरा नहीं था। फिर भी इन नामों के बारे में पब्लिश करना और पढ़ना दोनों का ही लोगों में एक अट्रैक्शन था। उनके बारे में लिखने के लिए लोग इतना तक ख्याल करते थे कि वे किस बिल्डिंग में जा रहे हैं, वे किस शहर का दौरा कर रहे हैं। जब भी कोई इस तरह की बात सामने आती तो यह खबर पूरे देश में टेलीग्राफ द्वारा हर अखबार में महत्वपूर्ण समाचार में भेज दी जाती थी, ताकि यह उनमें पब्लिश की जा सके।
मुझे स्पष्ट पता नहीं है कि उनके साथ इस तरह का व्यवहार क्यों किया जा रहा था। हो सकता है रॉकफेलर दुनिया के सबसे अमीर व्यक्ति थे, इसलिए, या फिर शायद जनता की भावना बदल रही थी, इसलिए भी हो सकता है, लेकिन वास्तव में यह मुझे नहीं पता। लेकिन फिर भी वे उन दिनों अमेरिका में महान उत्कृष्ट व्यक्ति थे और वे अपने समय के किसी भी राष्ट्रपति, बैंकर या रेल रोड मैग्नेट को बहुत ज़्यादा प्रभावित करते थे। वे वास्तव में एक रिमार्केबल पर्सन थे। उनका जन्म 8 जुलाई उन्नीस सौ उनतालीस को रिचफोर्ड एनवाई में हुआ था। वे 14 साल की उम्र में क्लीवलैंड शिफ्ट हो गए और 16 साल की छोटी सी उम्र में 25 डॉलर पर मंथ पर काम करने लगे थे। चार साल काम करने के बाद उन्हें प्रति वर्ष केवल 700 डॉलर ही मिलते थे और फिर भी वे 55 वर्ष की एज में दुनिया के सबसे अमीर व्यक्ति के रूप में रिटायर हुए। मैंने रॉकफेलर की पावर के सीक्रेट्स के बारे में कई चर्चाएँ सुनी है। कुछ लोगों ने यह तर्क दिया है कि यह उनकी तीव्र धार्मिक भावनाओं के कारण संभव हो पाया है और दूसरों ने उनकी ज़बरदस्त ऊर्जा को इसका कारण बताया है। वह कुछ ने इसे उनकी गहरी दूरदर्शिता को कारण बताया। हालाँकि उनके सबसे करीबी दोस्त बताते हैं कि उनकी सफलता का सबसे बड़ा कारण उनकी इंटेलिजेंस थी, जिसका उन्होंने व्यापक रूप से उपयोग किया था। हालाँकि उनके पास कोई कॉलेज की डिग्री नहीं थी, बस केवल कुछ वर्षों की साधारण स्कूली शिक्षा मात्र ही थी, लेकिन वे जीवन भर हमेशा एक छात्र ही थे। वे हर समय सीखते रहते थे। उन्होंने सबसे पहले तो अपनी नौकरी में महारत हासिल की, जो उन्हें मिली थी। उनके बारे में यह भी कहा जाता है कि वे इतने भाग्यशाली व्यक्ति थे कि जब उन्होंने तेल उद्योग में प्रवेश किया तो इस सेक्टर में गजब का उछाल आया था। जब कोई रॉकफेलर के बारे में सुनता है तो वह स्वाभाविक रूप से ऑटोमोबाइल और गैसोलीन के यूनिवर्सल यूज़ के बारे में ही सोचता है। फिर भी जब रॉकफेलर दुनिया के सबसे अमीर आदमी थे, तब कपड़े साफ़ करने के लिए दर्जी के अलावा ऑटोमोबाइल और गैसोलीन जैसी कोई चीज़ नहीं थी। नहीं, इसका मतलब है कि पेट्रोलियम इंडस्ट्री और रॉकफेलर के लक के बीच में कोई सीधा संबंध नहीं था। उन्होंने तो अपना सारा धन अपनी बुद्धि और संगठन कुशलता से बनाया था। कुछ का यह दावा भी है कि रॉकफेलर ने ही ऑटोमोबाइल उद्योग को इतना बड़ा बनाया था। कुछ का यह भी दावा है कि रॉकफेलर ने ही ऑटोमोबाइल उद्योग को संभव बनाया था, लेकिन ऑयल इंडस्ट्री को संगठित करने में उनके प्रारंभिक कार्य के बिना ऑटोमोबाइल का व्यवसायीकरण नहीं किया जा सकता था, लेकिन यह ऐसा नहीं है।
रॉकफेलर ने अपने प्रारंभिक वर्षों में एक फॉरवर्डिंग और प्रोड्यूस कमीशन बिज़नेस से संबंधित काम किए थे। वे एक नेचुरल स्टूडेंट और इन्वेस्टिगेटर थे। वे एक कमीशन हाउस में काम करते थे और उस फर्म के माध्यम से ओहियो के किसानों को अपना कस्टमर बनाकर उनके सौदे करवाते थे। उस कमीशन हाउस के साथ उन चार वर्षों के दौरान उन्होंने खुद बिज़नेस शुरू करने का फैसला किया और फिर वे यह निर्धारित करने के लिए निकल पड़े कि किस बिज़नेस लाइन में सबसे ज़्यादा ग्रोथ और डेवलपमेंट हो सकती है। उन दिनों ऑयल इंडस्ट्री अपनी युवावस्था में थी। उन्होंने बहुत सावधानी पूर्वक इन्वेस्टिगेशन और कैलकुलेशन करने के बाद इसे चुना। जब वे 22 वर्ष के थे, तब उन्होंने एंड्रयूज क्लार्क एंड कंपनी की ऑयल रिफाइनिंग फर्म की स्थापना में मदद की थी, जिसे कुछ ही समय बाद रॉकफेलर एंड एंड्रयूज नाम दे दिया गया था। वे न केवल काम खत्म करने के लिए, जैसे उन्हें क्या करना चाहिए, बल्कि दूसरे उनके काम में क्या रुकावट डाल सकते हैं और दूसरे उनके काम में कैसे सहयोग कर सकते हैं, यहाँ तक वे विचार करते थे। उनके पास ज़बरदस्त विजन था। वे हमेशा आगे की ओर देखते थे। यही ट्रू इंटेलिजेंस होती है। आज भी किसी कॉलेज में डिप्लोमा इन इंटेलिजेंस नहीं करवाया जाता है। कुछ लोग मेमोरी को इंटेलिजेंस मानने की गलती कर बैठते हैं, जो गलत है। एक फोनोग्राफ या डिक्टाफोन भी इंटेलिजेंट नहीं होते हैं। एक बहुत बड़ी पब्लिक लाइब्रेरी में बड़ी संख्या में फैक्ट उपलब्ध होते हैं, लेकिन यह इंटेलिजेंस नहीं है। एक बार मिस्टर रॉकफेलर से पूछा गया कि वे अपनी इंटेलिजेंस के बारे में किसे श्रेय देना चाहेंगे। तब उन्होंने उत्तर दिया, मेरे पास जो भी इंटेलिजेंस यानी बुद्धि है, वह मेरे पिता और माँ की देन है। वे ही थे जिन्होंने मुझे प्रशिक्षित किया। मुझे याद है कि जब मैंने अपना बिज़नेस शुरू किया तो मेरे पिताजी ने मुझे दस प्रतिशत ब्याज पर एक हज़ार डॉलर उधार दिए थे। मुझे पैसा उधार देते समय उन्होंने मुझे क्रेडिट की बुनियादी बातों पर और क्रेडिट कैसे एस्टाब्लिश किया जाए, इस पर कुछ अच्छी और बुनियादी बातें सिखाई थी। यह जानकारी मेरे फॉर्चून का बेस थी। उन्होंने न केवल मुझे अपने दायित्वों को पूरा करने में सक्षम होने की आवश्यकता के बारे में निर्देश दिए, बल्कि उन्होंने इस प्रोसेस में मेरी पूरी तरह से परीक्षा ली। जब भी मनी मार्केट में एक पिंच होता, तब मेरे पिता मुझे मेरे लोन के बारे में याद दिलाते थे। पहली बार जब मैं अपने लोन की किस्तें नहीं चुका पाया था, तब उन्होंने मुझे बुरी तरह से डांटा था। अगली बार जब उन्होंने मुझे फ़ोन किया तो मैं हज़ार डॉलर का आधा भुगतान करने में सक्षम था, लेकिन फिर भी उन्होंने मुझसे तीखी बात की। हालाँकि कुछ ही हफ्तों में वे मुझे 500 डॉलर का कर्ज देने के लिए फिर से तैयार हो गए थे, जो मैंने उन्हें चुकाए थे।
उसके बाद मैं हमेशा अपने दायित्वों को पूरा करने के लिए अंडर कंट्रोल था और जब भी उन्होंने हज़ार डॉलर की मांग की, मैं उन्हें भुगतान करने में सक्षम हो चुका था। केवल ऐसे टेस्ट और ट्रेनिंग से ही वास्तव में इंटेलिजेंस सिखाई जाती है। इंटेलिजेंस को बुक्स या लेक्चर से नहीं सीखा जा सकता। टीचर्स और ट्यूटर्स यात्रा का रास्ता बता सकते हैं, लेकिन यात्रा आपको ही पूरी करनी पड़ेगी। इंटेलिजेंस सक्सेस स्ट्रक्चर की तीसरी दीवार होती है, लेकिन जैसा कि रॉकफेलर ने संकेत किया है कि यह इंटेलिजेंस ही है जो एक्सपीरियंस और ट्रेनिंग से आती है। इसलिए मनुष्य की जीवन पर्यंत शिक्षा के संबंध में लैब वर्क और लाइव इंस्पेक्शन की इंपॉर्टेंस होती है। बुक्स एक वैल्यूएबल टूल है, लेकिन इन टूल्स का कैसे बेहतरीन तरीके से उपयोग किया जा सकता है, यह केवल एक्सपीरियंस और प्रैक्टिस के माध्यम से सीखा जा सकता है। 11 नवंबर अठारह को लंदन में एक बच्चे का जन्म हुआ, जिसका अमेरिका आना और दुनिया के सबसे बड़े इलेक्ट्रिक पावर सिस्टम को विकसित करना तय था। लड़के का नाम सैमुअल इंसुल रखा गया और वह 28 फरवरी 1881 को अमेरिका में उतरा। कुछ समय के लिए उसने न्यूयॉर्क में मिस्टर एडिसन को उस शहर की लाइट सिस्टम डेवलप करने में मदद करने के लिए काम किया। हालाँकि यह अठारह का साल था जब मिस्टर इंसुल की सर्विस को वास्तव में मान्यता दी गई और अठारह से पहले उन्हें शिकागो एडिसन कंपनी के अध्यक्ष के रूप में अपना महान अवसर दिया गया था। कई बड़े बड़े लोग इलेक्ट्रिक इंडस्ट्री के डेवलपमेंट से जुड़े हुए थे। इस पुस्तक के पुराने पाठकों को व्हिटनी, विडेनर, यरकेस और ब्रेडी जैसे नाम याद होंगे। ये और उनके सहयोगी सभी पुराने स्कूल के दोस्त थे। हालाँकि सैमुअल इंसुल ने इलेक्ट्रिक फ़ील्ड में एक नया क्रम विकसित किया। वे इस इंडस्ट्री के पहले महान प्रमोटर थे, जिनके पास कल्पना और दूरदर्शिता थी। कई लोगों ने इंसुल को कोरे सपने देखने वाला कहा। दूसरों ने लापरवाही से उनकी पहल को गलत समझा। हालाँकि कुछ लोगों ने अधिक कंस्ट्रक्टिव और क्रिएटिव कार्य किया है या ज़्यादा टेक्निकल और मनोवैज्ञानिक कठिनाइयों को दूर किया है। जब आज इलेक्ट्रिक इंडस्ट्री में जो दो नाम प्रमुखता से लिए जाते हैं तो उनमें सबसे पहला नाम आता है, वह है शिकागो के मिस्टर इंसुल और दूसरा नाम है डेट्रॉइट के मिस्टर डोव। जब इनकी सबसे आउटस्टैंडिंग विशेषताओं की बात की जाती है तो सभी इस बात से सहमत हैं कि उनकी सफलता, उनकी पहल करने की क्षमता और कल्पना के कारण है।
इंसुल सैमुअल ने अपना करियर एक ऑफ़िस बॉय के रूप में सवा डॉलर प्रति सप्ताह से शुरू किया था। जब उन्हें शिकागो में एक छोटे इलेक्ट्रिक कंपनी की अध्यक्षता दी गई तो कंपनी का कुल उत्पादन केवल 4000 हार्स पावर था। आज इंसुल के पावर स्टेशनों में लगभग सात लाख हॉर्स पावर की प्रोडक्शन कैपेसिटी है और कई वाटर पावर के प्रोडक्शन के अलावा एक दिन में तीन से चार सौ टन कोयले का यूज़ होता है। वे आज लगभग बीस हज़ार लोगों को रोज़गार देते हैं और उनकी पावर की सेल से होने वाली आय लगभग एक मिलियन डॉलर प्रति सप्ताह की इनक्रेडिबल अमाउंट तक पहुँच जाती है। मैंने एक बार शेनेक्टेडी के डॉक्टर स्टीनमेट्ज से पूछा कि वे आजकल अपनी ऊर्जा को किन नए आविष्कारों में लगा रहे हैं। उन्होंने उत्तर दिया कि उनके पास नए आविष्कारों को देने के लिए अधिक समय नहीं है, क्योंकि इसने उन्हें इंसुलिन में व्यस्त रखा है। इंसुल लगातार बड़े बिजली स्टेशनों का निर्माण कर रहे थे, जिससे बड़े बड़े वोल्टेज को संचारित करना आवश्यक था। इसमें मेरा सारा समय लग जाता है, डॉक्टर स्टीनमेट्ज ने कहा। इंसुल विकसित होने वाली पावर की देखभाल करने के लिए इंसुलेटर को पर्याप्त रूप से सुरक्षित रूप से डिज़ाइन करने के लिए ही समय लग रहा है, बस। इंसुल पहले इलेक्ट्रिक इंजीनियर थे, जिनके पास लगभग पूरे राज्य को आपूर्ति करने के लिए एक बड़ी सिंगल यूनिट इस्टेब्लिश करने और अपने सपनों को सच करने की दृढ़ता दोनों की पहल थी। किसी के काम की योजना बनाना एक बात है और किसी की योजना पर काम करना दूसरी बात है। आज कई ऐसे लोग हैं जिनके पास इंटेग्रिटी यानी ईमानदारी और इंडस्ट्री है और यहाँ तक कि इंटेलिजेंस भी है, लेकिन फिर भी सक्सेस नहीं हो पाते हैं। उनके पास नए इंटरप्राइजेस शुरू करने, नई राहों को आगे बढ़ाने और नई सर्विस को करने की पहल करने की चौथी गुणवत्ता का अभाव है। अपने पिता के बाद मैं हमेशा सबसे ज़्यादा ऋणी हूँ तो वह है द सैटरडे इवनिंग पोस्ट के संपादक जॉर्ज एच लोरीमर का। मिस्टर लोरीमर अपने पिता की तरह उच्चतम सिद्धांतों के व्यक्ति हैं। वे स्टील की तरह चतुराई के स्वभाव के हैं। जब उन्होंने कॉलेज छोड़ दिया तो वे शिकागो चले गए और जल्द ही आर्मर एंड कंपनी के संस्थापक के सचिव बन गई। समय के साथ वे आर्मर प्लांट के एक महत्वपूर्ण विभाग के प्रमुख बन गए। एक समय के बाद श्री आर्मर की गंभीर चेतावनी की अवहेलना करते हुए कि वह जीवन भर एक गरीब व्यक्ति की पीठ खुजलाएँगे, उन्होंने अपने पद से इस्तीफा दे दिया और बोस्टन चले गए, जहाँ वे द बोस्टन पोस्ट के एक रिपोर्टर बन गए।
आगे की ट्रेनिंग की आवश्यकता महसूस करते हुए उन्होंने एक या दो साल कोल्बी कॉलेज में बिताए, जहाँ उन्होंने साहित्य और आर्थिक अध्ययन में विशेषज्ञता हासिल की। अगर आप मिस्टर साइरस एच कार्टिस या मिस्टर एडवर्ड बोक या कॉलिन्स बिज़नेस मैनेजर या बॉयड एडवर्टाइजमेंट मैनेजर से पूछेंगे कि लोरीमर की सफलता का रहस्य क्या है तो वे जवाब देंगे, इंटेंसिटी यानी तीव्रता और कंसंट्रेशन यानी एकाग्रता। वे केवल एक समय में एक ही काम करते हैं और केवल एक ही विचार पर सोचते हैं। उस समय किसी भी दूसरे काम के बारे में उनकी रुचि जगाना असंभव है। द सैटरडे इवनिंग पोस्ट पर उनका दिमाग लग गया है और इसके अलावा उन्हें दाएँ और बाएँ कुछ नहीं दिख रहा है। उन्हें सभी प्रकार के सम्मान, बड़े निगमों और इसी तरह के निदेशकों की पेशकश की गई, लेकिन कोई फ़ायदा नहीं हुआ। बैंकों ने उन्हें अपने बोर्ड ऑफ़ डायरेक्टर बनाने की कोशिश की है। सरकार ने उन्हें सम्मान दिया है, लेकिन वे बस एक ही बात कहते हैं कि मैं तो बस यह एक काम करता हूँ। एक दिन मैंने उनके एक परिचित से पूछा कि लोरीमर गोल्फ क्यों नहीं खेलते हैं? जवाब था, लोरीमर तब तक कुछ नहीं करेंगे जब तक वे इसे अच्छी तरह से खेलना सीख नहीं लेते हैं। लेकिन समस्या यह है कि उनके पास अच्छी तरह से गोल्फ खेलना सीखने का समय ही नहीं है और परिणाम स्वरूप वे इसे बिल्कुल भी नहीं खेलेंगे। यही सिद्धांत है जिस पर वे काम करते हैं। उनके साथ के अन्य लोग इंडस्ट्री के महान कप्तान बन गए हैं, क्योंकि लोरीमर की तरह वे पिता की धार्मिक भावनाओं और माँ की कठोर तपस्या की संयुक्त सोच हैं। लेकिन पब्लिशिंग के सबसे कठिन बिज़नेस में कोई भी इतनी अच्छी तरह से सफल नहीं हुआ है। लोरीमर न केवल एक बड़ी सफलता बन गए हैं, बल्कि उन्होंने सबसे कठिन इंडस्ट्री में सक्सेस प्राप्त की है। उनकी सफलता उनकी तीव्रता के कारण है। इसलिए सफलता के लिए तीव्रता या एकाग्रता की आवश्यकता है। चाहे आप किसी भी पेशे में हो, कंस्ट्रक्शन में या बिज़नेस में, वास्तव में सफलता के लिए एक काम पर एकाग्र होना ज़रूरी है। तीन नाम हमेशा के लिए एक साथ जुड़ गए हैं, रोचेस्टर, फोटोग्राफी और जॉर्ज ईस्टमैन। यहाँ एक इंसान है जिसने एक ऑलमोस्ट अननोन बिज़नेस में सबसे हम्बल तरीके से स्टार्टिंग की। यह बिज़नेस उन्होंने लगभग ज़ीरो से अमेरिका की ग्रेटेस्ट इंडस्ट्री में से एक में डेवलप किया। कोडक शब्द जिसकी उत्पत्ति उन्होंने की थी, यह नाम आज हर कोई पहचानता है। उनकी फ़िल्में दुनिया भर के हर शहर और गाँव में खरीदी जाती है।
जब उन्होंने फोटोग्राफी बिज़नेस शुरू किया तो केवल गीली प्लेटों का इस्तेमाल किया जाता था। फिर सूखी प्लेटों को डेवलप किया गया और उन्होंने इन सूखी प्लेटों को बनाकर इन्हें अपने बिज़नेस में जोड़ा। उनके काम के दौरान कुछ ऐसा हुआ जिससे यह पूरी प्रोसेस गायब हो गई। उन्होंने इसे फिर से खोजने की ठानी। उन्होंने यात्रा की, अध्ययन किया, सूखी प्लेटों की समस्या का समाधान खोजा। उनकी सभी ब्रांचेज में फोटोग्राफी में गहरी दिलचस्पी हो गई। वे कंप्लीट फोटोग्राफी के लिए बहुत उत्सुक थे। अंत में उन्होंने फ़िल्म और फिर ट्रांसपेरेंट फ़िल्म पर हिट किया। वर्षों से चलती फोटोग्राफी के साथ प्रयोग करने वाले लोग अब ट्रांसपेरेंट फ़िल्म की प्रतीक्षा कर रहे थे। फोटोग्राफी में ईस्टमैन की रुचि ने वास्तव में मूविंग पिक्चर इंडस्ट्री को संभव बनाया और साथ ही लाखों लोगों को अपने करीब लाए। ईस्टमैन ने अपने अनकहे लाखों डॉलर बनाने के बाद उनकी फोटोग्राफी में रुचि कम नहीं हुई। उनमें आज भी उतनी ही दिलचस्पी है जितनी पहले थी। उन्हें हर मौके पर तस्वीरें लेना बेहद पसंद है। दुनिया में सबसे सुंदर, महान मूविंग पिक्चर थिएटर, जिसे उन्होंने रोचेस्टर में लोगों को समर्पित किया है। यह फ़िल्म में उनकी रुचि का ही परिणाम है। उन्हें हर ब्रांच में फोटोग्राफी करना पसंद है। मुझे जॉर्ज ईस्टमैन में व्यक्तिगत रूप से दिलचस्पी है, क्योंकि वे फ़ेमस मिस्टर स्मिथ हैं। नतीजन, ईस्टमैन पर हमेशा इंस्टीट्यूट के एलुमनाई मीटिंग और क्लासेज में डिस्कशन की जाती है। उन्होंने बहुत से ग्रेजुएट्स को अपॉइंट किया है, विशेष रूप से उन्हें जिन्होंने केमिकल में ग्रेजुएशन किया है। उनमें से किसी से भी जॉर्ज ईस्टमैन की सफलता का कारण पूछें तो वे आपको बताएँगे कि यह उनके काम में उनकी अत्यधिक रुचि और उनकी व्यापक सहानुभूति और मानवीय समझ के कारण है। फिर भी इस चैप्टर में बताए सभी महान लोग अपने काम में और अन्य लोगों में रुचि रखते थे। किसी के काम में रुचि और दूसरे के प्रति सहानुभूतिपूर्ण समझ सफलता के स्ट्रक्चर के लिए आवश्यक होती है। अपनी दैनिक नौकरी को चलाने के लिए उसके प्रति दिल से सच्चे प्यार के बिना उस नौकरी में सफलता लगभग असंभव है, चाहे वह एक दुकान चलाना हो या फिर एक घर। ये सभी छह गुण हंड्रेड परसेंट सक्सेस के लिए आवश्यक है और उनमें से अधिकांश को अत्यधिक विकसित डिग्री तक रखना बेहद आवश्यक है। सफल पुरुषों और महिलाओं का एक अध्ययन यह स्पष्ट रूप से सच साबित करता है। कई उदाहरणों में इन लोगों ने सबसे अधिक उस फैक्टर को डेवलप किया है, जिसमें वे जीवन की शुरुआत करते समय सबसे कमज़ोर थे। प्रत्येक युवा पुरुष और महिला को इन छह गुणों का अध्ययन करना चाहिए और उन सभी को विकसित करने का प्रयास करना चाहिए, लेकिन विशेष रूप से उसे जिसमें वे सबसे कमज़ोर हैं। धन्यवाद। मिलते हैं अगले चैप्टर के साथ Hindi Audio Book dot com. आपका दिन शुभ हो।
हाय, Hindi Audiobook dot com में आपका स्वागत है। आइए आज हम सुनते हैं roger w babson द्वारा लिखित बुक What is success का दूसरा चैप्टर, जिसका टाइटल है बिजनेस और सहयोगी, यानी बिजनेस एंड एसोसिएट। पिछले चैप्टर में बताए गए लास्ट तीन गुण यह बताते हैं कि व्यक्ति उस बिजनेस का सिलेक्शन करे जिसके लिए वह सबसे उपयुक्त है। इसमें कोई संदेह नहीं है कि इंसान की सक्सेस उसके बिजनेस के बहुत निकट से जुड़ी होती है। जब हम बिजनेसेस की स्टडी करते हैं तब हमें पता चलता है कि बिजनेस को हम मुख्य चार ग्रुप में बांट सकते हैं, जिसमें पहला ग्रुप प्रोफेशनल्स का होता है, जिसमें मेडिसिन, लिटरेचर, लॉ, धर्मगुरु और अन्य प्रोफेशनल्स आते हैं। दूसरा है मैकेनिकल ग्रुप, जिसमें इंजीनियरिंग, बिल्डिंग बनाना, मैन्युफैक्चरिंग और इसी तरह के अन्य प्रोफेशन। तीसरा है सेल्स ग्रुप, जिसमें सेल्स, एडवर्टाइजिंग और मार्केटिंग के सभी फेज शामिल हैं। चौथा है रॉ मटेरियल ग्रुप, जिसमें एग्रीकल्चर, फॉरेस्ट्री, माइनिंग और बेसिक कमोडिटी प्रोडक्शन शामिल है। ऐसे बहुत कम लोग हैं जो इन सभी चारों ग्रुप्स में फिट होते हैं। अधिकांश तो इन ग्रुप में से केवल एक में ही फिट होते हैं। इसलिए सक्सेस की तैयारी करने से पहले यह तय करना सबसे इंपॉर्टेंट होता है कि आप खुद का एनालिसिस इस तरह से करें जिससे आप यह समझ सकें कि आप कौन से बिजनेस ग्रुप में सबसे ज़्यादा फिट बैठते हैं। लेकिन इसमें ध्यान रखने वाली बात यह है कि इस तरह के एनालिसिस में बहुत ज़्यादा समय बर्बादी नहीं करना चाहिए। यदि कोई एक नेचुरल सेल्समैन है और ग्रुप तीन के लिए सबसे फिट है तो इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि फिर वह क्या बेचता है, जब तक कि वह कुछ ऐसा सेल करता हो जो लोगों को खुश और बेहतर बनाता है। उसी तरह जो आदमी एग्रीकल्चर में सक्सेस होगा वह शायद फॉरेस्ट्री में भी सक्सेस होगा। हमेशा यह ध्यान रखें कि आपको हमेशा उस ग्रुप से बाहर रहना चाहिए जिसके लिए आप फिट नहीं हैं, लेकिन सही ग्रुप का सिलेक्शन करने के बाद आपको उस ग्रुप के स्पेशल डिवीजन को लेकर ज़्यादा भागम भाग नहीं मचानी चाहिए, क्योंकि हर लाइन और हर डिवीजन में बहुत बड़े बड़े अवसर हैं। एक लंबे समय बाद ये अवसर अपने आप एक दूसरे के बराबर हो जाते हैं। वे लाइन्स जो अभी सबसे ज़्यादा प्रॉमिसिंग दिखती है वे जल्द ही भीड़ भाड़ वाली हो जाएंगी, और आज जो लाइन्स अनपॉपुलर लग रही हैं वे कुछ वर्षों बाद सबसे ज़्यादा अट्रैक्टिव हो सकती है।
हर इंसान को स्वयं उस ग्रुप का सिलेक्शन करना चाहिए जिसमें वह जीवन भर लगा रहे। लेकिन जब एक बार आप उस डिसीज़न पर पहुँच जाते हैं तो गाइडेंस के लिए अपने इष्ट देव पर भरोसा करें और उससे अपना मार्गदर्शन मांगें। जब आपने सही निर्णय ले लिया है, तब सक्सेस के लिए यह आवश्यक है कि उसके बाद अपने आप को उसमें समर्पित कर दो, यानी उसके प्रति अनकंडीशनल सरेंडर कर दो। फिर अपने आप को भूल जाओ और निस्वार्थ भाव से उसमें लग जाओ। यह मोस्ट इंपॉर्टेंट है कि वे सभी उन कंसर्न्ड और इंडिविजुअल के साथ काम में लग जाएँ जो आपके डिसीज़न को सही डायरेक्शन में ले जाने में कैपेबल हो। आप जानते हैं कि हम सभी गलतियाँ करते रहते हैं और कभी-कभी हाई क्रिटिकल या कम से कम इनकंसिस्टेंट यानी असंगत काम भी करते हैं। हालाँकि हम में से कुछ सही प्रिंसिपल के अनुसार जीने और काम करने के लिए कड़ी मेहनत कर रहे हैं, जबकि बाकी इसके प्रति उदासीन रहते हैं। इंसान को खुश रहने के लिए अपने पसंद के काम को या उसे सफल बनाने में सहायक काम में लगे रहना चाहिए। हर किसी को सही काम करने का प्रयास करना चाहिए, भले ही वह अक्सर अपने प्रयास में फेल हो जाए। फिर चाहे वह एक सप्लायर हो, एक बिज़नेस पार्टनर हो या फिर अपनी अर्धांगिनी का सिलेक्शन करना हो। केवल उन्हीं लोगों पर विचार करना चाहिए जो आपकी तरह आप पर विश्वास करते हों और जिनके साथ आप प्रेयर और वर्शिप कर सकते हैं, यानी आपके और आपके सिलेक्शन के विश्वास अलग अलग न हों, उनमें कुछ समानता, एकरूपता अवश्य हो। आप खुद चाहे कितने भी मज़बूत क्यों न हो, आपकी सक्सेस आपके एम्प्लॉयर या आपके पार्टनर की सक्सेस के साथ जुड़ी होती है। यदि आपके सफल होने के लिए आपकी आस्था किसी एक खास विचार के साथ होती है तो यह बेहद आवश्यक है कि आपके एम्प्लॉयर और आपके बिज़नेस पार्टनर की भी आस्था उस विचार में होनी चाहिए। सक्सेस के लिए यह मोस्ट इंपॉर्टेंट है कि व्यक्ति को किसी भी दूसरे सब्सिडियरी क्वालिटी और सक्सेस के साथ कंफ्यूज नहीं करना चाहिए। उदाहरण के लिए, इंडस्ट्री बहुत महत्वपूर्ण है, लेकिन धन या भूमि की तरह यह भी एक मात्र कन्वेयर या ब्रिज है जो किसी भी गलत समय पर टूट सकता है। इसी तरह इंटेलिजेंस, इनिशिएटिव और बाकी सभी के बारे में भी यही सच है। ये सभी केवल टूल्स हैं जिनका यूज़ या तो कंस्ट्रक्ट करने के लिए किया जाता है या फिर डिस्ट्रक्ट करने के लिए किया जाता है। सक्सेस का इंपॉर्टेंट फैक्टर इन टूल्स को रखने वाले व्यक्ति का मोटिव, पर्पज और एम्बिशन होता है।
यह मोटिव, पर्पस और एम्बिशन आपकी आस्था का एक प्रोडक्ट है। इसलिए यह इंपॉर्टेंट है कि हम उन लोगों के साथ और उनके लिए काम करें जो अपनी आस्था के आधार पर इसे बिल्ड कर रहे हैं। आस्था और इन छह गुणों के बारे में पहले से ही बताया जा चुका है। बहुत सारे अच्छे लोग कभी सफल नहीं हुए, क्योंकि वे उन लोगों के लिए या उनके साथ काम कर रहे हैं जिनके पास आस्था का आधार नहीं है। ऐसे भले इंसान ने अपना घर बेशक चट्टान पर बनाया होगा, परंतु उसने आपके घर, चट्टान और सब कुछ को दूसरे की बालू रेत पर टिका दिया है। इसी वजह से दूसरा व्यक्ति सक्सेस होने में फेल रहा और इसलिए अच्छे विचार को भी ऐसा ही नुकसान उठाना पड़ा। आज तक के आंकड़े स्पष्ट रूप से दिखाते हैं कि सक्सेस पूरी तरह से आपके एम्प्लॉयर और स्पष्ट विवेक रखने वाले सहयोगियों पर निर्भर है। इसका मतलब यह नहीं है कि एक आदमी संदिग्ध तरीकों से पैसा, प्रभाव या प्रसिद्धि हासिल नहीं कर सकता है, लेकिन इस प्रकार का धन या प्रसिद्धि शायद ही कभी उसके मालिक या उसके बच्चों को कोई स्थायी लाभ देता है। यही कारण है कि जब युवा पीढ़ी अपनी आस्था के कंट्रोल में आई तो बहुत सारी चिंताएँ खत्म हो गई। स्वाभाविक रूप से मैं भौतिक समृद्धि की निंदा नहीं कर सकता, क्योंकि मैंने अपना जीवन लोगों को ऐसी समृद्धि हासिल करने में मदद करने के लिए समर्पित कर दिया है। क्योंकि मेरी आय इस तरह के काम से होती है, इसलिए मैं इसे कम करके नहीं आंकता हूँ। एक परिवार को रहने के लिए घर, शिक्षा और कुछ लग्जरी के लिए एक निश्चित मात्रा में मटेरियल प्रोस्पेरिटी आवश्यक है। इस पुस्तक के प्रत्येक पाठक के पास अपने परिवार की जरूरतों के लिए आवश्यक सभी भौतिक समृद्धि होनी चाहिए। हालाँकि किसी के परिवार की मदद करने और अपने परिवार को समर्थन देने में बहुत अंतर होता है। अपने बच्चों को उनकी जरूरतों के लिए पर्याप्त से अधिक छोड़ना उन्हें मजबूत करने के बजाय कमजोर करता है। यह एक सहायता के बजाय एक प्रलोभन बन जाता है। इस प्रकार यह अक्सर अच्छे के बजाय नुकसान पहुंचाता है। इसी कारण से हमारे एम्प्लॉयर या पार्टनर का स्वास्थ्य अच्छा होना चाहिए। स्वास्थ्य काफी हद तक मनुष्य के धर्म या उसके जीवन पद्धति पर निर्भर करता है। ऐसे कई उदाहरण हैं जहाँ लोग खराब हेल्थ के चलते भी सफल हुए हैं और ऐसे भी कई उदाहरण हैं जहाँ किसी की हेल्थ उसकी सबसे बड़ी सफलता आने से पहले एक वर्ष या उससे अधिक समय में खराब हो गई थी। बहुत बार एक बीमारी के कारण व्यक्ति को अपने खोए हुए स्वास्थ्य के मूल्य का एहसास होता है, ताकि स्वास्थ्य प्राप्त करने पर आने वाले वर्षों में इसे और अधिक सावधानी से रखा जा सके। कभी-कभार बीमारी वरदान भी साबित हो सकती है, क्योंकि यह व्यक्ति को अपना असर लाने और अपने अक्षांश और देशांतर को निर्धारित करने का मौका देती है।
अच्छी हेल्थ एक नॉर्मल कंडीशन होती है। ज़्यादातर लोग अच्छी हेल्थ का आनंद लेते हुए तीन अंकों तक या उसके करीब समय तक जीने के लिए नियत है। यदि एक नॉर्मल व्यक्ति नॉर्मल रूप से रहता है तो यह एक लंबे और स्वस्थ जीवन का एक स्वाभाविक परिणाम होगा। इसका अर्थ है कि व्यक्ति को अपने भोजन को अच्छी तरह चबाकर खाना चाहिए, ज़्यादा से ज़्यादा पानी पीना चाहिए, गहरी सांस लेनी चाहिए और किसी भी तरह के उत्तेजक पदार्थों से बचना चाहिए। अच्छे स्वास्थ्य के लिए खुली हवा में उचित मात्रा में व्यायाम की आवश्यकता होती है। यदि किसी वजह से ओपन एयर नहीं मिल सकती तो उसे किसी अन्य सिस्टमेटिक तरीके से व्यायाम ज़रूर करना चाहिए। आराम और ताजी हवा भी ज़रूरी है। कई लोगों को खुले आसमान के नीचे सोना, गर्मी और सर्दी दोनों मौसम में फ़ायदेमंद लग सकता है। अच्छे स्वास्थ्य के लिए भरपूर नींद आमतौर पर ज़रूरी है। आप यह अच्छे से जानते हैं कि अच्छे स्वास्थ्य के लिए ये आवश्यकताएँ असामान्य नहीं है। इनको पाने के लिए किसी रॉकेट साइंस, चमत्कार या जादू की आवश्यकता नहीं है। अच्छा स्वास्थ्य उतना ही स्वाभाविक है जितना कि खुशी के लिए एक स्पष्ट विवेक। इसलिए सच्ची सफलता के लिए गुड हेल्थ नितांत आवश्यक है। हमें स्वाभाविक रूप से जीने की ज़रूरत है, क्योंकि भगवान ने हमें जीने के लिए बनाया है और अधिक धन, अधिक भूमि, अधिक आसान और अधिक लोकप्रियता के लिए हमारी लगातार दौड़ के लिए नहीं। जिस व्यक्ति का आदर्श वाक्य जियो और जीने दो होता है, वह हमेशा खुश रहता है और वह उतनी ही तेज़ी से सच्ची सफलता प्राप्त करता है। आप भी यह सुनिश्चित करें कि क्या आप ऐसे लोगों के लिए या उनके साथ काम करते हैं जो इसी तरह के विश्वास रखते हैं। जो एम्प्लॉयर या पार्टनर कहते हैं कि भगवान ने उन्हें अपने बिज़नेस में सक्सेस होने से रोक रखा है तो उन्हें अपना बिज़नेस बदल लेना चाहिए। निश्चित रूप से यदि यह उस बिज़नेस के बारे में सच है जिस पर आप विचार कर रहे हैं, तो आपको इसमें प्रवेश नहीं करना चाहिए। काम करने की स्थिति, working hours, opportunities for exercise और लिविंग सिचुएशन आदि सभी को तब मापा जाना चाहिए जब कोई अपने बिज़नेस पर विचार करे या किसी को अपना पार्टनर चुनना हो। सभी ग्रुप्स के लोग जो अपने सही ग्रुप में काम नहीं कर रहे हैं, वे लगातार अपने जन्मसिद्ध अधिकारों को बेच रहे हैं। यदि आप ऐसी कंडीशन या बिज़नेस में हैं जहाँ आप स्पष्ट विवेक और अच्छे स्वास्थ्य दोनों का आनंद नहीं ले सकते हैं, तो इससे तुरंत बाहर निकलें और अपने ग्रुप को चुनें, वह किसी और चीज़ में जाएँ। हो सकता है वहाँ आपको उतना पैसा नहीं मिलता होगा। पैसा ही सब कुछ नहीं है। इसके अलावा अगर यह दूसरों के विवेक और स्वास्थ्य को खत्म करने का ज़रिया रहा है तो सावधान रहें।
इस तरह एक सहयोगी पत्नी का भी बहुत महत्व है। मैं न्यू इंग्लैंड की एक बड़ी निर्माण कंपनी के मुखिया को जानता हूँ, जिसने अपने होम टाउन के एक होनहार युवक को अपने यहाँ काम दिया। वह लड़के के माता पिता को जानता था। वह खुद भी लड़के को अच्छी तरह से जानता था, क्योंकि किसी समय वह लड़का उसकी संडे स्कूल की क्लास में था। वास्तव में उसके बिज़नेस में कई विभाग प्रमुख भी संडे स्कूल और ईएमसीए के समय के जानकार थे। अपने उच्च चरित्र और क्षमता के कारण मैन्युफैक्चरर का वह लड़का पसंदीदा था। शुरू से ही लड़के ने अच्छा काम किया। उसने पहले कुछ वर्षों में तेज़ी से उन्नति की और उसे तेईस वर्ष की उम्र में ही प्रति वर्ष छह हज़ार डॉलर की सैलरी मिलने लगी थी, जो संभवतः उस शहर में प्राप्त होने वाले किसी भी व्यक्ति से अधिक थी जहाँ से वे आए थे। उसके ऑफ़िस में एक बहुत ही सुंदर फोटोग्राफर थी, जिसे युवक बहुत पसंद करने लगा था और वह लड़की भी उसे पसंद करती थी। यह कहना अजीब होगा कि स्टेनोग्राफरों के ग्रुप में सबसे घरेलू लड़की आमतौर पर सबसे कुशल होती है, जबकि सबसे सुंदर आमतौर पर सबसे कम कुशल होती है, और यह मामला भी कोई अपवाद नहीं था। हालाँकि लड़की को यह जल्दी ही महसूस हो गया कि उस युवक के पास संभावनाएँ हैं और वह उसके लिए एक अच्छा सिलेक्शन साबित होगा। वह लड़की उसे पाने में सफल रही। उन्होंने एक साधारण शादी की और मामूली तरीके से हाउसकीपिंग शुरू कर दी। पहले तो वह उस चीज़ से संतुष्ट थी जो वह आसानी से वहन कर सकता था। हालाँकि थोड़े समय में वह और अधिक की चाहत करने लगी थी। उसने हमेशा आकर्षक कपड़े पहने। वह बेहतरीन कपड़े पहनना चाहती थी, लेकिन वह वह सब नहीं जानती थी जो उसे जानना आवश्यक था। उसके तो अपने ही अन्य हित थे। इस प्रकार उसने अधिक से अधिक महँगे कपड़े खरीदे। फिर उसने घर के लिए महँगा फर्नीचर खरीदा। फिर जिस घर में वे रहते थे, वह इस फर्नीचर के साथ उसे शोभा नहीं देता था। और उसने अपने पति को ज़ोर देकर कहा कि अधिक फैशनेबल पड़ोस में एक बड़ा घर खरीद ले, जिससे उन्हें जल्द ही अपनी पूरी सैलरी खर्च करनी पड़ी और वे कर्ज में डूब गए। पहला शोडाउन तब हुआ जब बिज़नेस प्रमुख ने इस युवक सहित अपने चार विभाग प्रमुखों को अपना बिज़नेस बेचने का फैसला किया। एम्प्लॉयर के इस बड़े ऑफ़र के लिए युवक के पास अवसर का लाभ उठाने के लिए पैसे नहीं थे। इसके अलावा जब वह उधार लेने के लिए अपने बैंक गया तो बैंक ने उसे सूचित किया कि उसके खाते में लोन की गारंटी नहीं है। इसके अलावा बैंक अध्यक्ष जानता था कि उसके अभी बिल बकाया है और उसके पास पर्याप्त साधन भी नहीं है, जिससे वह और लोन उठा सके। बैंक अध्यक्ष, उसकी पत्नी और बेटियों ने अक्सर उस युवा जोड़े को नाश्ते की मेज पर बात करते हुए सुना था।
यह कभी न भूलें कि बैंक अधिकारी और व्यवसायी जिनके साथ हम डील करते हैं, उनकी पत्नियाँ भी हैं और साथ ही हमारी पत्नियाँ भी अक्सर कमोबेश एक दूसरे से ईर्ष्या करती हैं। यदि किसी के पास एक नया फर कोट या ऑटोमोबाइल है तो दूसरे इसे थोड़ी देर में यह मान लेते हैं कि यह उनके पास भी होना चाहिए। जब उन्हें लगता है कि उनका मालिक इसे वहन कर सकता है तो वे आहें भरते हैं और इसका भरपूर लाभ उठाते हैं। परंतु यदि उन्हें लगता है कि वह इसे वहन नहीं कर सकती और यदि वे जानते हैं कि उनके पति को उनके पति से अधिक नहीं मिल रहा है तो परेशानी है। वे तुरंत नए फर कोट के गर्व के मालिक के बारे में गपशप करते हैं और अन्य सभी को इस युवती के अपव्यय के बारे में विधिवत रूप से पता चल जाता है। एक आदमी का श्रेय और सफलता अक्सर उसकी पत्नी की फिजूल खर्चे की आदत की वजह से बर्बाद हो सकती है। दूसरी ओर इसका रिवर्स भी बहुत बार सच होता है। कई युवक अपनी सफलता का श्रेय अपनी किफायती पत्नी को देते हैं और यह तथ्य कि बैंकर की पत्नी जानती है कि वह किफायती है, वह उसके लिए मददगार है। इसलिए कई टाउन बैंकों के लोन, पारिवारिक गपशप और बैंकर की पत्नी और बच्चों द्वारा जानबूझकर या अनजाने में की गई टिप्पणियों से निर्धारित होते हैं। महिलाओं को अक्सर डन या बेड स्ट्रीट की तुलना में क्रेडिट निर्धारित करने के लिए कहीं अधिक सोचना पड़ता है। इसलिए सहयोगियों का चुनाव करते समय याद रखें कि पत्नी सबसे महत्वपूर्ण उपयोगी है। सुनिश्चित करें कि वह एक ऐसी लड़की हो जो सही हो, जिसके साथ आप मंदिर में जा सकते हैं और प्रार्थना कर सकते हैं। हालाँकि यह युवा पत्नी पैसे खर्च करने के बाद भी संतुष्ट नहीं हुई। वह जल्द ही अपने पति को अधिक कमाई न करने के लिए डांटने लगी। उसने उसकी मदद करने और प्रोत्साहित करने के बजाय उसे दबाने और दंडित करने की कोशिश की। वह नेक इरादे वाली थी। वह शायद अपने पति से प्यार करती थी, लेकिन वह निश्चित रूप से उसके लिए एक बड़ी बाधा थी। वह चाहती थी कि वह सफल हो, लेकिन वह खुद उसकी सफलता में सबसे बड़ी बाधा थी। वह चाहती थी कि उसे प्रमोशन मिले, लेकिन वह ऐसी स्थितियाँ बना रही थी जिससे उसकी उन्नति रुक गई। इस महिला को अपवाद न समझे। हर मोहल्ले में ऐसे कई हैं। वे अलग अलग तरीके से काम करते हैं। सभी बेहतर घरों, कारों और कपड़ों के लिए महत्वाकांक्षी नहीं है। कुछ इसी तरह क्लब के काम, लॉज मीटिंग या यहाँ तक कि राजनीति में भी असंतुलित है। मेरे मन में एक महिला है जो अपने पति के सीनेटर बनने के लिए बेहद महत्वाकांक्षी है। यदि वह सभाओं में भाग लेने और क्लबों में बोलने के बारे में यात्रा करने के बजाय केवल घर पर रहती और उससे प्यार करती तो शायद वह चुना जाता। वह अद्भुत शक्ति और क्षमता का व्यक्ति है, लेकिन स्वभाव से प्रोत्साहन पर बहुत निर्भर है। अगर वह कभी सीनेटर बने तो यह उनकी पत्नी के बिना ही संभव होगा।
और फिर भी वह ईमानदारी से मानती है कि वह यह सब अपने पति के भविष्य के लिए कर रही है। बेचारा गुमराह आदमी उसके पास पिछले अध्याय में उल्लेखित छह गुणों में से कुछ हैं, लेकिन उसके पास धार्मिक आधार और सच्ची सफलता का उचित दृष्टिकोण नहीं है। सौभाग्य से अधिकांश महिलाएँ वास्तविक सहायक होती हैं। अधिकांश महिलाएँ अपने पति को सफल बना रही हैं। एक पत्नी एक आदमी को बना या बिगाड़ सकती है। अधिकांश सफल पुरुष अपनी सफलता का श्रेय अपनी पत्नियों को देते हैं। आंकड़े निश्चित रूप से दिखाएँगे कि एक आदमी की पत्नी उसकी सफलता का सबसे महत्वपूर्ण फैक्टर है और अगला फैक्टर उसका एक अच्छा परिवार है। इसके अलावा आंकड़े शायद यह दिखाएँगे कि जो महिलाएँ अपने पतियों के लिए सबसे अधिक मददगार रही हैं, वे वे हैं जो घर पर रहकर वास्तविक पत्नियाँ बन चुकी हैं। अच्छे बच्चों के परिवार से बढ़कर कोई भी व्यक्ति सफलता के लिए प्रेरित नहीं होता है। किसी पुरुष की वास्तविक सफलता को सांख्यिकीय रूप से आंकना मुश्किल हो सकता है, लेकिन महिलाओं के साथ यह इतना मुश्किल नहीं है। बेशक हर नियम के अपवाद हैं, लेकिन एक नियम के रूप में एक महिला की सफलता को अक्सर अच्छे बॉयज़ और गर्ल्स की संख्या से मापा जाता है, जिन्हें मैनहुड और वुमेनहुड से जाना जाता है। धन्यवाद। मिलते हैं अगले चैप्टर के साथ। Hindi Audio Book dot com आपका दिन शुभ हो। हाय, Hindi Audio Book dot com में आपका स्वागत है। आइए आज सुनते हैं roger w babson द्वारा लिखित बुक What is success का तीसरा चैप्टर, जिसका टाइटल है फंडामेंटल लॉ यानी बुनियादी कानून। अगर पूछा जाए कि दुनिया में सबसे बड़ी चीज़ क्या है तो कोई विश्व युद्ध का सुझाव दे सकता है। दूसरा यह सुझाव दे सकता है कि यूनाइटेड स्टेट्स स्टील कॉरपोरेशन से बड़ा कोई नहीं है। कोई तीसरा रिपब्लिक पार्टी और फिर एक और किसी दूसरी शक्ति का उदाहरण दे सकता है जिसने दुनिया की नियति को आकार दिया है। लेकिन इस सवाल का मेरा अपना जवाब इन सबसे अलग है, क्योंकि मेरा मानना है कि दुनिया में सबसे बड़ी चीज़ है लॉ ऑफ़ एक्शन और रिएक्शन, यानी क्रिया और प्रतिक्रिया का नियम, यानी हर एक्शन के लिए एक समान और विपरीत रिएक्शन होता है। बेशक वर्ल्ड वार का ज़बरदस्त परिणाम रहा था, लेकिन यह बीती बात है। क्रिया और प्रतिक्रिया का नियम पास्ट, प्रेजेंट और फ्यूचर हर समय रहता है। यह गुरुत्वाकर्षण के नियम की तरह हमेशा हमारे साथ रहता है।
यूनाइटेड स्टेट स्टील कॉरपोरेशन एक बड़ी चीज़ है और इसकी गतिविधियाँ पूरे विश्व को प्रभावित करती है, लेकिन एक्शन एंड रिएक्शन का कानून इस शानदार निगम पर और हर दूसरे निगम पर पकड़ रखता है। हमारे महान राजनीतिक दल बड़ी चीज़ें हैं, लेकिन एक्शन और रिएक्शन के कानून की वजह से ही वे गवर्नमेंट में और गवर्नमेंट से बाहर हो जाते हैं, जैसे कि एक चक्रवात के बीच थिसल डाउन होता है, वैसे ही। सफलता प्राप्त करने के लिए समान फंडामेंटल प्रिंसिपल का उपयोग किया जाना चाहिए, फिर चाहे डाक टिकटों को संभालना हो या लाखों करोड़ों डॉलरों को। इसलिए जब हम सक्सेस की बात करते हैं तो एक्शन और रिएक्शन के लॉ पर विचार किया जाना आवश्यक हो जाता है। यह नियम दुनिया की सबसे बड़ी चीज़ है, क्योंकि यह मानव हृदय की भावनाओं को भी नियंत्रित करती है और यही सच्चे धर्म का आधार है। श्रीमद् भागवत गीता में भी श्री कृष्ण अर्जुन को इसी मूलभूत नियम को समझाते हुए कहते हैं कि तुम्हारे मन की जैसी भावनाएँ रहेंगी, परिणाम भी स्वतः ही उसी के अनुरूप आएँगे। इसलिए रिज़ल्ट पर नहीं, बल्कि अपनी क्रिया यानी एक्शन पर ध्यान दो। बिज़नेस कंडीशंस का चार्ट भी रॉकी माउंटेन स्टेट की चोटियों और घाटियों के क्रॉस एक्शन जैसा दिखता है। इसकी नॉर्मल लाइन से ऊपर की चोटियाँ बिज़नेस में उछाल जैसी दिखती है। ये ऐसी अवधियाँ हैं जो लापरवाह विस्तार, हिस्टेरिकल गतिविधि और अनाउंस्ड इन्फ्लेक्शन होती है। नॉर्मल लाइंस के नीचे की वैली बिज़नेस डिप्रेशन जैसी स्थिति हो जाती है। ऐसे समय रूथलेस रेट्रीचमेंट यानी निर्मम छंटनी, घबराहट और बेरोजगारी होती है। तब सामान्यतः कठिन समय होता है। हर बार जब कोई एबनॉर्मल बूम आता है तो निश्चित रूप से यह एक एबनॉर्मल डिप्रेशन आना स्वाभाविक है। यह एक फंडामेंटल लॉ है कि नॉर्मल लाइन के ऊपर एक अच्छा पीरियड अनिवार्य रूप से लाइन के नीचे एक बड़ी अवधि के बाद आता है। कुछ पाठक व्यक्तिगत रूप से 1960 की ग्रेट प्रोस्पेरिटी को याद करते हैं, लेकिन जैसा कि आप जानते हैं कि इसके ठीक बाद 1907 का पैनिक था। यह अमेरिकी संकट से पहले की एक्टिविटी की एक और अवधि थी, जिसके बाद 1914 की सुस्ती आई थी। इसके बाद संकट से पहले उछाल आया और फिर संकट के बाद का उछाल, जिसके बाद 1920 का रिएक्शन हुआ। हमें यह चार्ट अमेरिकी गृह युद्ध के पहले के दिनों में ले जाता है। इन उथल पुथल भरी कंडीशन के दृश्य के रूप में ओल्ड वर्ल्ड के पार इस चार्ट को ले जाएँ।
एक वैज्ञानिक था जिसने कैलिफ़ोर्निया में सैकड़ों साल पुराने विशाल पेड़ों की खोज करने के लिए अपने आप को समर्पित किया था। उसने माइक्रोस्कोप से यह देखकर अनुमान लगाया कि ये कितने पुराने थे, जिसे उसने हर लेयर को एक दशक में बना हुआ माना। इस तरह वह यह साबित करने में सक्षम हुआ कि सुदूर पुरातनता में भी अत्यधिक उर्वरता के एक समय के बाद अकाल का भी समय आता है और अकाल की हर अवधि के बाद प्रजनन की अवधि होती है। इसलिए यह मत समझें कि एक्शन और रिएक्शन का कानून नया है या आधुनिक बिज़नेस का एक गुजरता हुआ चरण है। इसी तरह यह नया नया उलझा हुआ नहीं है, जिसके बारे में अभी सुना गया है, लेकिन वास्तव में यह मानव इतिहास का सबसे स्थायी सत्य है। यह फंडामेंटल लॉ दुनिया की सबसे बड़ी चीज़ है, क्योंकि यह हर पुरुष, महिला और बच्चे के जीवन को आकार देता है। एक आदमी सफल होता है या नहीं, यह काफ़ी हद तक इस कानून की उसकी समझ पर निर्भर करता है। आपने शायद कुछ समय पहले अखबारों में पढ़ा होगा कि इंडस्ट्री के एक महान कैप्टन को ऑटोमोबाइल कॉरपोरेशन से जबरन बाहर कर दिया गया था, जिसके वे मुखिया थे। एक अन्य को उस विशाल टायर कॉरपोरेशन का नियंत्रण त्यागना पड़ा, जिसे उसने बनाया था। कुछ महीनों बाद आपने पढ़ा कि कॉमर्स की दुनिया में एक और विशाल शख्सियत ने अपने निजी अस्तबल को बेच दिया था और 50 लाख डॉलर के नुकसान को पूरा करने के बेताब प्रयास में अपनी संपत्ति को बाज़ार में फेंक दिया था। इन दोनों का अपने समय में एक छत्र राज था, लेकिन उन्होंने इस मूलभूत नियम की अवहेलना करने का प्रयास किया। अगर कोई नियाग्रा फॉल्स के कगार पर खड़े होने की कोशिश करेगा तो वह अपने पैर जमाने में असफल ही रहेगा। अगर ये लोग जो बिज़नेस वर्ल्ड के सुपरमैन थे, जो तूफ़ान के सामने झुके हुए थे, अगर उस समय किसी ऐसे विनम्र मजदूर से मिलते जिसने अपनी नौकरी खो दी थी तो उन्होंने शायद उसका हाथ पकड़कर कहा होता, मेरे भाई, यह मौलिक कानून कोई रैंक या रेटिंग नहीं जानता। यह हम सभी के साथ समान रूप से व्यवहार करता है। अमीर या गरीब, पूर्वी, पश्चिमी, उत्तरी, दक्षिणी, कसाई, बेकर और मोमबत्ती बनाने वाला, फिर चाहे कोई भी हो। प्रत्येक पाठक के लिए क्रिया और प्रतिक्रिया के नियम का क्या अर्थ है? इसका एक सरल उदाहरण यहाँ दिया गया है। यह पत्र जनवरी 1908 को न्यूयॉर्क शहर के एक युवक ने अपने लोगों को लिखा था। यह बिज़नेस डिप्रेशन के समय में लिखा गया था।
प्रिय माँ, मैंने अभी तक हिम्मत नहीं हारी है और मैं ऐसा कभी नहीं करूँगा, लेकिन यहाँ मेरे सफल होने की संभावना बहुत कम है। मैं अपने जीवन में पहले से कहीं ज़्यादा मेहनत कर रहा हूँ, काम पाने की कोशिश कर रहा हूँ। मैंने हर अखबार में हर विज्ञापन का जवाब दिया है। मैंने उन सभी लोगों को बुलाया है जिन्हें जनगणना करने वाले ने बुलाया था, और कुछ और भी जो मुझे यकीन है कुछ उनसे छूट गए थे। मुझे लगता है कि मैं अच्छा नहीं हूँ। आपको यह जानकर खुशी होगी कि एक आदमी ने आज मुझसे कहा कि वह मेरा नाम फ़ाइल में डाल देगा, चाहे इसका कोई भी मतलब हो। सभी को ढेर सारे प्यार के साथ, एलेक। यह पत्र कुछ माताओं और पिताओं को परिचित लग सकता है। शायद आपको अपने ही बेटों से ऐसे पत्र मिले हों। आप पंक्तियाँ पढ़ सकते हैं और आप जानते हैं कि वह लड़का किसका विरोध कर रहा था। आप उसे देख सकते हैं। वह दुनिया में सबसे कठिन काम से थके हुए एक नौकरी की तलाश कर रहा है। उसके पैरों में दर्द है, वह दिल से बीमार है, लेकिन फिर भी एक हंसमुख चेहरे के साथ वह लिख रहा है कि चिंता मत करो। उसने ऐसा इसलिए किया ताकि ऐसा न हो कि उसकी पेरेंट्स उसकी चिंता में डूब जाएँ। इस लड़के का तब क्या होता अगर उसकी माँ अपनी स्थिति के असली तथ्य लिख देती। मान लीजिए उसने उसे बताया होता कि काम खोजने में इतनी मेहनत का कारण यह नहीं था कि वह अच्छा नहीं था, इसलिए नहीं कि एक युवक के पास सफल होने का कोई मौका नहीं था, इसलिए नहीं कि वहाँ नीचे कोई जगह नहीं थी, बल्कि वह उसे यह समझाती कि सिर्फ़ इस मौलिक कानून के अस्थायी आंदोलन के कारण वह अपना काम न खोजे, क्योंकि वह तो उसे मिलने ही वाला है। तब वह उसे समझा सकती थी कि यदि वह कुछ ना करता होता या फिर कानून बहुत देर बाद उसकी मदद करता, लेकिन उससे पहले वह विकलांग हो जाता। जब तक लो अपना काम करता तब तक बहुत देर हो जाती। जिस व्यक्ति ने यह पत्र लिखा है उसके पास आज एक खुशहाल परिवार और एक अच्छा बिजनेस है। वे आज सफल हैं। उन्होंने कहा कि जब उन्होंने इस पत्र को प्रदर्शित किया जिसे उनकी मां ने सहेजा था, इसे देखकर मैं थोड़ा मुस्कुराता हूं, लेकिन मुझे आशा है कि जब मैं उस रात इसे लिखने के लिए बैठा था तो मैं सोच रहा था कि मैं कभी भी बेमौत नहीं मरूंगा। मैं यह समझ गया था कि इस दुनिया में कितने ही वास्तविक दुख हैं जिनसे केवल इनका असली कारण समझकर उनसे बचा जा सकता है, जो इस डिप्रेशन के समय में डर की वजह से अपनी जान गंवा चुके थे। अगर उन्हें केवल यह एहसास होता कि यह केवल बिजनेस परिस्थितियों में एक स्विंग मात्र है जो जल्द ही खत्म हो जाएगा, तो वे आज हमारे बीच एक सफल जीवन जी रहे होते।
यहाँ एक और पत्र है, जो उन पाठकों के लिए रुचिकर हो सकता है, जो पत्र पसंद करते हैं, क्योंकि वे वास्तविक मानवीय दस्तावेज़ हैं, न कि सूखे सिद्धांतों की अभिव्यक्ति। यह पत्र एक युवती ने लिखा था 18 अक्टूबर 1919। मेरे प्रिय मिस्टर बॉबसन, कृपया यह न सोचें कि मैंने बॉबसन एनालिसिस ऑर्गेनाइजेशन के साथ अपने काम का आनंद नहीं लिया है। यह सबसे अनुकूल रहा है और मुझे आशा है मैं उपयोगी रही हूँ। मैंने निश्चित रूप से बेहतर बनने की कोशिश की है। मेरे इस पद से इस्तीफा देने के लिए आपको यह पत्र भेजने का मेरा एकमात्र कारण यह है कि मुझे एक दूसरी कंपनी में एक इससे बेहतर पद की पेशकश की गई है और वे मुझे यहाँ की तुलना में बहुत अधिक वेतन देने वाले हैं। हालाँकि व्यक्तिगत रूप से हाई सैलरी मुझे अपनी नौकरी बदलने के लिए प्रभावित नहीं करेगी, लेकिन वास्तव में मेरे साथ मेरा परिवार भी है जो मुझ पर निर्भर है। मुझे वास्तव में लगता है कि यह मेरे लिए एक गंभीर फैसला है। मुझे हमेशा आपके काम में और उस संगठन में बहुत दिलचस्पी होगी जिसमें मैं कई दोस्तों को छोड़कर जा रही हूँ। आपने मेरे लिए जो कुछ किया है उसके लिए मैं आपकी हमेशा आभारी रहूँगी। आपकी। ध्यान दें कि यह पत्र अक्टूबर 1919 में लिखा गया है। उस समय अक्टूबर 1919 में क्या हो रहा था? उस समय बिज़नेस फल फूल रहे थे। सभी अपने अपने काम में लगे हुए थे। सभी को मोटी तनख्वाह और अन्य अलाउंस मिल रहे थे। बिज़नेस ऑर्गेनाइजेशन एक दूसरे के एम्प्लॉय को अपने पास लाने की कोशिश कर रहे थे। जैसे एक दूसरी कंपनी ने एक लड़की को बॉबसन के ऑफ़िस से अपने पास आने के लिए अट्रैक्ट किया था। वह एक वैल्यूएबल एम्प्लॉय थी। उन्हें उसकी सैलरी बढ़ाना और इस तरह के अन्य प्रस्ताव को पूरा करना चाहिए था। लेकिन यह बाकी सभी के साथ अन्याय होता, इसलिए यह असंभव था। केवल एक ही काम करना था कि उसका रेजिग्नेशन एक्सेप्ट कर लिया जाए। साथ ही साथ उसे अपना पद छोड़ने के खिलाफ दृढ़ता से सलाह दी जाए। हालाँकि सलाह को स्वीकार नहीं किया गया था। फिर क्या हुआ? यह समय किसी हनीमून पीरियड की तरह खुशी से निकल गया और फिर लगभग 1920 के मध्य में डाउनफॉल्स का समय आ गया। बिज़नेस नीचे की ओर खिसकने लगे। बिज़नेस ऑर्गेनाइजेशन में छंटनी होना शुरू हो गया। कर्मचारियों को छुट्टी दे दी गई। जिस विशेष कंपनी ने फैंसी वेतन के लालच में लड़की को बहकाया था, वह अब पिट चुकी थी और उसे छुट्टी दे दी गई। उसे लगा कि वह फेल हो गई है। वह पूरी तरह निराश हो गई थी।
उसे दूसरी नौकरी करने का आग्रह करने के बजाय, जैसा कि उन्होंने किया, उसके माता पिता को उसे यह मौलिक कानून समझाना चाहिए था। कोई भी माता पिता जो अपने बच्चों को बिज़नेस डिप्रेशन के कगार पर एक सुरक्षित नौकरी छोड़ने की अनुमति देते हैं, वे न केवल ऐसी प्रोफेशनल से हेल्प खोने के पात्र हैं, बल्कि वे अपने बच्चों के आत्मविश्वास और सम्मान को भी खत्म कर रहे हैं। युवाओं के लिए महत्वाकांक्षा रखना जायज़ है। बेशक हम चाहते हैं कि वे सफल हों, लेकिन उनके प्रति अपने प्रेम को सफलता के मूलभूत नियम से आँखें न मूंद लेने दें। सफलता के लिए हमारी महत्वाकांक्षा को अंधी महत्वाकांक्षा न बनने दें। डिप्रेशन के समय उन्हें आत्मविश्वास और आशा, साहस और उद्यम सिखाएँ और ग्रेट प्रोस्पेरिटी के समय में स्थिरता, विवेक, सावधानी, सतर्कता और सेवा सिखाते हैं। दुनिया के कुछ सर्वश्रेष्ठ और महान लोगों ने स्पष्ट रूप से कहा है कि उनकी सफलता का अधिकांश हिस्सा अपनी माँ से सीखे गए सबक और एक बुद्धिमान पिता की सलाह के कारण है। अगर उन सभी पाठों और सलाहों में एक्शन और रिएक्शन के फंडामेंटल लॉ के बारे में निर्देश शामिल हो सकते हैं, जैसे दुनिया में यह कैसे काम करता है, फंडामेंटल लॉ कैसे संचालित होता है, यह हमें कैसे बनाता है या तोड़ता है, इसकी स्पष्ट समझ के साथ युवाओं के दुनिया में जाने के लिए यह कितनी अमूल्य विरासत है, क्योंकि हम इससे लाभ लेने के लिए इसके अनुरूप अपने सिलेबस को आकार देते हैं, अपनी शक्ति को व्यर्थ ही गंवाने से रोकने की कोशिश करते हैं। जैसा कि शेक्सपियर ने कहा था, लोगों के मामले में हमेशा एक ज्वार होता है जो बाढ़ में ले जाता है और वह बाढ़ भाग्य की ओर ले जाती है। इस ज्वार को पकड़ने का समय ऊपर की ओर लॉन्ग स्विंग के बॉटम पर होता है। धन्यवाद। मिलते हैं अगले चैप्टर के साथ। Hindi Audiobook dot com. आपका दिन शुभ हो। सफलता क्या है? अध्याय चार। कोई विवाद नहीं। एक महान अंतर महाद्वीपीय रेल मार्ग प्रणाली के अध्यक्ष एक ऑपरेशन से उबरने के बाद शिकागो के एक अस्पताल में अपने बिस्तर पर लेटे हुए थे। कई दिनों से विश्वसनीय नर्स चुपचाप और नियमित रूप से बीमार आदमी का तापमान रिकॉर्ड कर रही थी। एक दिन उसने उनकी ओर देखा और कहा, मैं सोच रहा हूँ कि तापमान चार्ट की एक गति मानव जीवन की प्रगति को चित्रित करती है। यदि पुरुष व्यावसायिक परिस्थितियों पर चार्ट को देखते हैं तो वे उन्हें केवल मानवता के संदर्भ में देख सकते हैं। इस तरह के चार्ट की हर छोटी सी हलचल 10 करोड़ लोगों, संयुक्त राज्य अमेरिका की पूरी आबादी के जीवन को बदल देती है। आप स्वयं उस 10 करोड़ में से एक हैं।
व्यापार की गतिविधियाँ हम सभी तक अपना प्रभाव पहुंचाती है। हमारी सफलता की संभावनाएँ व्यवसाय की विविधताओं के साथ प्रतिदिन बदलती रहती है, क्योंकि मेरे ठीक होने की संभावना आपके चार्ट की गतिविधियों के साथ बदलती रहती है। लोग कहते हैं, यह अन्य लोगों के लिए ठीक हो सकता है, लेकिन मेरी स्थिति अलग है। मौलिक सिद्धांत मुझे बिल्कुल भी प्रभावित नहीं करता है। ऐसे लोग गलत हैं। यह सभी समूहों और सभी वर्गों को प्रभावित करता है। एक बड़े बिज़नेस के प्रमुख ने मुझे एक बार चार्ट दिखाया, जिसमें यह दर्शाया गया था कि उनका व्यवसाय किस प्रकार बढ़ रहा था, महीने दर महीने और साल दर साल। हालाँकि उसने सभी चेतावनियों को नजरअंदाज किया। साफ़ तौर पर आने वाले तूफ़ान से निपटने के लिए उन्होंने कोई तैयारी नहीं की थी। जब तूफ़ान आखिरकार टूट पड़ा तो उसने उसे दिवालिया घोषित कर दिया। वह आर्थिक, शारीरिक और आध्यात्मिक रूप से असफल रहा। फिर किसान है। किसान अक्सर सोचते हैं कि वे एक स्वतंत्र जीवन जीते हैं। वे कहते हैं, मौलिक सिद्धांत बैंकरों और व्यापारियों पर लागू होता है, लेकिन किसानों पर नहीं। वे यहाँ तक चाहते हैं कि कांग्रेस मौलिक सिद्धांत को अस्तित्व से बाहर कर दे या उन्हें अपने अधिकार क्षेत्र से मुक्त कर दे। लेकिन मंदी के दौर में क्या होता है? गेहूँ की कीमत नीचे आती है, कपास की कीमत नीचे आती है, अन्य कृषि उत्पादों की कीमतें नीचे आती है। दुनिया के बाकी हिस्सों की तरह किसान भी कठिन समय से जूझ रहा है। वह एक्शन और रिएक्शन के सिद्धांत से प्रभावित है। इस शाश्वत और सार्वभौमिक नियम से कोई मुक्त नहीं है। अपना पेशा बदलकर कोई इससे बच नहीं सकता, क्योंकि यह सिद्धांत सभी व्यवसायों पर शासन करता है। दूसरे इलाके में जाकर कोई इससे बच नहीं सकता, क्योंकि यह सिद्धांत सभी इलाकों पर राज करता है। सफलता का यह नियम गुरुत्वाकर्षण के नियम की तरह है। हम जहाँ भी रह रहे हैं और जो भी कर रहे हैं, हम में से प्रत्येक के जीवन को यह नियंत्रित करता है। ऐसे बहुत से पाठक हैं जो अपने आप से कह रहे हैं अच्छा यह काफ़ी महत्वपूर्ण सिद्धांत होता है, लेकिन मुझे यकीन है कि यह मेरे जीवन में ज़्यादा मायने नहीं रखता है। हर किसी की सफलता प्रभावित हो सकती है, लेकिन मेरा विशेष विषय है, अपवाद है। मुझे इन आर्थिक ताकतों की क्या परवाह है? निम्नलिखित दो या तीन उदाहरण सार्थक हो सकते हैं, यह दिखाते हुए कि यहाँ कोई अपवाद नहीं है।
यहाँ सुसमाचार के एक मंत्री का मामला है। उन्होंने व्यावसायिक अवसाद की अवधि के दौरान अपने देहाती कर्तव्यों की शुरुआत की। ऐसे समय में हमेशा धर्म की रुचि का एक चिन्हित पुनरुत्थान होता है। कोई भी यह साबित करने के लिए वास्तविक आंकड़े दिखा सकता है कि अच्छे समय की तुलना में कठिन समय के दौरान धार्मिक स्थानों की सदस्यता तेज़ी से बढ़ती है। यह मिनिस्टर बहुत सफल रहे। लोग उनके धार्मिक स्थान में आते थे और उनके उपदेश को ध्यान से सुनते थे। उन्होंने और वास्तविक रूप से महसूस किया कि उन्हें दुनिया में अधिक अच्छाई करने के लिए नियत किया गया है, कि उन्हें वास्तव में मंत्रालय के लिए बुलाया गया था, उन्हें सफलता का आश्वासन दिया गया था। एक दिन ऐसा आया जब उनके लोग धीरे धीरे उनसे दूर होते जा रहे थे और सांसारिक मामलों की ओर अधिकाधिक मुड़ रहे थे। धार्मिक रुचि स्पष्ट रूप से कम हो रही थी और उनके धार्मिक स्थल में सदस्यता घटने लगी। रूपांतरण बार बार कम होता गया। पहले एक संकेत और फिर दूसरे संकेत ने इस स्पष्ट तथ्य की ओर इशारा करना शुरू किया कि वह अपनी पकड़ खो रहा था और सफल नहीं था। उसे यह भी संदेह होने लगा कि क्या उसे वास्तव में अपने पवित्र मिशन के लिए बुलाया गया था या उसने गलत व्यवसाय में प्रवेश किया था। अगर यह मिनिस्टर इस मौलिक सिद्धांत से परिचित होते और यह महसूस करते कि इसके संचालन के लिए कोई अपवाद नहीं है तो इस तरह के संदेहों ने उन्हें परेशान नहीं किया होता। उन्होंने महसूस किया होगा कि उनके पादरी के पहले के दौर में उनकी विशिष्ट व्यक्तिगत शक्ति उनकी सफलता के एक बहुत बड़े हिस्से का कारण नहीं थी, बल्कि वे उस समय की मूलभूत स्थितियाँ थी। यह उनका अपना प्रभाव इतना नहीं था जो लोगों को अपने पाले में ले आया, क्योंकि यह आर्थिक विपत्ति का डंक था। दूसरी ओर जब समय बदला और अंधाधुंध फिजूल खर्ची की लहर ने सब खत्म कर दिया तो मिनिस्टर को यह समझना चाहिए था कि उनके प्रभाव का नुकसान उनकी ओर से किसी भी विफलता के कारण नहीं था, क्योंकि यह व्यापार उछाल हमेशा साथ देने वाली स्वच्छंद प्रवृत्तियों के कारण था। इस पुस्तक को पढ़ने वाले स्कूली अध्यापकों को शायद आश्चर्य होगा कि कुछ वर्ग के लोग इस मौलिक सिद्धांत से इतने गहरे रूप से प्रभावित हैं जितने कि स्कूली शिक्षक हैं। स्कूली शिक्षकों के पास वह है जो आमतौर पर एक निश्चित आय के रूप में जाना जाता है। उदाहरण के लिए, एक शिक्षक एक हज़ार डॉलर से पंद्रह सौ डॉलर प्रति वर्ष के वेतन पर पढ़ाना शुरू कर सकता है। समय के साथ यह वेतन कुछ हद तक बढ़ाया जा सकता है, लेकिन मुख्य रूप से वेतन सीमा निश्चित रूप से नियत और सीमित है।
यह दुर्भाग्यपूर्ण है कि जीवन यापन की लागत भी तय नहीं है। रहने की लागत तथापि परिवर्तनशील है। यह अस्थिरता की ऊंचाई तक बढ़ सकता है। इस प्रकार यह 1914 से 1919 की अवधि के दौरान बढ़ा। 1914 के शिक्षक के लिए एक हज़ार डॉलर पर्याप्त वेतन हो सकता था, लेकिन 1919 में यह एक हज़ार डॉलर वास्तविक क्रय शक्ति में अपने पूर्व आकार के लगभग आधे से कम हो गया था। सैकड़ों शिक्षकों को लगभग हताशा में डाल दिया गया, और यह केवल भाषण नहीं, बल्कि कठोर सत्य है। हज़ारों शिक्षकों को अपने चुने हुए पेशे को पूरी तरह से त्यागने के लिए मजबूर होना पड़ा, क्योंकि सचमुच उनके पास कुछ नहीं था। एक शिक्षक इसके बारे में क्या कर सकता है? कोई पूछ सकता है। जीवन की लागत में इस भयानक उतार चढ़ावों को देखते हुए क्या शिक्षक उनके भयानक परिणामों को रोकने या कम करने के लिए कोई व्यवहारिक तैयारी कर सकता है? सबसे अच्छा उपाय यह है कि जनता को शिक्षकों को पर्याप्त वेतन देने की आवश्यकता के बारे में शिक्षित किया जाए, ताकि न केवल जीवन यापन किया जा सके, बल्कि समय रहते बचत की जा सके। यहाँ तक कि एक मामूली राशि के साथ शिक्षक स्थिर वेतन और बढ़ते खर्च की आवधिक परीक्षा से अधिक सफलतापूर्वक गुजर सकता है। ऐसे कई माता पिता हैं जो अपने बेटों को electric engineer, mechanical engineer, civil engineer, mining engineer आदि के रूप में प्रशिक्षित करने के लिए इंजीनियरिंग कॉलेजों में भेज रहे हैं। इंजीनियरिंग एक ऐसा पेशा है जिसमें बहुत उतार चढ़ाव होते हैं। एक दौर होगा जब इंजीनियरों की काफ़ी मांग होगी। एक समय आएगा जब इंजीनियरों के लिए व्यवहारिक रूप से कोई पेशा नहीं होगा और उनमें से कई को तो शायद ही काम मिल पाएगा। कारण यह है कि समृद्धि की अवधि के दौरान जब महान औद्योगिक विस्तार होता है, कारखानों, डिज़ाइन उपकरण बनाने और सभी प्रकार के तकनीकी कार्यों को करने के लिए इंजीनियरों की आवश्यकता होती है। लेकिन जब अवसाद आता है तो विस्तार छंटनी में बदल जाता है। अधिक इंजीनियरों को काम पर रखने के बजाय संस्थाएँ पहले से ही अपने नियोजित लोगों को छुट्टी देने के लिए इच्छुक होती है। इसलिए सफल होने की इच्छा रखने वाले इंजीनियर के लिए यह अत्यंत महत्वपूर्ण है कि वह सफलता के इस मूलभूत सिद्धांत का अध्ययन करे, ताकि वह यह अनुमान लगा सके कि उतार चढ़ाव का समय आने पर असामान्य विस्तार की अवधि का पालन करना चाहिए और उनके अनुसार खुद का मार्गदर्शन करना चाहिए। अपने बेटे से इस बारे में बात करें जो इंजीनियरिंग की पढ़ाई कर रहा है। उस पर इस नियम को समझने और इन अस्थिर उतार चढ़ाव के अनुरूप अपने करियर को आकार देने का ज़बरदस्त व्यवहारिक मूल्य प्रभावित करें।
ऐसे कुछ परिवार हैं जिन्हें किसी समय अचल संपत्ति खरीदने या बेचने की आवश्यकता नहीं होती है। बेशक अचल संपत्ति मूल्य में कपास, गेहूँ, मक्का और अन्य वस्तुओं की कीमतों की तुलना में अधिक स्थिर होने की संभावना है। फिर भी अचल संपत्ति के मूल्य काफ़ी हद तक धीरे धीरे ऊपर और नीचे होते रहते हैं। जब मूल्य असामान्य रूप से अधिक हो तो संपत्ति खरीदना बहुत बड़ी मूर्खता है। जब तक जरूरत सबसे जरूरी न हो, तब तक इंतजार करना अच्छा होगा, जब तक कि जमीन और घरों की कीमतें कम से कम न हो जाएं। यही बात घर बनाने पर भी लागू होती है। एक बिजनेस उछाल में सबसे ऊपर हर कोई समृद्ध और विस्तृत महसूस करता है। तब आप सोचते हैं कि एक बेहतर घर बनाना या खरीदना कितना अच्छा होगा। तब आपको लगता है कि आप इसे अच्छी तरह से वहन कर सकते हैं, क्योंकि आपकी आय में वृद्धि हुई है और भविष्य उज्जवल दिखता है। लेकिन फिर से यह निर्माण या खरीदने का बिल्कुल गलत समय है। अवसाद की निम्नलिखित अवधि के अंत तक प्रतीक्षा करें। जब बाजार में असामान्य रूप से कम कीमतों और जमीन और घरों में वास्तविक सौदेबाजी पर हमेशा अच्छी संपत्तियां होती है, तब तक प्रतीक्षा करें जब तक कि अधिकांश लोग उदास और निराश न हो और सोचें कि देश दलालों के पास जा रहा है। इसके अलावा ऐसे समय में एक उत्कृष्ट घर बनाने में ऐसी परिस्थितियां आदर्श होती हैं जब निर्माण सामग्री सस्ती होती है, श्रम सस्ता होता है और न्यूनतम खर्च पर होता है। एक और समस्या है जिसका सामना कई परिवारों को करना पड़ता है, वह है अपना पेशा बदलने की समस्या। उदाहरण के लिए, एक किसान कभी-कभी खेती छोड़ने और स्टोर कीपिंग करने की इच्छा रखता है। एक बिजनेस से जुड़ा व्यक्ति यह तय करेगा कि कोई अन्य बिजनेस बेहतर अवसर प्रदान करता है। इस तरह के बदलाव कभी भी लापरवाही से नहीं किए जाने चाहिए, बल्कि परिस्थितियों के सबसे गंभीर अध्ययन के बाद ही किए जाने चाहिए। याद रखें कि पता लगाने के लिए महत्वपूर्ण बात वर्तमान स्थिति नहीं, बल्कि भविष्य का दृष्टिकोण है। यह भविष्य है जो आपको बना या बिगाड़ सकता है, वर्तमान या अतीत नहीं। एक व्यक्ति को एक बड़े बिजनेस बनाने वाली कंपनी के सेल्स मैनेजर के रूप में एक अच्छी नौकरी की पेशकश की गई। उन्होंने केवल सेल्स की वर्तमान मात्रा को देखा, जिस पर उसे एक आकर्षक कमीशन की पेशकश की गई थी। उसने नौकरी ले ली और कुछ महीनों तक सब कुछ ठीक रहा। फिर घुमाव आया और सारा कारोबार धराशायी होने लगा। बेशक सेल्स की घटती मात्रा के लिए आदमी को दोषी ठहराया गया था, हालांकि इसमें उसकी कोई गलती नहीं थी, बल्कि पूरी तरह से सामान्य आर्थिक अवसाद के कारण यह हुआ था। इसके अलावा उस व्यक्ति के कमीशन इतने गिर गए थे कि वह मुश्किल से अपना जीवन यापन भी नहीं कर पा रहा था।
इस तरह के अनगिनत उदाहरण दिए जा सकते हैं। सफलता के लिए यहाँ एक बुनियादी नियम है। जब तक आप यह सुनिश्चित नहीं कर लेते कि देश समृद्धि काल की शुरुआत में है, तब तक कोई नया बिज़नेस न करें। यह आपको कई वर्षों तक बढ़ती गतिविधि का आश्वासन देगा। इस ऊर्ध्व गति के दौरान आपको वास्तविक सेवा प्रदान करने का अवसर मिलता है और केवल सेवा प्रदान करके ही कोई वास्तव में सफल हो सकता है। यह देखना अचरज की बात है कि यह कठोर सिद्धांत कितना व्यापक और दूरगामी है, क्योंकि यह विवाह की दर को भी नियंत्रित करता है। अच्छे समय में शादियाँ बढ़ती है, कठिन समय के दौरान वे कम हो जाती है। सिद्धांत व्यक्तियों के विज्ञापन पर काम करता है। यह उन्हें राजकुमारों से कंगाल में बदल देता है और फिर से वापस आ जाता है। इसका कारण यह है कि एक उछाल के दौरान विज्ञापन की मात्रा बढ़ जाती है और इसके परिणाम स्वरूप विज्ञापन व्यक्तियों को स्थूल और समृद्ध बनाता है, जबकि एक व्यापार मंदी के दौरान विपरीत स्थितियाँ प्राप्त होती है। यह इंश्योरेंस के रूप में भी सच है, हालाँकि इंश्योरेंस कुछ ज़्यादा ही स्थिर होता है। आपको लगता होगा कि डॉक्टर इस सिद्धांत से बचे हुए हैं। इसके अलावा यह सुनिश्चित करने के लिए डॉक्टर कठिन समय में या अच्छे में व्यस्त रहता है, लेकिन उनके संग्रह का क्या? एक प्रसिद्ध चिकित्सक ने मुझसे कहा, व्यावसायिक अवसाद की अवधि के दौरान मैं अपने बिल के भुगतान में अटक जाता हूँ और या तो इसका भुगतान नहीं किया जाता है या फिर पैसे डाइम या पेनीज में सबसे दर्दनाक तरीके से निचोड़ा जाता है। लेकिन उछाल के दौरान भुगतान आसानी से हो जाता है और मुझे 10 डॉलर या 20 डॉलर के बिलों में बदलाव करने के लिए कहा जाता है। पुरुषों और सफलता के बारे में इतना कुछ कहा गया है कि कुछ पाठकों को यह आभास हो सकता है कि यह सिद्धांत महिलाओं को सीधे प्रभावित नहीं करता है। सच्चाई से आगे कुछ भी नहीं हो सकता। करोड़ों घर बेतुके ऊँचे दामों पर खरीदे गए फर्नीचर से भरे हुए हैं, जब केवल अधिक अनुकूल परिस्थितियों की प्रतीक्षा करके ठीक वही फर्नीचर पूरी तरह से एक चौथाई दाम में खरीदा जाता। कुछ महिलाएँ कमोडिटी की कीमतों के ऊपर की ओर बढ़ने की शुरुआत में अपनी घरेलू आपूर्ति जो दिल में आया खरीदती है, जब उन्हें मूल्य चुकाने की अपेक्षा में भारी स्टॉक करना चाहिए था। अन्य महिलाओं को कमोडिटी की कीमतों में गिरावट की अवधि के दौरान जब उन्हें चाहिए था, वे भारी स्टॉक करेंगे और इस तरह गिरावट से लाभ उठाने में असफल होंगे। इसके अलावा ऐसी कोई महिला कहाँ है जिसका जीवन उनके पुरुषों के भाग्य से प्रभावित नहीं है?
प्रत्येक बिज़नेस में विफलता, प्रत्येक बिज़नेस में सफलता एक ही बार में घर पर प्रहार करती है और महिलाओं और बच्चों पर अपना प्रकाश या छाया डालती है। यह मौलिक सिद्धांत इतना सर्वशक्तिमान है कि यह प्रत्येक व्यक्ति को प्रभावित करता है और सभी की सफलता और खुशी को निर्धारित करने वाले सबसे बड़े कारकों में से एक है। धन्यवाद। Hindi audio book dot com. आपका दिन शुभ हो। सफलता क्या है? अध्याय पाँच। सफलता का विश्लेषण। Hindi audio book dot com. एक शाम मैं न्यूजर्सी में मिस्टर एडिसन के घर जा रहा था। 1907 की दहशत के दौरान यह एक लंबे और कठिन दिन का अंत था, जब मिस्टर एडिसन एक तरफ़ अपने कर्मचारियों और दूसरी तरफ़ अपने अधिकारियों के साथ संघर्ष कर रहे थे। वह अपने कर्मचारियों को अपनी इच्छानुसार काम पर रखने में असमर्थ थे और वे काम के लिए चिल्ला रहे थे, जबकि सेल्स स्टाफ की तारीफ़ कर रहे थे और उन्हें अधिक से अधिक प्रयास करने को कह रहे थे। सबके जाने के बाद मैंने कहा, मिस्टर एडिसन, आप क्या कर रहे हैं? क्या यह सब समय और ऊर्जा जो आप वास्तव में खर्च कर रहे हैं, इसकी कीमत है? इस पर उन्होंने उत्तर दिया, बॉबसन, यह सब इस बात पर निर्भर करता है कि सफलता क्या है। यदि सफलता धन, शक्ति या फिर प्रसिद्धि प्राप्त करना है तो संघर्ष का कोई मूल्य नहीं है, क्योंकि जब आप इन चीज़ों को पा लेते हैं तो आपके पास केवल खाली ढांचा ही रह जाता है। हालाँकि यदि आप बिज़नेस की एक ऐसी लाइन में हैं जो लोगों की समस्याओं को हल करती है और आपको लोगों को खुश करने का नज़रिया मिलता है, तो आप स्वयं खुश हैं और यह खेल खेलने लायक है। आप अपना सबसे बड़ा आविष्कार क्या मानते हैं? मैंने फिर मिस्टर एडिसन से पूछा। उन्होंने कुछ देर सोचा और फिर उत्तर दिया, ठीक है, मैं शायद फोनोग्राफ की वजह से इतनी अच्छी तरह से पहचाना जाता हूँ। वह शायद सबसे अच्छा प्रचार रहा है और इसने मेरे नाम को एक जाना पहचाना शब्द बना दिया है। मैंने मूविंग पिक्चर इंडस्ट्री के विकास के माध्यम से शायद सबसे ज़्यादा पैसा कमाया है। उस संबंध में मेरे पास जो कुछ पेटेंट थे, उन्होंने मुझे बड़ी मात्रा में इनकम दी है। स्टोरेज बैटरी और कई अन्य चीज़ों को कभी-कभी मेरा सबसे बड़ा आविष्कार माना जाता है। हालाँकि बॉबसन, क्या आप जानते हैं कि मैं इन कंडीशन लाइट बल्ब को अपना सबसे बड़ा आविष्कार मानता हूँ? हालाँकि मैंने इससे कभी ज़्यादा पैसा नहीं कमाया। इसके कारोबार में पैसा दूसरों ने बनाया है, फिर भी मैं इसे अपना सबसे बड़ा आविष्कार मानता हूँ, क्योंकि इसने दुनिया को इतनी खुशी दी है।
बोबसन, क्या आपको एहसास हुआ कि जब हम रात को यहाँ बैठे हैं, जहाँ इस बल्ब का उपयोग कैसे किया जा रहा है? संयुक्त राज्य अमेरिका के राष्ट्रपति व्हाइट हाउस में अपने पुस्तकालय में मेरे इसी बल्ब के द्वारा पढ़ रहे हैं। यूरोप के महान प्रीमियर अपने राष्ट्र की महान राजधानियों में इसका उपयोग कर रहे हैं। फिर भी मुझे इसमें कोई दिलचस्पी नहीं है, बल्कि यह दिलचस्पी है कि यह बल्ब दुनिया के सभी महान अस्पतालों में रात रात भर इस्तेमाल किया जाता रहे, जहाँ इसके बिना ऑपरेशन नहीं किया जा सकता और जीवन को केवल इसकी वजह से खत्म होने से बचाया जा रहा है। इस बल्ब से पूरे देश में लाखों करोड़ों गृहिणियों के घरों को उज्जवल और उनके जीवन को आसान बनाया जा रहा है। लेकिन बस इतना ही नहीं बोबसन, इसका केवल अमीरों द्वारा ही आनंद नहीं लिया जा रहा है। New York, Chicago, Philadelphia, San Francisco, London, Berlin, Paris, Rio de Janeiro, चीन, भारत और मिस्र के महान शहरों की सड़कों पर चलने वाले लोग और पर्यटक भी हैं जो इस बल्ब का आनंद ले रहे हैं। हालाँकि फंडामेंटल इकोनॉमिक लॉ यह निर्धारित करने में एक बड़ा फैक्टर है कि हम सफल हैं या नहीं, लेकिन हमें सफलता की गलत परिभाषा मानने की गलती नहीं करनी चाहिए। सफलता जमीन, पैसा, लोकप्रियता, ध्यान या प्रभाव नहीं है। सफलता तो कुछ जो किसी भी चीज से अधिक सुखद है। सफलता एक आध्यात्मिक गुण है, एक आंतरिक संतुष्टि है जिसे भौतिक चीजों से नहीं मापा जा सकता। भूमि, मनी, पॉपुलैरिटी, अटेंशन और इन्फ्लुएंस केवल परिवहन के रूप हैं। वे ब्रिज हैं जिनके द्वारा यह कुछ कुछ शर्तों के तहत और एक सीमित सीमा तक अधिक आसानी से प्राप्त हो जाता है। जिस तरह एक नदी के एक किनारे से दूसरे किनारे तक ट्रेनों को ले जाने के लिए एक पुल की आवश्यकता है, इसी तरह किसी को सफलता के वांछित बंदरगाह तक ले जाने के लिए एक निश्चित मात्रा में भौतिक चीजों की आवश्यकता होती है। हालाँकि अगर पुल पर बहुत अधिक भार आ जाता है तो यह टूट जाता है और ट्रेन नदी में गिर जाती है। इसी प्रकार हालाँकि एक पुल एक वाहक के रूप में काम कर सकता है, फिर भी यह आपदा का कारण भी बन सकता है। यह कुछ सच्चा सुख है। इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि किसी व्यक्ति के पास कितनी जमीन या पैसा, शक्ति या प्रसिद्धि है। अगर कोई खुश नहीं है तो कोई सफल नहीं है। यह वह महान संदेश है जिसकी आज स्कूलों और कॉलेजों को जरूरत है। ज्योमेट्री, फिजिक्स, फ्रेंच, जर्मन आदि के अलावा उन्हें सच्ची सफलता का मतलब जरूर सिखाना चाहिए। इसके बजाय केवल सफलता के वाहक पर बहुत अधिक जोर दिया जाता है। अंकगणित के शुरुआती दिनों से जब बच्चों से पूछा जाता है कि आदमी ने कितना कमाया, कॉलेज के दिनों में उन्हें अनजाने में सिखाया जाता है कि सफलता भौतिक लाभ है, चाहे वह खुशी लाए या नहीं।
इससे अधिक बेहुदा और मूर्खतापूर्ण सिद्धांत कभी नहीं आया। आज के युवाओं के दिमाग में जो सबसे पहली चीज़ डाली जानी चाहिए, वह है सफलता का सच। इस विषय में पूरी दुनिया भटक रही है। लगभग हर कोई प्रॉफिट चाहता है। प्रॉफिट प्राप्त करने और रखने का सबसे आसान और तेज तरीका सफलता माना जाता है। हमारी आज की अधिकांश परेशानियाँ इसी मिथ्या धारणा के कारण है। बेशक संपत्ति रखने के लिए उन्हें अपने देश के कानूनों के अनुसार कमाना चाहिए, लेकिन यह सोचना एक बड़ी भूल है कि जब तक संपत्ति कानूनी रूप से प्राप्त की जाती है, तब तक समस्या पर आगे विचार करना अनावश्यक है। यही तथ्य हमारे अधिकांश दुखों का कारण है। दुनिया का एक बड़ा हिस्सा अब एक दूसरे की वैशिंग पर जी रहा है, ऐसा कहा जाता है। एक व्यक्ति दूसरे के लिए कुछ ऐसा कर देता है जो दोनों के लिए बेकार है। सभी एक सर्कल के आसपास पागलपन में प्रॉफिट का पीछा कर रहे हैं, जिसके परिणाम स्वरूप आज के अधिकांश बिजनेसमैन उस आदमी की तरह है जो बैल के साथ बंधा था। वह इससे नफरत करता था, लेकिन उसमें जाने की हिम्मत भी नहीं थी। यदि हम सब एक बार में रुक जाएँ और फिर से शुरू करें तो सभी स्वस्थ, खुश और अधिक समृद्ध होंगे। हमें अचानक से किसी एक चीज़ को खरीदना बंद कर देना या किसी एक समूह के लिए सुधार का प्रयास करना चाहिए, हालाँकि यह थोड़ा अधिक कठिन कार्य है। महान सर्कस संगठनों में से हर कोई घूमने वाले मंच में चल रहे टट्टू के स्टंट का प्रदर्शन कर रहा है। पोनीज यानी टट्टू निश्चित रूप से प्लेटफॉर्म के घूमने के तरीके के विपरीत दिशा में दौड़ते हैं, लेकिन टट्टुओं के लिए विपरीत दिशा में दौड़ना संभव है, क्योंकि एक सेंट्रीफ्यूगल फोर्स दूसरे की प्रतिक्रिया करती है। स्टंट की सफलता इस बात पर निर्भर करती है कि चारों ओर जाने के लिए टट्टू और प्लेटफॉर्म को एक साथ शुरू करना चाहिए और धीमा करने के लिए भी एक साथ शुरू करना चाहिए। यदि मंच तय किया गया था तो टट्टू को आगे बढ़ने के लिए दौड़ लगाने की आवश्यकता नहीं है, या अगर टट्टू शांत थे तो मंच को घुमाने की ज़रूरत नहीं है। आज की हमारी तथाकथित सभ्यता के कई रूपों के साथ भी ऐसा ही है। कभी न कभी यह गुब्बारा फूटना तय है। गुब्बारे को अनिश्चित काल तक नहीं फुलाया जा सकता। लोग अंततः अपने होश में आएँगे और इस मूर्खता भरी दौड़ के खिलाफ विद्रोह करेंगे, जिसमें हम सभी अनजाने में प्रवेश कर चुके हैं। यदि ऐसा विद्रोह नहीं होता है तो पतन हो सकता है, फिर भी ऐसा पतन अनावश्यक है। लोकतंत्र के विकास के साथ लोगों की शक्ति लगातार बढ़ रही है। मतपत्र से हम किसी भी समय वह हासिल कर सकते हैं जो पहले क्रांति के ज़रिए ही हासिल किया जा सकता था।
यहाँ तक कि दिहाड़ी मजदूर भी तेज़ी से संपत्ति जमा कर रहे हैं। वे कारखानों, दुकानों और बैंकों में दिलचस्पी ले रहे हैं। जैसे जैसे जनता अधिक समृद्ध होती जाती है, आर्थिक पतन का खतरा बहुत कम होता जा रहा है। आज का खतरा आध्यात्मिक पतन की संभावना में निहित है कि लोग सही दृष्टिकोण प्राप्त करने में असफल हो रहे हैं। सफलता के सही अर्थ को न समझकर हम झूठी चीज़ों की तलाश करते हैं और इस तथ्य को पूरी तरह से याद करते हैं कि जो सफलता हम वास्तव में चाहते हैं, वह एक सफलता है जो अपने साथ खुशी लाती है। लेकिन खुशी तो एक आध्यात्मिक गुण है, यह भीतर से आती है। एक स्पष्ट विवेक और चिंता से मुक्त खुशी के लिए परम आवश्यक है। अक्सर खुशी बाहरी परिस्थितियों से पूरी तरह स्वतंत्र होती है। मनोरंजन खुशी नहीं है, यह केवल एक नकली खुशी है। भौतिक समृद्धि सुख नहीं है और इसका सुख से एकमात्र संबंध इतना है कि यह कुछ भौतिक आवश्यकताओं की पूर्ति करता है और चिंता को कम करता है। एक बिंदु पर पहुँचने के बाद अधिक भौतिक चीज़ें बोझ बन जाती है, उनकी उपयोगिता समाप्त हो जाती है और वे किसी की खुशी को बढ़ाने के बजाय उसे नष्ट कर देती है। जो बिंदु और ज़्यादा धन या संपत्ति किसी व्यक्ति को समुदाय के लेनदार या शहर के जमींदार या ज़िले के बड़े नियोक्ता की स्थिति में रखता है, इस पॉइंट पर पैसा खुशी लाना बंद कर देता है। उस समय से उसका स्वास्थ्य गिर जाता है, उसकी चिंताएँ बढ़ जाती है, उसके मित्र दूर हो जाते हैं। वह अब कुछ नहीं कर रहा है, वह अपनी सफलता के चरमोत्कर्ष पर पहुँच गया है और उसे पार कर गया है। कई लोग यह भी कह सकते हैं कि उन सब भलाई के बारे में सोचो जो वह नगर का निर्माण कर रहा है, बड़ी संख्या में लोगों को नियुक्त कर रहा है और बहुत सी चीज़ों को पूरा करने में सक्षम है। शायद ऐसा है, परंतु क्या कोई अन्य व्यक्ति समान रूप से आगे नहीं जाता है जब वह गुजर चुका होता है? कभी भी ऐसा कोई व्यवसायी व्यक्ति नहीं रहा जिसका स्थान शीघ्रता से नहीं भरा गया हो और यह अक्सर एक अधिक कुशल व्यक्ति द्वारा भरा जाता है। हालाँकि लोगों ने अग्रणी और निर्माता के रूप में महान सेवा की है, लेकिन वह चरण बीत जाने के बाद उनकी उपयोगिता कम हो गई है। क्या यह समुदाय और उद्योग के लिए बहुत अच्छा नहीं होगा यदि इस निश्चित पॉइंट तक पहुँचने के बाद ऐसे बिजनेसमैन अन्य लोगों को लेनदार बनाने, जमींदार के रूप में विकसित करने और बड़े नियोक्ता बनने का दृढ़ संकल्प करते हैं? हम किसी एक चीज़ की सफलता या असफलता पर सभी को जोखिम में डालने के लिए दूसरों की आलोचना करते हैं। फिर भी वर्तमान परंपरागत तरीके से भाग्य बनाने में क्या हम किसी एक चीज़ की सफलता या असफलता पर सभी को जोखिम में नहीं डाल रहे हैं?
हाँ, और इसके अलावा हम उन्हें कई जोखिमों में डाल रहे हैं। हम सफल नहीं हो रहे हैं। क्यों? क्योंकि हम दूसरों की मदद करने से मिलने वाली आध्यात्मिक शक्ति को खो रहे हैं। हम अपने स्वास्थ्य को खतरे में डाल रहे हैं और हम अपनी चिंताओं और मानसिक चिंताओं को बढ़ा रहे हैं। अनेक प्रमुख व्यक्तियों को घनिष्ठ रूप से जानना मेरा सौभाग्य है। इसमें से कुछ अपने धन के कारण प्रमुख है, अन्य अपने लेखन के कारण और अन्य विशेष सेवाओं के कारण। इनमें से कोई भी व्यक्ति आज उतना खुश नहीं है जितना उस समय था जब वे प्रमुख थे। उनके आज पहले की तुलना में अधिक जानकार हैं, लेकिन अधिक मित्र नहीं है। उनकी प्रमुखता अनजाने में कई लोगों की ओर से एक निश्चित प्रतिरोध विकसित करती है, जो उन्हें अच्छी तरह से जानते हैं। यह आंशिक रूप से ईर्ष्या और आंशिक रूप से स्वयं इन व्यक्तियों की गलती हो सकती है। लोगों ने सीखा है कि सिर्फ़ इसलिए कि वे खाना खरीद सकते हैं, लेकिन ज़रूरत से ज़्यादा खाना खाना मूर्खता है। क्या वे यह भी जान सकते हैं कि आवश्यकता से अधिक धन, भूमि या प्रसिद्धि जमा करना उतना ही मूर्खता है, केवल इसलिए कि वे जानते हैं कि ऐसा कैसे करना है। आंकड़े बताते हैं कि खुशी हर चीज़ में संयम का परिणाम है। जीवन को सच्चे नज़रिए से देखने वाले लोग सबसे ज़्यादा सफल होते हैं। किसी के पास कितना भी पैसा, प्रसिद्धि या शक्ति क्यों न हो, जब तक ये चीज़ें अपने साथ खुशी नहीं लाती, तब तक सच्ची सफलता नहीं मिलती है। आंकड़े यह भी दिखाते हैं कि खुशी सही काम करने से आती है, अपने आप से सही और दूसरों के द्वारा सही। आइए अब सफलता के एक और विश्लेषण के बारे में बात करते हैं, जहाँ धर्म के बाद हम संरचना की छह दीवारें खड़ी करते हैं, अर्थात ईमानदारी, परिश्रम, बुद्धिमत्ता, पहल, तीव्रता और किसी काम में रुचि, जिस पर सच में मूल्य के वास्तविक परिप्रेक्ष्य के साथ निर्णय करना है। इन गुणों का उपयोग सेवा की भावना से किया जाना चाहिए, न कि व्यक्तिगत उन्नति के लिए, बल्कि सफल होने के लिए एक व्यक्ति को उनमें से एक या अधिक को बहुत ही अद्भुत डिग्री और सभी को कुछ हद तक धारण करना चाहिए। धर्म के आधार पर हमें अपने जीवन को इतना जीवित और निर्देशित करना चाहिए कि हमारी अंतरात्मा साफ़ हो और हमारी आदतें अच्छी हों। हमें वास्तविक रूप से और स्वस्थ रूप से जीना चाहिए। हमें अपने मन को नियंत्रित और निर्देशित करना चाहिए ताकि चिंताओं और परेशानियों को दूर किया जा सके। ये गुण और शर्तें सच्ची सफलता के आधार हैं। इनके अलावा हमें अपने जीवन कार्य का वह रूप चुनना चाहिए जिसके लिए हम सबसे उपयुक्त हों और हमें क्रिया और प्रतिक्रिया के नियम और हमारी सभी गतिविधियों पर इसके प्रभाव को समझना चाहिए।
अगर हम इसे सच्ची सफलता के अपने विश्लेषण के रूप में स्वीकार करेंगे तो हम उच्चतम सफलता और खुशी के लक्ष्य तक पहुँचेंगे। हम एक पूर्व निर्धारित उद्देश्य को अच्छी तरह से पूरा करने के लिए एक आंतरिक संतुष्टि प्राप्त करेंगे। तब हम भीड़ की प्रशंसा या आलोचना की परवाह नहीं करेंगे। आपको अपने साथ हंसने और गाने के लिए व्यक्तियों की आवश्यकता नहीं है। आप सिर्फ़ एक या दो दोस्त की मित्रता से अमीर हो सकते हैं। अपना रास्ता रोशन करने के लिए आपको किसी सम्राट या राजा की इजाज़त की आवश्यकता नहीं है। एक या दो दोस्त आपके दिनों को दुख या शोक को एक गीत के माध्यम से भर देंगे। इसलिए बहुतों को और भीड़ को कहीं और जाने दें। भीड़ एक चंचल चीज़ है जो आपकी आहें नहीं सुनती है। भीड़ तेज़ी से किसी नए प्रिय की तलाश में दौड़ती है और वह सब जो मनुष्य दुख के लिए साथ रख सकता है, वह सिर्फ़ एक या दो दोस्त है। जब असफलता की हवाएँ चलने लगती है तो आप पाएँगे कि भीड़ खत्म हो गई है। एक तेज लो का तेज उन्हें हमेशा अपनी ओर आकर्षित करेगा, लेकिन अपने सपनों की राख के साथ आप जो कुछ करने की आशा रखते थे, आप पाएँगे कि आपको वास्तव में सिर्फ़ एक या दो दोस्तों की ज़रूरत है। आप भीड़ को नहीं जान सकते, चाहे आप कितनी भी कोशिश कर लें। यह आपके दुखों में साथ नहीं दे सकती, यह आपकी आह नहीं सुन सकती, यह आपके दिल को नहीं पढ़ सकती या आपके द्वारा सहन की जाने वाली पीड़ा को नहीं जान सकती है। इसकी जय जयकार सभी सुखी व्यक्तियों के लिए है, न कि दुख में देखभाल के लिए। इसलिए भीड़ की बजाय मार्ग पर चलें और भीड़ को जाने दें। धन्यवाद। Hindi audio book dot com. आपका दिन शुभ हो। सफलता क्या है? अध्याय छः। अपना स्टेटस जानना। Hindi audio book dot com. ग्लूसेट में मेरे बचपन के दिनों में एक प्रमुख समुद्री रिटायर्ड कप्तान मैसाचुसेट में रहते थे। वे मज़बूत और साहसी व्यक्ति थे। वे ऐसे व्यक्ति थे जिन्होंने चीज़ों को देखा और पूरा किया था। इन समुद्री कप्तानों के पास कई विचित्र लेकिन प्रभावशाली बातें थीं। उनमें से एक बात यह थी कि बेहतर होगा कि हम रुके और अपना स्थान चेक करें। इन शब्दों से उनका मतलब था कि यह उनके अक्षांश और देशांतर को देखने का समय है। जहाज़ पर कोई भी आसानी से और किसी भी समय कंपास को देख सकता है और बता सकता है कि जहाज़ किस दिशा में जा रहा है, लेकिन अक्षांश और देशांतर को देखने के लिए, अर्थात एक निश्चित समय पर जहाज़ का सटीक स्थान खोजने के लिए, यह एक काफ़ी अलग बात है।
इसे आमतौर पर दोपहर में जब सूरज चमक रहा होता है, उस समय विशेष उपकरणों के माध्यम से देखा जाता है और फिर रीडिंग का पता लगाया जाता है। आमतौर पर केवल कप्तान और उसके साथी ही रोकने और बेरिंग लेने में सक्षम होते हैं। समुद्री जीवन से रिटायर होने के बाद उन समुद्री कप्तानों ने इस वाक्यांश का उपयोग अफेयर्स, टाउन, बिज़नेस या पर्सनल लाइफ में भी किया, जब उन्हें लगा कि यह रुकने और बेरिंग लेने का समय है। यह देखने के लिए कि वे कहाँ थे और वे किस लिए थे, कहाँ जा रहे थे और वे वांछित बंदरगाह के लिए सही रास्ते पर थे या नहीं। स्टेटिशियन यानी सांख्यिकीविद, जो क्रमबद्ध गणना करने में निपुण व्यक्ति थे और कंडीशन के एनालिस्ट से यह पता चलता है कि निश्चित रूप से व्यवसायियों और कॉलेजों, कारखानों और दुकानों में युवा पीढ़ी जो व्यवसायी बनने का प्रयास कर रहे हैं, उनके लिए यह आज सबसे बड़ी आवश्यकता प्रतीत होती है। लेकिन स्थान की कोई स्पष्ट धारणा के बिना और कई मामलों में यह भी जाने बिना कि वे वास्तव में कहाँ बंधे हैं या वांछित बंदरगाह तक कैसे पहुँचे, सभी उधम मचा रहे हैं, धक्का दे रहे हैं और खींच रहे हैं, भीड़ कर रहे हैं और हंटिंग कर रहे हैं। इसलिए किसी का सबसे ऊँचा पद पाने का भी क्या फ़ायदा? यह काफ़ी नहीं है कि हर कोई व्यस्त हो। बहुत से लोग व्यस्त हैं जो बिना कुछ किए कुछ पाने की कोशिश कर रहे हैं। चोर भी कभी कभी बहुत व्यस्त व्यक्ति होता है। कई लोग भीड़ इसलिए भी लगा रहे हैं कि वे अपने दूसरे साथी का स्टेटस पाना चाहते हैं। बहुत से लोग छुपने के लिए जल्दी कर रहे हैं ताकि उन्हें काम न करना पड़े। कई लोग जितना संभव हो उतना कम काम करने के लिए कोशिश कर रहे हैं। हालाँकि हम सभी एक दूसरे का पीछा करने वाली भीड़ की तरह यात्रा कर रहे हैं, यह विश्वास करते हुए कि आगे कुछ है जो हमें देखना चाहिए या प्राप्त करना चाहिए। क्यों? क्योंकि हर कोई इसके पीछे जा रहा है। इसलिए हम भी प्रयास करते हैं और पालने से कब्र तक भीड़ लगाते हैं, क्योंकि दूसरे भी ऐसा ही कर रहे हैं। लेकिन हम यह सब बिना किसी स्पष्ट विचार के करते हैं कि हम किस दिशा में प्रयास कर रहे हैं या हम उस दिशा में जा रहे हैं जो वास्तव में हमें वह देगा जो हम चाहते हैं। इसलिए सभी राष्ट्रों और सभी समूहों में आज के दिन की सबसे बड़ी जरूरत है कि हम रुकें और अपना स्थान चेक करें। रुको, देखो और सुनो। रेलवे क्रॉसिंग पर खतरे का संकेत हर व्यवसायी और छात्र की मेज पर रख देना चाहिए। जब तक हम इस प्रकार रुकते नहीं हैं और अपने स्थान को नहीं देखते हैं, तब तक हम बहुत अच्छी चीजों और ऊर्जा को बर्बाद कर रहे हैं। कुछ सांख्यिकीविद दक्षता के विशेषज्ञों की बातचीत से अक्सर बहुत खुश हो जाते हैं। ये विशेषज्ञ दक्षता के लिए महान है, लेकिन किस उद्देश्य के लिए? समुद्र का कप्तान समुद्र पर सबसे तेज और सबसे कुशल नाविक हो सकता है। अगर वह अपने अक्षांश और देशांतर को नहीं चेक करता है तो उसकी क्षमता का कोई मतलब नहीं है।
जब हम गलत दिशा में जाते हैं तो हम जितनी तेज़ी से जाते हैं, हम उतने ही बुरे फंसते जाते हैं। अक्सर हम अपने आप को जितने अधिक कुशल समझते हैं, वास्तव में हम उतने ही कम कुशल होते हैं। हमें अंधे की अगुवाई करने वाले अंधे से सावधान रहना चाहिए। कुशल बनने का पहला कदम सही दिशा में और एक सार्थक लक्ष्य की ओर बढ़ना है। जब मुर्गियों के एक फार्म में चूजों के लिए एक मांस के टुकड़ों की एक डिश लाई जाती है एक एक करके टुकड़ों को बाहर फेंकने के बजाय पूरी प्लेट को ज़मीन पर रख दें और देखें कि क्या होता है। सबसे पहले चूजे चारों ओर खड़े होंगे और बस थाली को देखेंगे। यदि यह पहली प्लेट है जिसे उन्होंने पहले कभी नहीं देखा है तो यह कुछ समय रुकेंगे जब कोई थाली के पास जाने और उसमें से कुछ भी लेने का आत्मबल और साहस करेगा। अंत में एक चिकन प्लेट से एक निवाला खाने का रिस्क उठाता है। तब क्या होता है? क्या बाकी चूजे भी थाली में जाकर खाते हैं? नहीं, जिस चूजे ने निवाला लिया है, वह उसे बचाने के लिए तेज़ी से भागता है। अन्य सभी चूजे तुरंत उसका पीछा करते हैं। अक्सर वे भीड़ का पीछा करने की इच्छा में थाली को भी रौंद देते हैं और मांस के टुकड़ों वाली प्लेट को कुछ समय के लिए अछूता छोड़ दिया जाता है, जबकि चूजे एक दूसरे का पीछा करते हुए उस एक अकेले पक्षी से उस निवाले को छीन लेते हैं, जिसे उसने प्लेट से प्राप्त करने के लिए जोखिम उठाया था। निश्चित रूप से यदि कोई कई नियोक्ताओं और कई कर्मचारियों के अज्ञानी स्वार्थ का उदाहरण चाहता है तो वह मुर्गियों के एक खेत में पाया जा सकता है। दूसरी ओर, उनकी प्रयोगशाला में एक रसायनज्ञ है, जो बीमारी की जाँच का तरीका खोजने की कोशिश कर रहा है। हर बिंदु पर वह रुकता है और उपाय करता है। वह सौ तरीके आजमाता है और हज़ारों परीक्षण करता है। वह परवाह नहीं करता कि दूसरे क्या कह रहे हैं, क्या कर रहे हैं। वह भीड़ का अनुसरण नहीं करता है, लेकिन नई खोजों के लिए रास्ते खोजता है। उसका एक लक्ष्य है, एक ऐसा लक्ष्य जिसे किसी ने नहीं पाया है और जिसे कई लोग कहते हैं कि उस तक नहीं पहुँचा जा सकता है। वह इसे नीडर, थका हुआ और अकेले ही खोजता है। यही वह भावना है जो उसे मिलों, बाजारों और शिक्षण संस्थाओं में सफलता दिलाती है। वह भावना जिसकी आज युवा और वृद्धों को बहुत आवश्यकता है। इसके अलावा अपनी जगह बनाने में हमें अपने लिए सोचना चाहिए। दोस्तों के साथ बात करना और सलाह लेना अच्छा है, लेकिन अंतिम निर्णय उसके ऊपर छोड़ना कभी अच्छा नहीं होता है। समुद्री कप्तान जो अपने अक्षांश और देशांतर को नहीं जानता है या जो अपना स्थान लेने के बाद अपने जल मार्ग को तदनुसार समायोजित नहीं करता है, वह बहुत निराशाजनक है।
जो दूसरों के साथ परामर्श करने के बाद उनका पालन करते हैं और अपने निर्णय लेने के लिए इच्छुक या सक्षम नहीं है, वे शुरू होने से पहले ही खत्म हो जाते हैं। निर्णय लेने की क्षमता सफलता के लिए बहुत आधारभूत क्षमता है। संभवतः सबसे बड़ा निर्णय जो हमें करने के लिए कहा गया है, वह वो बंदरगाह है जिसमें हमें अपने जीवन को निर्देशित करना है। जब तक हम हम में से प्रत्येक अपने व्यक्तिगत जीवन के लिए एक लक्ष्य निर्धारित नहीं कर लेते, तब तक हमें वास्तविक सफलता का एहसास नहीं होगा। हमारी सफलता की डिग्री काफ़ी हद तक इस लक्ष्य पर निर्भर करती है। यह लक्ष्य क्या है? यह लगभग पूरी तरह से किसी के धर्म पर निर्भर करता है। मौलिक निर्णय मुख्यतः आध्यात्मिक गुणों की उपज होते हैं। एक व्यक्ति के चरित्र का अक्सर उनके निर्णयों से बहुत अधिक लेना देना होता है, न कि किसी भी जानकारी से जो वह प्राप्त कर सकता है। इसलिए निर्णय केवल भौतिकी विचारों पर आधारित नहीं होने चाहिए। हमें आध्यात्मिक समस्याओं को हल करने के लिए भौतिक तरीकों को लागू करने के व्यर्थ ढोंग का त्याग करना चाहिए। सफलता या विफलता का निर्धारण करने वाले निर्णय लेने में पैमाने और मानदंड का उपयोग किया जाना चाहिए, लेकिन निर्णय स्वयं आध्यात्मिक विचारों पर आधारित होने चाहिए। सफल लोगों के बारे में अक्सर कहा जाता है कि उनके पास अद्भुत सोच होती है। वे पल भर में निर्णय लेते हैं और अक्सर उनके पहले निर्णय सबसे मूल्यवान होते हैं। यह सच हो भी सकता है या नहीं भी हो सकता, लेकिन अगर यह सच है तो यह इस तथ्य के कारण है कि यह पहला निर्णय बाद के निर्णयों की तुलना में अधिक आध्यात्मिक और कम भौतिक है। जब किसी व्यक्ति के इरादे और उद्देश्य सही होते हैं और उसका जीवन सेवा की इच्छा से नियंत्रित होता है तो उसके पास एक अचेतन आध्यात्मिक शक्ति होती है, जो उसे निर्णय लेने में निर्देशित करती है। पहले निर्णय से इस आध्यात्मिक शक्ति के पास बाद के समय की तुलना में जब भौतिक विचार प्रबल होते हैं, तब निर्देशित करने का मौका अधिक होता है। निर्णय की यह आवश्यकता जीवन के सभी चरणों पर लागू होती है, विशेषकर व्यवसाय के संबंध में। जॉर्ज एम रेनाल्ड्स ने लगभग 40 साल पहले पश्चिमी आयोवा कृषि समुदाय में भाग्य की राह पर चलना शुरू किया था। उन्होंने खुद निर्णय लिया और अब संयुक्त राज्य अमेरिका के सबसे बड़े बैंकों में से एक Continental and Commercial National Bank of Chicago के प्रमुख हैं और दुनिया के सबसे महान फाइनेंसरों में से एक के रूप में पहचाने जाते हैं। एक रिपोर्टर द्वारा किए गए साक्षात्कार में सुनिए वह क्या कहते हैं। स्टार्ट कोट, मैंने अपने जीवन में कभी भी कुछ बड़ा हासिल नहीं किया है और न ही मेरे दोस्तों ने मुझे एक अलग कोर्स करने के लिए आग्रह किया है। एक आदमी जो कुछ और करने में सफल होने के लिए खुद के लिए सोचना चाहिए। भाग्य समझौतों पर बनाया जाता है, जो काफी हद तक इस समय की प्रेरणा है। मैंने हमेशा इसे अपना नियम बनाया है।
अवसर खुद को प्रस्तुत करते हैं और उन्हें समझा जाना चाहिए। तथ्यों को कैसे कैच करें जो सही उद्देश्यों से प्रेरित हो और फिर उन पर कार्य करें। एंड कोट। महान व्यापारिक प्रतिभा जेपी मॉर्गन ने समझदारी से कहा, स्टार्ट कोट, धन की नींव पहला निर्णय है जो अच्छी तरह से किया जाना चाहिए और पहला सौ डॉलर अच्छी तरह से निवेश किया जाए। एंड कोट। महान बैंकर रोथचाइल्ड्स ने कहा, स्टार्ट कोट, एक जोखिम उठाएँ जिसे जनता को अंततः समर्थन देना ही पड़े, यही सफलता का राज है। एंड कोट। एयर ब्रेक के आविष्कारक जॉर्ज वेस्टिंगहाउस ने कहा, स्टार्ट कोट, प्रत्येक पाँच हज़ार अमेरिकी करोड़पति है क्योंकि उनके पास प्रश्नों को जल्दी और सही तरीके से तय करने का साहस और क्षमता थी। एंड कोट। रेलवे के किंग ई एच हैरिमन ने कहा, स्टार्ट कोट, एक अच्छा निर्णय जीवन भर की बचत के हकदार है, लेकिन सुनिश्चित करें कि सेवा प्रदान करने की इच्छा से निर्णय लिया गया हो। एंड कोट। एक प्रख्यात शिक्षक ने इसे शिक्षा की अपनी परिभाषा के रूप में दिया। स्टार्ट कोट, किसी स्थान या पद को लेने के बाद समझदारी से निर्णय लेने की क्षमता ही शिक्षा है। सबसे पहले अनुसरण करने के लिए एक पंक्ति को चिन्हित करें और फिर बिना रुके उसका पालन करें। एंड कोट। अपने समुदाय के या कहीं और के सबसे सफल पुरुषों के पिछले व्यावसायिक तरीकों और रिकॉर्ड की जाँच से पता चलेगा कि उनमें अपने लिए सोचने और अपने लिए निर्णय लेने का साहस था। वे अक्सर एक लक्ष्य की ओर अग्रसर रहने के लिए अपना आगे पीछे ऊपर नीचे देखते थे, जिसकी उन्हें तलाश थी। हालाँकि हमारे आधुनिक उद्योग का एक चरण है, अर्थात उद्योग में मानकीकरण के हमारे तरीके जो निर्णय की शक्ति के विकास के लिए बहुत हानिकारक है। अक्सर एक आदमी अपना पूरा कार्य दिवस केवल एक छोटा सा कार्य करने में लगाता है। ऐसे सैकड़ों या अधिक छोटे कार्य पूरी वस्तु को बनाने के लिए आवश्यक होते हैं। इस प्रकार मैनेज व्यक्ति के पास अपने निर्णय का उपयोग करने या प्रयोग करने का कोई मौका नहीं है। निर्णय लेने का कोई मौका नहीं है। रचनात्मक परिश्रम की खुशियों में हिस्सा लेने का कोई मौका नहीं है। कहानी उस व्यक्ति के बारे में बताई गई है जिससे पूछा गया था कि आप नौकरी पर क्या काम करते हैं। उसका जवाब था, मोटर कार वर्क्स में नट नंबर पांच को जोड़ना। ऐसे आदमी का काम उनके दिमाग के लिए जेल की दीवार है। इस प्रकार ऐसे व्यक्ति की वृद्धि और विकास स्वयं पूरी तरह से इस बात पर निर्भर करता है कि वह दिन के अन्य घंटों में अपने समय के साथ क्या करता है, जब उसका मन बंधन से मुक्त हो जाता है। यदि हम एक ऐसे भविष्य की ओर देखें जब सभी परिश्रमों को इस प्रकार मानकीकृत किया जाएगा तो यह एक बहुत ही चिंताजनक तस्वीर पेश करेगा।
हालाँकि आशा फिर भी है। इस संसार की आध्यात्मिक शक्तियाँ भौतिक से अधिक शक्तिशाली हैं, इसलिए मनुष्य में आध्यात्मिक गुण प्रबल होंगे। इस प्रकार मनुष्य अपनी मशीनों को और विकसित करेगा और उनमें सुधार करेगा, ताकि मशीनें इस मानकीकृत कार्य का अधिकांश भाग कर सकें और मनुष्य इन मशीनों की देखभाल और दिशा में अपने दिमाग का उपयोग करे। परिश्रम में मशीनों का उद्योग अपेक्षाकृत अविकसित है। तो चलिए रुकते हैं और अपना स्थान खोजते हैं। आइए हम तय करें कि हमारे जीवन का बंदरगाह और बंदरगाह तक पहुँचने के लिए हम किस दिशा में जाएँगे। आइए हम जानें कि जिनके बारे में बहुत कुछ कहा जाता है, वे चरित्र को निर्धारण करने वाले आध्यात्मिक गुण भौतिक चीजों की तुलना में सफलता के विकास में कहीं अधिक शक्तिशाली कैसे हैं। आइए हम समझें कि सफलता की नींव एक सार्थक लक्ष्य कैसे है और इस लक्ष्य के लिए निडर होकर आगे बढ़ने का दृढ़ संकल्प लेते हैं। जब प्रलोभन आते हैं या नई समस्याएँ आती है तो सफल व्यक्ति केवल इस आधार पर निर्णय लेता है कि वे वांछित लक्ष्य की ओर ले जाते हैं या नहीं। इसलिए महत्वपूर्ण है कि नंबर एक, लगातार उस बंदरगाह को ध्यान में रखते हुए जिस पर हम वास्तव में पहुँचना चाहते हैं। नंबर दो, हमारे पद को अक्सर यह सुनिश्चित करने के लिए कि हम सही दिशा में यात्रा कर रहे हैं। और नंबर तीन, अपनी पसंद के बंदरगाह तक पहुँचने के लिए एक उद्देश्य के साथ जल्दी निर्णय लेना और अंत में निर्णय लेना। धन्यवाद। Hindi audio book dot com. आपका दिन शुभ हो। सफलता क्या है? अध्याय सात। हम क्या खोज रहे हैं? Hindi audio book dot com. Chicago के आर्मर एंड कंपनी के संस्थापक श्री पी डी आर्मर एक बहुत ही उल्लेखनीय व्यक्ति थे। उनका दिमाग हमेशा से ही एक लक्ष्य पर टिका रहता था, जो था कि दुनिया में सबसे कुशल पैकिंग व्यवसाय विकसित करना। एक बार जब उनसे पूछा गया कि उन्होंने अपनी विशेषज्ञता के लिए सुअरों को क्यों चुना, तो उन्होंने जवाब दिया, कोट स्टार्ट, क्योंकि सुअर इतने तुच्छ है कि सामान्य आदमी का भी उनसे कोई लेना देना नहीं होगा। सबसे अच्छे व्यापारिक अवसर बंदरगाहों में पाए जाते हैं, जिन तक पहुँचना सबसे कठिन होता है। एंड कोट। आर्मर एक महान दार्शनिक थे। वह एक विचारक होने के साथ साथ एक गोताखोर भी थे और उनके साथ काम करने वाले अक्सर उनकी विचित्र और घरेलू बातें दोहराते थे। उनके एक पूर्व निजी सचिव का कहना है कि आर्मर ने एक दिन इन शब्दों के साथ उन पर हमला किया। स्टार्ट कोट, एक आदमी का सिर बोलोगना सासेज की तरह नहीं होना चाहिए, जिसमें छोटी छोटी फुटकर चीजें भरी होती है। उनका दिल और दिमाग बस एक ही विचार से भरा होना चाहिए और वह विचार है कुछ उपयोगी करने का। इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि वह कितना छोटा काम कर रहा है, यह उसे उसके इच्छित लक्ष्य की ओर ले जा रहा है या उससे दूर ले जा रहा है।
सफलता तेल की तरह है, यह पानी से नहीं मिलती। मनुष्य दुनिया की हर चीज़ को परमाणुओं में समेटते हैं, यहाँ तक कि अपने महान भाग्य को भी। सफलता के सिद्धांत ऐसे हैं कि मूर्ख और आलसी व्यक्ति उन्हें नहीं सीख सकता, और न ही सामान्य आदमी जो कभी कभार रुक कर सोचता है कि उसे क्या करना है, वह भी असल में यह नहीं जान पाता कि उसे क्या करना चाहिए। एंड कोट। जब हम रुकते हैं और विचार करते हैं तो सबसे पहला सवाल हमें खुद से पूछना चाहिए, हम किस बंदरगाह की ओर जा रहे हैं? यह पैसा है या ज़मीन, शारीरिक ताकत है या परिवार, यह लोकप्रियता है या सहजता, पद है या शक्ति, या यह कोई और इच्छा है। जब स्टैटिशियन पूरे क्षेत्र का सर्वे करता है तो उसे विचार आता है कि इनमें से कोई भी वस्तु वास्तविक बंदरगाह नहीं है जिस तक अधिकांश लोग पहुँचना चाहते हैं। यह सच है कि ज़्यादातर लोग धन, भूमि, आकर्षण, सुगमता आदि की दिशा में आगे बढ़ते हुए प्रतीत होते हैं, लेकिन ये चीज़ें उनका लक्ष्य नहीं है। यदि ये उनका लक्ष्य है तो वे केवल इंद्रधनुष का पीछा कर रहे हैं, या जैसा कि आर्मर ने कहा है, तेल और पानी को मिलाने की कोशिश की जा रही है। लोग लगातार अधिक धन, अधिक भूमि, अधिक लोकप्रियता और अधिक सुगमता के लिए प्रयास कर रहे हैं। उनके पास जो भी चीज़ें हैं, इससे केवल कुछ ही वास्तव में संतुष्ट हैं। केवल कुछ ही इस सब की उथल पुथल को देखते हैं और महसूस करते हैं कि ये चीज़ें केवल जहाज़ को तो उछाल रही है, लेकिन वे बंदरगाह नहीं है। यहाँ दो विचार निश्चित रूप से सत्य प्रतीत होते हैं। पहला है, अधिकांश लोग भौतिक वस्तुओं की खोज केवल इसलिए कर रहे हैं क्योंकि दूसरे भी उन्हें खोज रहे हैं और इसलिए आँख बंद करके भीड़ का पीछा कर रहे हैं। उनके मन में कोई लक्ष्य या बंदरगाह नहीं है जिस ओर वे नौकायान कर रहे हैं। और दूसरा, कुछ लोग इन चीज़ों की तलाश कर रहे हैं, पैसा, ज़मीन, लोकप्रियता या सहजता, अपने लिए नहीं बल्कि इसलिए कि उनका मानना है कि ये चीज़ें उन्हें वह कुछ देगी जो वे वास्तव में चाहते हैं। किसी को भी यह सोचकर मूर्ख नहीं बनने देना चाहिए कि ये सत्य केवल अमीरों और धनवानों पर ही लागू होते हैं। अधिकांश वेतनभोगी कर्मचारी पैसे के लिए उतने ही लालची होते हैं जितने की कोई नियोक्ता। जो लोग योग्यता या प्रतिभा से ध्यान आकर्षित नहीं कर सकते, वे बड़े हीरे की अंगूठियाँ पहनते हैं, जबकि उसी प्रकार की महिलाएँ गोल टोपी पहनती हैं। एक ही मकसद गरीब और अमीर दोनों को सक्रिय करता है। ये उद्देश्य राजनेताओं, लेखकों और अक्सर वैज्ञानिकों के कार्यों को निर्धारित करते हैं। काम के सभी क्षेत्रों में पुरुष और महिलाएँ पैसा और लोकप्रियता मांग रहे हैं, जहाँ ये चीज़ें एक माध्यम से प्राप्त नहीं की जा सकती, वे दूसरे साधनों की तलाश करते हैं। हम अपनी पत्नियों को टोपी और गाउन पर इतना खर्च करने के लिए दोषी ठहराते हैं, लेकिन संभवतः उनका ध्यान आकर्षित करने का तरीका हमारे तरीके से अधिक कुशल है।
यानी वे विज्ञापन के माध्यम से हम व्यक्तियों की तुलना में कम लागत पर ध्यान करती है। निश्चित ही सहजता की इच्छा सार्वभौमिक है, यद्यपि यह इच्छा लोगों के विभिन्न समूहों के साथ अलग अलग तरीकों से प्रकट होती है। जब कोई नहीं देख रहा हो, दिहाड़ी मजदूर अपने फावड़े पर सहजता से आराम करता है या एक दिन चोरी करके बीमार होने का नाटक करते हुए मछली पकड़ने के लिए जाता है। उनके नियोक्ता को एक आलीशान घर, एक लिमोजिन और सर्दियों में कैलिफ़ोर्निया या फ्लोरिडा जाने से आराम मिलता है। स्टैटिकली रूप से देखा जाए तो नियोक्ता की बर्बादी उनके वेतन कर्मी की बर्बादी से कहीं अधिक है। बेशक दोनों आराम की इस इच्छा को आराम की आवश्यकता कहकर छुपाते हैं। हाँ, जब हम रुकते हैं और अपना स्टेटस देखते हैं तो हम सभी को यह स्वीकार करना चाहिए कि हम पैसे, लोकप्रियता, आराम आदि की तलाश कर रहे हैं, मुख्यतः क्योंकि दूसरे उन्हें ढूंढ रहे हैं या फिर हम इसलिए इन चीज़ों की तलाश कर रहे हैं क्योंकि हमें विश्वास है कि वे हमें वह कुछ और देंगे जो हम अवचेतन रूप से चाहते हैं, लेकिन जिसके लिए हम अंधेरे में टटोल रहे हैं। हर आदमी या औरत जिसने पैसा, ध्यान और अन्य भौतिक चीज़ें हासिल की है, केवल यह अच्छी तरह से जानता है कि वे केवल खाली खोल हैं। जैसे जहाज़ का उपयोग केवल बंदरगाह तक पहुँचने के लिए होता है, इसलिए ये भौतिक चीज़ें तभी काम आती हैं जब वे हमें वह कुछ और दें जिनका असल में सफल लोग वास्तव में आनंद लेते हैं। मैं एक बार एक निश्चित उद्योग के लिए एक अच्छे स्थान की तलाश में फ्लोरिडा के अस्थिर हिस्सों में यात्रा कर रहा था, जहाँ आवश्यक वस्तुएँ, एक रेलमार्ग जंक्शन, अच्छी ऊँची भूमि और कुछ ईमानदार लोग थे। इसलिए मैंने सेंट्रल फ्लोरिडा के हर रेल रोड जंक्शन का दौरा किया। यह जल्द ही स्पष्ट हो गया कि स्टेशन का रेलवे नाम कुछ भी है। एक दलदल में पाया गया सुखद दृश्य, एक रेत बैंक यानी ग्रीनफील्ड, ऑरेंज लैंड एक ऐसे ज़िले में था जहाँ लगातार पाला पड़ रहा था। कई रेल जंक्शनों का दौरा किया गया, जिसमें मीलों तक बिना किसी जीवित आत्मा के समय सारणी पर नाम के जैसा केवल एक चिन्ह था। जीवन के साथ भी ऐसा ही है। किसी व्यक्ति को उनके द्वारा पहने जाने वाले कपड़ों से नहीं आंका जा सकता, क्योंकि किसी के पास धन प्रतीत होता है। यह कोई प्रमाण नहीं है कि वह धनी है, और क्योंकि वह धनी है, कोई कारण नहीं है कि वह खुश है। एक पुरानी लेकिन बहुत ही सच्ची कहावत है, हर चमकती चीज़ सोना नहीं होती। और एक कहावत है, आजमाई हुई और सच्ची चीज़ें हैं, दिखावे धोखेबाज होते हैं। हलवा कैसा बना है, चखने से ही पता लगाया जा सकता है। युगों के उन्हीं मूल अनुभवों पर आधारित है। पैसा ज़रूरी है, इस बात से इनकार करना गलत होगा, लेकिन पैसा सिर्फ़ एक जहाज़ है जो एक बंदरगाह से दूसरे बंदरगाह तक ले जाने में मदद करता है।
इसके अलावा आंकड़े सबसे स्पष्ट रूप से सिखाते हैं कि पैसा ही एकमात्र जहाज़ नहीं है जो किसी के लिए एक वांछित बंदरगाह या खुशी लाएगा। बड़ा खतरा यह है कि इतने लोग जहाज़ में इतने उलझ गए हैं कि वे खुद को इससे मुक्त नहीं कर पाए। वे केवल सेवा प्रदान करने के साधन के रूप में इसका उपयोग करने के उद्देश्य से व्यापार या पेशे के जहाज़ पर चढ़ते हैं, यह जानते हुए कि वास्तविक आनंद केवल सेवा के माध्यम से आता है। हालाँकि वे ऋण, अनुबंधों, पेशे और इस तरह की और चीज़ों में इतने उलझे हुए हैं कि वे उस बंदरगाह तक कभी नहीं पहुँचते जिसके लिए उन्होंने शुरू किया था, या जब वे अंततः बंदरगाह तक पहुँच जाते हैं तो वे उतर नहीं सकते। अनुभव स्पष्ट रूप से दिखाता है कि सीमित मात्रा में धन, भूमि, लोकप्रियता, शक्ति आदि बड़ी राशि की तुलना में अधिक निश्चित रूप से खुशी और संतोष लाता है। एक निश्चित बिंदु तक ये भौतिक चीज़ें आवश्यक और मूल्यवान है। जिस हद तक संपत्ति परवाह और चिंता को समाप्त या कम कर देती है, यह एक आशीर्वाद और शायद एक आवश्यकता बन जाती है। आज और आगे किसी के लिए यह ढोंग करना मूर्खता है कि उनके पास कोई भौतिक वस्तु नहीं होनी चाहिए। धन, भूमि, लोकप्रियता, आराम आदि भोजन के समान ही है। भोजन की एक निश्चित मात्रा आवश्यक है। एक से अधिक वास्तव में ज़रूरत से ज़्यादा खाने से व्यक्ति अस्थायी आनंद प्राप्त कर सकता है। हालाँकि जब कोई एक निश्चित मात्रा से अधिक खाता है तो उसके बाद के प्रभाव खाने से प्राप्त सभी सुखों को रोकते हैं। इसलिए एक समझदार आदमी स्वेच्छा से खाना बंद कर देता है। जब वह एक निश्चित बिंदु पर पहुँच जाता है, फिर वह उसे बचे हुए भोजन को दे देता है या नहीं तो उसका निपटान करता है, जिसकी उसे आवश्यकता नहीं है। किसी दिन हम अपने होश में आएँगे और अपने पैसे, ज़मीन और अन्य चीज़ों के साथ वैसा ही व्यवहार करेंगे जैसा हम अपने भोजन के साथ करते हैं। इसके अलावा यह एक प्रस्थान नहीं होगा, बल्कि उस प्रगति की निरंतरता होगी जो सभ्यता हमेशा से चलती आ रही है। इतिहास से पता चलता है कि पुराने रोम के दिनों में महान भोजों में शामिल होने वाले मेहमान खाते पीते ही रहते थे। फिर वे बाहर जाते और एक उबकाई लेते, उसके बाद वे मेज पर लौट आते, फिर और भी अधिक खाते। शराब का उपयोग और कई अन्य उत्तेजनाएँ समान चरणों से ही गुजरी हैं। जब थोड़ा राशि हमारे लिए सामान्य होती है तो हम जानते हैं कि इससे थोड़ा अधिक हमारे लिए अच्छा नहीं है और वांछित परम आनंद नहीं मिलता है।
आंकड़े स्पष्ट रूप से संकेत करते हैं कि लोग धीरे धीरे धन, भूमि, लोकप्रियता और सहजता के संबंध में एक ही निष्कर्ष पर आ रहे हैं। एक पुरानी कहावत है, पेड़ में जितना ऊँचा पक्षी अपना घोंसला बनाता है, गिद्धों के लिए अंडे चुराना उतना ही आसान होता है। वहीं दूसरी ओर ज़मीन पर या उसके आसपास रहने वाली चिड़िया को भी परेशानी होती है। पक्षी जो सहज रूप से मध्यम ऊंचाई का चयन करता है, छेड़छाड़ से मुक्त होता है। व्यवसायियों को लग रहा है कि पक्षियों पर भी वही सिद्धांत लागू होते हैं। यह हर समुदाय में दिखाया गया है। एक आदमी खुश है क्योंकि वह अपने दोस्तों और पड़ोसियों के साथ काम कर रहा है। जब तक वे सभी समान रूप से संपन्न है, वे वास्तविक मित्र और वास्तविक पड़ोसी है। हालाँकि जब कोई या तो सौभाग्य या अतिरिक्त प्रयास के माध्यम से दूसरों की तुलना में अधिक धन, भूमि या लोकप्रियता प्राप्त करता है तो वह धीरे धीरे अपने दोस्तों को खो देता है। उनके पहले से कहीं अधिक परिचित हो सकते हैं और भी बहुत से लोग उन्हें जानते हैं और उन्हें नमन करते हैं, लेकिन उनके असली दोस्त कम हैं। इसका मतलब है कि एक निश्चित मात्रा में समृद्धि और लोकप्रियता वास्तविक दोस्त बनाने और रखने में उपयोगी है, लेकिन एक निश्चित बिंदु तक पहुँचने के बाद किसी भी चीज़ की अति नुकसान और अड़चन है। भले ही कोई बड़ी मात्रा में धन दे दे, फिर भी वह उन उपहारों को एक अड़चन पाता है। बहुत से लोग उस व्यक्ति से ईर्ष्या करते हैं जो जितना दे रहा है उससे अधिक दे सकता है, और यह केवल तार्किक है कि उन्हें ऐसा करना चाहिए। शायद यही कारण था कि सभी अवतारों ने इतनी गंभीरता से गुप्त दान से मदद देने का आग्रह किया। इस प्रकार उन लोगों की ईर्ष्या को बढ़ाए बिना दूसरे साथी की मदद की जो देना चाहते हैं, लेकिन ऐसा करने का जोखिम नहीं उठा सकते। यही भावना तब स्पष्ट होती है जब एक नियोक्ता अधिक वेतन देता है या अपने पड़ोसी की तुलना में अधिक बोनस देता है जो भुगतान कर सकता है या दे सकता है। सबसे बड़ी संतुष्टि एक उदार बाज़ार मजदूरी का भुगतान करने और फिर रुकने से होती है। यह उतना ही दुखद हो सकता है जितना कि एक पड़ोसी जितना खर्च करता है, उससे अधिक भुगतान करता है। यह इस बात का एक और उदाहरण है कि हमें क्यों रुकना चाहिए और अपने स्टेटस को संभालना चाहिए। मुझे याद है कि एक बार मैं मैसाचुसेट बे में एक निश्चित द्वीप के लिए नौकायान कर रहा था। जब एक घना कोहरा आया, नौका के कप्तान ने कहा, कोई बात नहीं, मुझे पता है कि हमें किस दिशा में जाना है। इसलिए अपने कंपास से उसने नाव को सही ढंग से चलाया और पूरे समय द्वीप की तलाश में रहा। कुछ देर नौकायान के बाद हम बेसब्र हो गए। हमने कप्तान के साथ बहस की, लेकिन उन्होंने ज़ोर देकर कहा कि हम सही दिशा में जा रहे हैं और जब हम द्वीप पर आएँगे तो उन्हें पता चल जाएगा। समय बीत गया, लेकिन कोई द्वीप नहीं आया।
अचानक हम ऐसी जगह पहुँच गए जहाँ से आगे नहीं बढ़ा जा सकता था। बाद में जब कोहरा छंट गया तो हमने पाया कि हम कुछ घंटे पहले द्वीप से गुजरे थे और खाड़ी के दूसरी तरफ़ कई मील आगे पहुँच गए थे। हम हर समय सही दिशा में जा रहे थे, लेकिन हवा और ज्वार ने नाव को किनारे पर कर दिया और कप्तान को यह नहीं पता था कि कितनी दूर जाना है या कब रुकना है। आज कई पुरुष और महिलाएँ ऐसे ही अनुभव से गुजर रहे हैं। वे धन और भूमि जमा करने, प्रभाव और लोकप्रियता हासिल करने के लिए सही दिशा में शुरू करते हैं। हालाँकि सिर्फ़ सही दिशा में यात्रा करने से वे वांछित लक्ष्य तक नहीं पहुँच पाते। हमें पता होना चाहिए कि कब रुकना है, नहीं तो हम उस लक्ष्य को पार कर लेंगे जिसे हम खोज रहे हैं। इसके अलावा यह सभी वर्गों और लोगों के समूह पर लागू होता है। एक आदमी शायद औसत से कम आकर्षक घर होने के कारण अक्षम है, परंतु जैसे ही वह अपने पड़ोसियों के घर से अधिक दिखावटी लगता है, वह उसी वस्तु को खत्म कर देता है जिसके लिए उसने शुरुआत की है। वह व्यक्ति जिसके पास किसी समुदाय में सबसे बड़ा और सबसे आकर्षक घर होता है, वह कभी लोकप्रिय नहीं होता। कृपया ध्यान दें, यह स्वयं स्थान के आकार या मूल्य पर निर्भर नहीं करता है, बल्कि समुदाय में औसत स्थान से इसके संबंध पर निर्भर करता है। कुछ धनी समुदाय में पचास हज़ार डॉलर का घर बनाने पर ध्यान नहीं दिया जाएगा, जबकि एक छोटी सी जगह में पचास हज़ार डॉलर का घर बनाने से कई अन्य लोगों की प्रसिद्धि या लोकप्रियता खो जाएगी। अवलोकन से पता चलता है कि यह ऑटोमोबाइल, कपड़े और गहनों पर भी लागू होता है। एक महिला औसत दर्जे के कपड़े पहनकर दोस्ती बनाती है, लेकिन जब वह एक बेहतर कार चलाती है और अमीरों वाला कोट पहनती है या अपने पड़ोसियों की तुलना में अधिक गहने पहनती है, तो वह दोस्तों के बजाय दुश्मन अधिक बनाती है। जहाँ तक इस स्थिति की नैतिकता का प्रश्न है, मैं न्याय करने में सक्षम महसूस नहीं करता। प्रश्न पूछा गया है, सफलता क्या है? और मैं निष्पक्ष रूप से समस्या का विश्लेषण करने का प्रयास कर रहा हूँ। इस तरह के विश्लेषण में मानव स्वभाव को वैसा ही करना चाहिए जैसा वह है। इसलिए ये दो निष्कर्ष स्वतः स्पष्ट हैं। नंबर एक, हम अपने लिए ज़मीन, पैसा, ध्यान, लोकप्रियता और सहजता की तलाश नहीं कर रहे हैं, बल्कि इसलिए कि हम मानते हैं कि वे हम वह कुछ लाकर देंगे जिसे हम सभी होशपूर्वक या अनजाने में खोज रहे हैं। नंबर दो, उस कुछ के लिए एक निश्चित मात्रा में भूमि, धन, लोकप्रियता और सहजता की आवश्यकता होती है, लेकिन केवल अपेक्षाकृत सीमित मात्रा में। इस मात्रा तक पहुँचने के बाद कोई भी अधिकता एक अड़चन और हानि के सिवा कुछ नहीं है। तब हम अपने लक्ष्य को आगे रखकर या दूसरों को आगे रखकर ही सुरक्षित करते हैं।
जीवन एक रेडियो सेट में ट्यूनिंग या तिजोरी खोलने जैसा है। डायल को एक निश्चित बिंदु पर ले जाया जाना चाहिए, लेकिन जब हम उसे उस बिंदु से आगे ले जाते हैं तो हम उन परिणामों को भी खो देते हैं जो हमारे पास पहले से थे। एक दिन फ्लोरिडा के माउंटेन लेक में मेरी मुलाकात क्वेकर ओट्स कंपनी के जेम्स एच डगलस से हुई। उन्होंने कहा, मैंने अभी एक सबसे दिलचस्प नज़ारा देखा है। सड़क के किनारे उधर एक बड़ा सांप मरा हुआ है। उसके मुँह में आधा मरा हुआ खरगोश है। उसने स्पष्ट रूप से खरगोश को निगलने का प्रयास किया, लेकिन खरगोश उसके लिए बहुत ज़्यादा बड़ा था। वह वास्तव में मौत के मुँह में चला गया और वहाँ वह सड़क के किनारे मृत पड़ा हुआ है, जिसके मुँह में आधा खरगोश अंदर है और आधा बाहर लटका हुआ है। उसी समय हम दोनों के मन में एक विचार आया। हम दोनों ने सोचा कि बहुत कुछ करने की कोशिश में कितने लोग हार गए हैं। सफलता के मूल सिद्धांतों में से एक यह जानना है कि कब रुकना है, कब पैसा कमाना बंद करना है, कब भूमि अधिग्रहण करना बंद करना है, कब सत्ता विकसित करना बंद करना है और कब प्रसिद्धि अर्जित करना बंद करना है। यह पुस्तक मुख्य रूप से उन युवा लोगों के लिए है जो सफल होने के लिए उत्सुक हैं, लेकिन अभी तक सफल नहीं हुए हैं। हालाँकि जो लोग पहले से ही सफल हो चुके हैं, उनके लिए समय पर चेतावनी देना गलत नहीं होगा। सड़क के किनारे मरा हुआ सांप, यह देखने वालों के लिए एक चेतावनी था। यही कहानी इस Audiobook को सुनने वाले अन्य लोगों के लिए भी एक चेतावनी हो सकती है। धन, भूमि, शक्ति, प्रसिद्धि सभी को एक सीमित सीमा तक साधन के रूप में सफलता के लिए विकास में उपयोग किया जा सकता है। हालाँकि इनमें से कोई भी चीज़ अपने आप में सफलता नहीं है। वे सभी केवल उपकरण है और इसके अलावा उनमें से किसी एक की अधिकता का परिणाम सफलता को विकसित करने के बजाय उसकी जाँच करना है। इस Audiobook को सुनने वाले प्रत्येक व्यवसायी को उस सांप और खरगोश को याद रखना होगा जो डगलस को माउंटेन लेक फ्लोरिडा में मिला था। धन्यवाद। Hindi Audio Book dot com. आपका दिन शुभ हो। सफलता क्या है? अध्याय आठ, वांछित स्थान, Hindi Audio Book dot com. यह कुछ क्या है जिसे हम सभी चाहते हैं और पाने के लिए इतनी मेहनत कर रहे हैं? उत्तर जैसा कि पहले ही कहा जा चुका है, सच्ची खुशी है। यही असली लक्ष्य है। हर कोई जो खुद को खुश नहीं मानता, वह सफल पुरुष या महिला से ईर्ष्या करता है।
ऐसे मामले हो सकते हैं जहाँ माता पिता ने स्वयं संघर्ष छोड़ दिया हो, लेकिन वे कभी भी, लेकिन वे अभी भी दूसरों से ईर्ष्या करते हैं और वे सभी अपने बच्चों के लिए आशा रखते हैं। सभी चाहते हैं कि उनके बच्चे सफल हों और खुश रहें। सफलता का अर्थ अलग अलग लोगों और लोगों के विभिन्न समूहों के लिए अलग अलग चीज़ें हैं। वह दिहाड़ी मजदूर जो दूसरों द्वारा नियोजित किया जाता है, उस दिन की आशा करता है जब वह मालिक बन सकता है और उसके लिए एक आदमी काम करे। मातृ प्रवृत्ति वाली महिला स्वस्थ और अच्छे बच्चों के परिवार को सफलता के अपने विचार के रूप में देखती है। यहाँ फिर से मानव स्वभाव हम सब में समान है। यह सब विभिन्न रूपों में तेज होता है, क्योंकि इसमें विभिन्न रसायनों को लागू किया जाता है। जिस प्रकार कोयले की राल को सौ रंगों में से किसी एक रंग में बदला जा सकता है, उसी प्रकार मानव स्वभाव स्वयं को सौ अलग अलग तरीकों से अभिव्यक्त कर सकता है, चाहे वह अमीर हो या गरीब, पुरुष हो या महिला, गोरे हो या काले, यह सब एक ही मानव स्वभाव है। सभी अपने अपने सफलता के स्थान की तलाश कर रहे हैं। अखबार बेचने वाले लोग बड़े पैमाने पर यात्रा करते हैं और इलाकों और परिस्थितियों का अध्ययन करने के लिए बड़ी रकम खर्च करते हैं। इस तरह की यात्रा और अध्ययन के परिणाम निर्णायक रूप से इसी राय की ओर ले जाते हैं, जो प्रत्येक का मानना है कि सफलता क्या है। न्यायाधीश, जूरी और अपराधी भी वही खोज रहे हैं। बेशक वे सफलता की अपनी परिभाषा और इसे हासिल करने के अपने साधनों में भिन्न है। हालाँकि हर कोई उस लक्ष्य के लिए प्रयास कर रहा है। यह हर व्यवसाय में खरीदार और विक्रेता का सच है। यह सच है कि हर चुनाव में उम्मीदवार और मतदाता होते हैं। यह हर शहर में बूस्टर और नाकर्स का सच है। मानव स्वभाव हम सभी में समान है। सभी सफलता के लिए प्रयास करते हैं। हालाँकि हम में से बहुत से लोग इसे सफलता कहते हैं और इसे प्राप्त करने का सबसे अच्छा साधन क्या है, इसके हमारी समझ में भिन्नता है। आप पूछ सकते हैं कि यदि सफलता हमारा सामान्य लक्ष्य है तो हमारे पब्लिक स्कूल इसे प्राप्त करने का सबसे अच्छा तरीका क्यों नहीं सिखाते? इसका उत्तर यह है कि वास्तविक सफलता सबसे अधिक मकसद से जुड़ी होती है और मकसद धर्म द्वारा निर्धारित किया जाता है। एक व्यक्ति सही प्रेरणाओं, उद्देश्यों और महत्वाकांक्षाओं के बिना वास्तव में सफल नहीं हो सकता है, जो गुण केवल धर्म के उत्पाद हैं। धर्म का अर्थ धर्मशास्त्र या पंथ नहीं है, बल्कि एक ईश्वरीय सत्ता में एक मार्गदर्शन के रूप में, एक शक्ति के रूप में प्रार्थना में और एक लक्ष्य के रूप में सेवा में विश्वास है।
एक चोर के लिए सफलता का अर्थ है बिना पता लगाए बड़ा हाथ मारना। वह बड़ा हाथ मारने में सफल हो सकता है और उसका पता नहीं लगाया जा सकता, लेकिन वह वास्तव में सफल नहीं है, क्योंकि उसे गलत मकसद से निर्देशित किया गया था। एक निश्चित व्यवसायी के लिए सफलता का अर्थ यह हो सकता है कि जितना संभव हो उतना पैसा कमाना, चाहे वह इस प्रक्रिया में किसी को भी घायल कर दे, वह लाखों जमा करने में सफल हो सकता है, लेकिन वह वास्तव में सफल नहीं है, क्योंकि उसे गलत मकसद से निर्देशित किया गया है। जिस व्यक्ति ने बहुत कम पैसा कमाया है, लेकिन सेवा के उद्देश्य से अपना व्यवसाय संचालित किया है, वह वास्तव में अधिक सफल व्यक्ति है। एक राजनेता के लिए सफलता का मतलब एक उच्च पद प्राप्त करना हो सकता है, जहाँ वह लोकप्रियता प्राप्त कर सकता है और अपने कार्यकाल का उपयोग खुद को और अपने राजनीतिक मित्रों को आगे बढ़ाने के लिए कर सकता है। वह वांछित पद प्राप्त करने में सफल हो सकता है, लेकिन वह वास्तव में सफल नहीं होता है, क्योंकि वह सेवा की भावना के बजाय स्वार्थ के उद्देश्य से निर्देशित होता है। एक ग्रामीण शहर में एक विनम्र लोक सेवक जो ईमानदारी से लोगों की सेवा कर रहा है, वह कहीं अधिक सफल है, क्योंकि वह सेवा की भावना से प्रेरित है। इस Audiobook को सुनने वाले युवाओं को यह नहीं सोचना चाहिए कि यह केवल उनके लिए लिखा गया है जिन्होंने धन, शक्ति या प्रतिष्ठा अर्जित की है। इसके विपरीत यह मुख्य रूप से उन लोगों के लिए लिखी गई है जो अभी तक जीवन में उस स्थान तक नहीं पहुँचे हैं जहाँ उन्हें होना चाहिए। वे युवक जो अपनी महत्वाकांक्षी पत्नियों के साथ मिलकर अपनी पहचान बनाने की कोशिश कर रहे हैं, वही है जिनके लिए यह बुक लिखी गई है। वे वही हैं जिन्हें सच्ची सफलता को नियंत्रित करने वाले तथ्यों को समझने की आवश्यकता है। इतने सारे युवा एक समुद्री कप्तान की तरह हैं जो बिना किसी नौकायान, कागज या चार्ट के शुरुआत कर रहे हैं। कप्तान के पास एक अच्छी तरह से निर्मित और तेज जहाज हो सकता है, उसके पास एक अच्छी तरह से प्रशिक्षित दल हो सकता है और वह स्वयं एक कुशल नाविक हो सकता है। लेकिन अगर वह नहीं जानता कि वह किस बंदरगाह के लिए नियत है, तो उसके तेज जहाज, बढ़िया चालक दल और व्यक्तिगत कौशल का कोई फायदा नहीं हुआ। फिर भी कई युवाओं के साथ यही स्थिति है जो आज स्कूल या कॉलेज से स्नातक हैं। उन्हें जीवन की बहुत सी आवश्यक बातें नहीं सिखाई गई हैं। वे महत्वाकांक्षी हैं, लेकिन वे नहीं जानते कि वे किस बंदरगाह की तलाश कर रहे हैं। वे देखते हैं कि लगभग हर कोई पैसा पाने के लिए प्रयास कर रहा है और वे वास्तविक रूप से भीड़ का अनुसरण करते हैं, यह मानते हुए कि पैसा और सफलता समानार्थी हैं। यह नहीं जानते कि अधिकांश अमीर लोगों ने कभी भी अमीर बनने की कोशिश नहीं की।
अधिकांश धनी लोगों ने बस कुछ समय के लिए कुछ हासिल किया और धन उनके पास आया। उन्होंने एक विचार विकसित किया, उन्होंने एक आवश्यक सेवा की, उन्होंने कुछ ऐसा बनाया या डिस्ट्रीब्यूट किया जिसकी लोगों ने सराहना की और उनका व्यवसाय छलांग और सीमा से ऊपर बढ़ गया। इनमें से कुछ लोगों के साथ आज की समस्या यह नहीं है कि उनमें सही भावना की कमी है, बल्कि यह है कि वे अपने व्यवसाय में इतने व्यस्त हो जाते हैं कि वे अपनी क्षमता से बड़ी मशीनों का निर्माण करते हैं। हालाँकि जब व्यवसाय की इतनी मांग हो जाती है कि वह आदमी को चलाए तो वह आनंद के बजाय बोझ बन जाता है। बहुत सारे व्यवसायी, बड़े और छोटे दोनों, आज भी इस स्थिति में है। दुनिया उन्हें सक्सेसफुल कहती है, लेकिन वे कामयाब नहीं होते। एक संपूर्ण व्यावसायिक जीवन में हम जो कुछ भी करते हैं, उसका 60 प्रतिशत वृत्ति, विरासत और पर्यावरण का परिणाम है और 30 प्रतिशत धर्म का परिणाम है। शेष 10 प्रतिशत आदतों के निर्माण के लिए दिया जाता है और इसे तर्क या बुद्धि कहा जाता है। प्रारंभिक भाग। मान लीजिए कि 20 से 35 वर्ष की आयु तक जिसे किसी करियर में प्रवेश करना है और आमतौर पर धर्म की मात्रा को निर्धारित करता है। मनुष्य का धर्म वास्तव में उसकी आदतों को निर्धारित करता है। व्यापार करने और जीने की उसकी आदतें वास्तव में यह निर्धारित करती है कि उसे वास्तव में सफल होना है या नहीं। ये आदतें युवावस्था में बनती है, मुख्यतः 35 वर्ष की आयु से पहले। उद्देश्य और इच्छाएँ हमारी आदतों को दिशा देती है, इसलिए सही इरादों और इच्छाओं से पूरी तरह से प्रेरित होने का बहुत महत्व है कि हम सही दिशा में आगे बढ़ें। उद्देश्य और इच्छाएँ प्रत्यक्ष आदतों से भी अधिक दिशा दिखाती है। वे उस स्टेटस का निर्धारण करते हैं जो हमारी सफलता का लक्ष्य होना चाहिए। सावधानी पूर्वक तैयार किए गए नौकायान कागजात के बिना कभी भी नौकायान न करें। अभी रुकें और अपने जीवन का नक्शा तैयार करें। उस बंदरगाह का निर्धारण करें जिस पर आप पहुँचने के लिए वास्तव में इच्छुक हैं और फिर उस तक पहुँचने का सबसे अच्छा तरीका चार्ट तैयार करें। अपने आप का विश्लेषण करें और ईमानदारी से उस दिशा को स्वीकार करें जिस दिशा में आप अभी जा रहे हैं। बेशक आप सफल होना चाहते हैं और आपके मित्र आपको सफल होने में मदद करना चाहते हैं, फिर भी आप वास्तविक सफलता चाहते हैं, नकली सफलता नहीं। इसलिए यह वास्तविक सफलता क्या है, इसकी स्पष्ट समझ प्राप्त करने के लिए अध्ययन करें और Audiobook सुनें। यह किसी संडे स्कूल की तरह एक संदर्भ नहीं है, बल्कि वास्तविक संतोषजनक सफलता के लिए है। जिस तरह से सक्रिय, फुर्तीले वे लोग वास्तव में चाहते हैं कि वे सोचना बंद कर दें, इस तरह की सफलता खुशी है। यदि आप वास्तव में सफल जीवन का आनंद लेना चाहते हैं तो आपको वास्तव में सुखी जीवन जीना चाहिए।
धन, शक्ति या लोकप्रियता सच्ची सफलता के संकेत नहीं है, क्योंकि वे स्वयं खुशी का कारण नहीं बनते हैं। लेकिन सच्ची सफलता जैसी कोई चीज़ होती है और यही खुशी का पर्याय है। यह मान लिया है तो आइए हम अपने जीवन को चार्ट करें ताकि हम जो भी करें, नंबर एक एक आवश्यक सेवा करें और दुनिया को रहने के लिए एक बेहतर जगह बनाएँ। नंबर दो, अपने आप को और दूसरों को भी जहाँ तक हम कर सकते हैं, स्वस्थ और शारीरिक रूप से मज़बूत बनाएँ। नंबर तीन, अपने आप को और दूसरों को जितना हो सके चिंता, परवाह और मानसिक तनाव से मुक्त करें। ये तीन नियम हमारे चार्ट और नौकायान की सूची में होने चाहिए। स्कूल, व्यवसाय, पत्नी या घर का चयन करते समय हमें इन निश्चित लक्ष्यों को ध्यान में रखना चाहिए। हमें अपना निवेश करना चाहिए, अपने कर्मचारियों को काम पर रखना चाहिए और इन तीन नियमों को ध्यान में रखते हुए अपने सहयोगियों को चुनें। लगातार ध्यान रखें कि हम सच्ची सफलता और खुशी के बंदरगाह के लिए नौकायान कर रहे हैं। आइए हम प्रलोभनों में अपने मार्ग से न भटकें। अन्य बंदरगाह अस्थायी रूप से अधिक आकर्षक लग सकते हैं और अन्य जहाजों का नेतृत्व किया जा सकता है जो सुखद दिशाओं में प्रतीत होता है। लेकिन आइए हम अपने बंदरगाह को स्पष्ट रूप से रखें और लगातार ध्यान में रखें। यह व्यावसायिक आदतों को बनाने का तरीका है जो वास्तव में मूल्यवान है। आदतें जो वास्तविक लाभांश घोषित करती है, ये आदतें ही है जो हमें सही मायने में सफल पुरुष या महिला बनाती है। रोज़गार प्रबंधकों की एक बड़ी बैठक में एक बार यह सवाल उठाया गया था कि पदों के लिए आवेदन करने वाले पुरुषों और महिलाओं में सबसे स्पष्ट दोष क्या है। सर्वसम्मत निष्कर्ष उनके जीवन में एक निश्चित उद्देश्य या निश्चित लक्ष्य की कमी थी। यह सभी उम्र और सभी वर्गों के लिए सच कहा गया था। इस समूह और उनके सहायकों द्वारा जांचे गए अधिकांश व्यक्तियों के साथ यह एक उत्कृष्ट कठिनाई थी। जब कोई मानता है कि इन लोगों के पास अमेरिका की सबसे बड़ी औद्योगिक व्यवसायों के लिए रोज़गार का भार था तो इस निष्कर्ष का महत्व प्रभावशाली होता है। इनमें से एक व्यक्ति ने कहा, स्टार्ट कोट, सफलता के लिए सबसे बड़ी बाधा जिसके साथ अधिकांश आवेदक संघर्ष करते हैं, वह है उनके जीवन में किसी निश्चित लक्ष्य की कमी। एक सार्थक लक्ष्य पर प्रयास करने और अपने लक्ष्य को बनाए रखने से चरित्र और व्यवसाय दोनों में सफलता मिलती है, क्योंकि यह विशेषज्ञों का युग है। एंड कोट। धन्यवाद। Hindi audio book dot com. आपका दिन शुभ हो।
सफलता क्या है? अध्याय नौ, निवेश और सफलता, Hindi audio book dot com. Chicago के एक महान बैंकर से एक बार पूछा गया था कि क्या उनके पास अपनी संस्था के संचालन के लिए कोई नियम है? यह ज्ञात था कि उनके नुकसान बहुत कम थे। वह कभी भी प्रमुख व्यवसायों की बड़ी विफलताओं में शामिल नहीं थे और उनके जमाकर्ताओं की संख्या में लगातार तेज़ी और सीमा में वृद्धि हुई। उन्होंने सेंट्रल वेस्ट के बड़े वाणिज्यिक बैंक का निर्माण किया और एक नींव रखी, जिसके लिए शिकागो के व्यवसायिक हित काफ़ी हद तक उनके अभूतपूर्व विकास का श्रेय देते हैं। महान बैंकर ने यह कहते हुए उत्तर दिया कि उन्होंने कभी भी अपने बारे में नहीं सोचा और शायद ही कभी पैसा उधार देते समय बैंक के बारे में सोचा, बल्कि उन लोगों की सफलता और खुशी के बारे में ही सोचा जिन्हें उन्होंने उधार दिया था। उन्होंने कहा कि उन्होंने लाभ कमाने के बजाय लोगों को बनाने की कोशिश की, लेकिन लोगों को बनाने में उन्होंने अपने बैंक के लिए बहुत सारे दोस्त बनाए और इस तरह एक बड़ा और सफल व्यवसाय विकसित किया। उन्होंने ऐसे युवाओं की तलाश की जो उनके विचार से सही सिद्धांतों पर आधारित थे और जिनमें पिछले अध्याय में वर्णित छह गुण थे। वे युवक बिना किसी अपवाद के लगभग सफल होंगे और वे आज मध्य पश्चिम के महान व्यापारी बन गए हैं। इसके अलावा उन्होंने केवल उन उद्यमों को ऋण दिया जिनके बारे में उनका मानना था कि वे शहर के लिए फ़ायदेमंद थे, जिसने लोगों को सही इच्छाओं, उद्देश्यों और महत्वाकांक्षाओं को बनाने में मदद की। वह कभी भी शराब के हितों के लिए ऋण नहीं देते थे। उन्होंने केवल अधिक वांछित थिएटरों का समर्थन किया और उन्होंने बेहतर समाचार पत्रों और अन्य बढ़ते संगठनों की जरूरतों को पहचाना। उनका मानना था कि अधिकांश बैंक नुकसान या तो नाजायज उद्यमों को ऋण देने से होते हैं या फिर ऐसे लोगों को जो धार्मिकता के मूल सिद्धांतों पर आधारित नहीं है। निसंदेह पैसे के ऋण के लिए ब्याज स्वीकार करना प्रारंभिक धार्मिक शिक्षाओं के विपरीत है। दूसरी ओर, उन दिनों निगम जैसी कोई चीज़ नहीं थी और हम यह मान सकते हैं कि वर्तमान परिस्थिति में ग्रंथों और प्रेरितों ने अलग अलग शिक्षा दी होगी। किसी भी मामले में उस शिक्षण को अलग रखा गया है और ब्याज वसूलने की प्रथा को आमतौर पर धार्मिक लोगों द्वारा स्वीकार किया जाता है। हालाँकि यह नहीं भूलना चाहिए कि समाजवादी अभी भी ब्याज लेने का विरोध करते हैं और लोगों का एक बड़ा समूह है जो मानते हैं कि धर्म इसका बचाव करके गलत कर रहा है।
इसलिए वास्तविक ज़िम्मेदारी अभी भी उन लोगों पर है जो ब्याज स्वीकार करते हैं। इसके अलावा यह तथ्य कि ब्याज स्वीकार करने के सही या गलत के बारे में एक प्रश्न मौजूद है। हमें अपने निवेश के बारे में और अधिक सावधान होना चाहिए। इसका मतलब है कि नंबर एक, हमें अपने उन उद्योगों में निवेश करना चाहिए जो लोगों को स्वस्थ, खुश और अधिक समृद्ध बनाते हैं। नंबर दो की हमें इस बात पर ज़ोर देना चाहिए कि ऐसे निगमों का संचालन लोगों द्वारा किया जाए जो धार्मिकता और व्यापार के लिए धर्म के आवेदन के लिए खड़े हैं। नंबर तीन यह है कि धार्मिक लोगों को अपने पर्दे के पीछे उन निगमों का संयोजन और उपयोग करना चाहिए जिनमें वे सेवा प्रदान करने के उद्देश्य से संचालित होते हैं, न कि केवल पैसा बनाने के प्रस्तावों के रूप में। एक समय था जब मंदिर और घर वास्तव में बच्चों की शिक्षा को निर्देशित करते थे। फिर इस शिक्षा को धीरे धीरे पब्लिक स्कूलों में बदल दिया गया। स्कूल एक सार्वजनिक उद्यम होने के कारण यह महसूस किया गया कि ज़िम्मेदारी का यह स्थानांतरण सुरक्षित रूप से किया जा सकता है। पब्लिक स्कूलों के काम को निर्देशित करने में मंदिर और घर के प्रभाव को बहुत कम कर दिया गया। पब्लिक स्कूल काफ़ी हद तक राजनीति के लिए एक गेंद बन गई। इसलिए आज पब्लिक स्कूल युवाओं को शिक्षित नहीं कर रहे हैं। आज के महान शैक्षिक बल समाचार पत्र, फ़िल्में और बिलबोर्ड है और ये सभी निजी उद्यम हैं जो लाभ के लिए संचालित होते हैं। समाचार पत्रों का स्वामित्व विभिन्न समुदायों में भिन्न होता है। महान समाचार पत्र हैं जो अच्छे के लिए एक शक्ति है, लेकिन कई अन्य ऐसे हैं जो बुराई के लिए भी एक शक्ति है। फ़िल्में जो हमारे युवाओं की शिक्षा में एक ज़बरदस्त कारक है, निश्चित रूप से उन सभी की सराहना नहीं की जानी चाहिए जो वे करते हैं। जहाँ तक बिल बोर्ड का संबंध है, वे अपनी आय बड़े पैमाने पर तंबाकू के हितों से प्राप्त करते हैं और ज़्यादातर हमारे युवाओं को धूम्रपान करने के लिए प्रोत्साहित करने के लिए पूरी तरह से जिम्मेदार हैं। इस अध्याय का उद्देश्य समाचार पत्रों, फ़िल्म कंपनियों और विज्ञापन एजेंसियों की प्रतिभूतियों को निवेश के रूप में सलाह देना नहीं है। हालाँकि यह स्पष्ट रूप से स्वीकार किया जाना चाहिए कि ये चीज़ें हमारे बच्चों के भविष्य और हमारी अपनी सफलता और खुशी को निर्धारित करने में महान कारक हैं। इसके अलावा हम ऐसी सफलता और खुशी की रक्षा केवल तभी कर सकते हैं जब वे बेहतर लोगों द्वारा नियंत्रित हो। स्कूल एक शानदार संस्था है और इसने बहुत अच्छा काम किया है, लेकिन इसकी महान शक्ति रंगीन सप्लीमेंट्स, फ़िल्मों और बिलबोर्ड के दिनों से पहले मौजूद थी। हमने स्कूल में काम किया और इसके समर्थन में निवेश किया, क्योंकि हमने इसके प्रभाव को पहचाना। यदि हम आधुनिक परिस्थितियों पर भी यही तर्क लागू करते हैं तो हम समाचार पत्रों, फ़िल्मों और बिलबोर्ड जैसी संस्थानों के स्वामित्व में एक कारक बन जाएँगे, जो आज हमारे युवाओं के विचारों को निर्देशित कर रहे हैं।
मंदिर के लिए एक पैरिश हाउस बनाना एक अच्छी बात है, जहाँ महीने में एक बार नाट्य और सामाजिक कार्यक्रम हो सकते हैं। हालाँकि अगर यह मंदिर समुदाय के प्रमुख सिनेमाघर में पैसा लगाए और समुदाय के युवाओं के विचारों और उद्देश्यों को निर्देशित करने के लिए आधुनिक तरीकों का इस्तेमाल करे तो गंभीर इच्छाओं के साथ मंदिर और भी बहुत कुछ हासिल कर सकता है। इसका मतलब यह है कि किसी भी समुदाय की सफलता और खुशी की मांग है कि उनके सबसे अच्छे लोग उनके समाचार पत्रों, फ़िल्मों और बिल बोर्ड पर नियंत्रण हासिल कर लें। रेडियो में ज़बरदस्त अच्छाई का एक अद्भुत अवसर मौजूद है, जो अब अपनी प्रारंभिक अवस्था में है। वर्तमान समय में American radio corporation of America, जो पेटेंट अधिकारों और प्रसारण तंत्र को नियंत्रित करता है, वह अच्छे लोगों के हाथों में है। लेकिन इसका स्टॉक सार्वजनिक रूप से लेन देन किया जाता है और किसी भी समय इस देश के सबसे खराब तत्वों द्वारा नियंत्रण खरीदा जा सकता है। अतः रेडियो प्रभावशाली, अच्छे कार्य के लिए एक अद्भुत अवसर प्रदान करता है। निश्चित रूप से प्रसारण स्टेशनों का नियंत्रण इस देश के सर्वोत्तम हितों के पास होना चाहिए। यह बिक्री विक्रेता को दस्तक देने के लिए लोकप्रिय है। हम उसे मांस, कोयले और कपड़ों की ऊँची कीमत के लिए दोषी ठहराते हैं। निसंदेह वह कुछ चीज़ों के लिए दोषी है, लेकिन वर्तमान उच्च लागत के लिए निर्माता, नौकरी पेशा और बैंकरों की तुलना में वह अधिक दोषी नहीं है। हम सभी को अपराध बोध का हिस्सा होना चाहिए। हालाँकि प्रश्न के इस चरण पर चर्चा करना मेरा उद्देश्य नहीं है, लेकिन केवल इस बात पर ज़ोर देने के लिए कि बिक्री विक्रेता हमारे लोगों की इच्छाओं और खुशी को आकार देने में एक बड़ा कारक है। तीस या अधिक समूह में संभवतः दो मिलियन बिक्री विक्रेता हैं, जिनमें से संयुक्त राज्य की जनगणना द्वारा विभाजित है। इनमें से दस समूह में से केवल दस लाख बिक्री स्टोर हैं। किराना और जनरल स्टोर तीन लाख पैंतीस हज़ार हैं। सूखे माल की दुकान एक लाख पैंतीस हज़ार है। जूतों की दुकान एक लाख चालीस हज़ार, ड्रग्स की दुकान एक लाख, गैरेज और ऑटो आपूर्ति पिचासी हज़ार, हार्डवेयर और खेल का सामान पिचहत्तर हज़ार, फर्नीचर पैंतालीस हज़ार, पुरुषों का पहनावा चालीस हज़ार, आभूषण पच्चीस हज़ार, संगीत वाद्य यंत्र बीस हज़ार। इन सभी दुकानों में एक से लेकर कई हज़ार क्लर्क हैं और यह कहना उचित होगा कि औसत कम से कम तीन होगा। इसका मतलब है कि हर दिन तीन मिलियन लोग प्रचार कार्य कर रहे हैं, जो हमारे लोगों के स्वास्थ्य, सुख और समृद्धि को निर्धारित करता है। संभवतः पाँच मिलियन से अधिक लोग प्रतिदिन माल की बिक्री में लगे हुए हैं और वे हमारे बच्चों के स्वाद और इच्छाओं के निर्देशन में एक निश्चित कारक हैं।
इसके अलावा ये बिक्री विक्रेता देश की व्यावसायिक परिस्थितियों को नियंत्रित करने में एक महान कारक हैं। वे अधिक विस्तार की अवधि लाने के लिए काफ़ी हद तक जिम्मेदार हैं, जो बदले में अवसाद और बेरोजगारी की अवधि का कारण बनते हैं। निर्माता, नौकरी पेशा और बैंकर के हाथ व्यावसायिक रूप से बंधे होते हैं। उद्योग के महान कप्तान व्यापार को अच्छा या बुरा नहीं बनाते हैं। चौराहों पर किराना दुकान के रवैये से व्यापार अच्छा या बुरा बनता है। फिर भी हम देश के बिक्री व्यापार को महान निगमों के हाथों में जाने की अनुमति दे रहे हैं, जिनके शेयरों के साथ वॉल स्ट्रीट पर जुआ खेला जाता है। शक्तिशाली चेन स्टोर संगठनों द्वारा भीड़ भाड़ के कारण हर दिन बड़ी संख्या में ग्रोसर्स हार मान लेते हैं। हम इन चेन स्टोर और निगमों को दोष नहीं दे सकते, क्योंकि वे वास्तव में लोगों को बेहतर सेवा दे रहे हैं। फिर भी इन चेन स्टोर्स को या तो बड़ी बुराई या अच्छाई का स्रोत बनना है और उच्च आदर्शों के लोगों द्वारा नियंत्रित किया जाना चाहिए। अधिकांश छोटे स्थानों पर बैंकों का नियंत्रण समुदाय के सर्वश्रेष्ठ लोगों द्वारा किया जाता है। सौभाग्य से जब तक कि निदेशक मंडल अच्छे लोगों से नहीं बना होगा, तब तक एक मध्यम आकार के शहर या कस्बे में एक बैंक मौजूद नहीं हो सकता। लोग अपनी जमा राशि को किसी अन्य प्रकार के व्यक्तियों के नियंत्रण में नहीं छोड़ेंगे। हालाँकि वर्तमान समय में यह नियंत्रण काफ़ी हद तक बैंक की संपत्ति की रक्षा करने और इस प्रकार व्यवसाय को यथासंभव लाभदायक बनाने तक सीमित है। फिर भी प्रत्येक बैंक सफलता और असफलता, खुशी और निराशा का निर्धारण करने में एक महान कारक है। यह उस शहर की प्रगति के कार्य प्रणाली को आकार दे सकता है जिसमें यह संचालित होता है। बैंकों का उपयोग धार्मिकता के साधन के रूप में किया जाना चाहिए, न कि केवल पैसा कमाने की मशीन के रूप में। अधिकांश मैन्युफैक्चरिंग में फिलिंग आर्डर होते हैं, जो बिक्री विक्रेताओं से सीधे या जोबर्स के माध्यम से भेजे जाते हैं। इसलिए जब बिक्री विक्रेताओं को अपनी जिम्मेदारियों और अवसरों का एहसास होता है तो अधिकांश निर्माता स्वचालित रूप से उनका अनुसरण करेंगे। एक नियम के रूप में बिक्री विक्रेता वे हैं जो मांग पैदा करते हैं, न कि निर्माता। एक उद्योग में हालाँकि कुछ निर्माता बहुत हानिकारक प्रभाव डालते हैं, यानी वे निर्माता जो कपड़ों के स्टाइल, विशेष रूप से महिलाओं के लिए स्टाइल का निर्धारण करते हैं। जो लोग कभी महिलाओं के कपड़ों के निर्माताओं के कुछ सम्मेलनों में शामिल हुए हैं, वे जानते हैं कि वहाँ कभी-कभी क्या होता है। पुरुषों का एक समूह एक होटल के कमरे में शराब पिएगा और धूम्रपान करेगा और यह निर्धारित करेगा कि देश की महिलाएँ दो साल बाद क्या पहनेंगी।
इसके बावजूद वे सफल होते हैं, भले ही वे हँसते हैं और खुद इस बात का मज़ाक उड़ाते हैं। हर महिला जो इसे वहन कर सकती है, चाहे वह मंत्री की पत्नी हो या सड़क पर चलने वाली आम औरत, इन परंपराओं के आदेशों का पालन करती है। फैशन में शामिल सामान्य समस्या पर चर्चा करना बहुत जटिल है। यदि हालाँकि फैशन अनिवार्य है तो हमें हमेशा सबसे खराब के बजाय समुदाय के सर्वोत्तम तत्व द्वारा निर्धारित किया जाना चाहिए, खासकर जब यह इतनी आसानी से पूरा किया जा सकता है, जैसा कि कभी-कभी किया भी जाता है। इसके अलावा यही समस्या उद्योग की अन्य लाइनों पर भी लागू होती है। हमारे पास कुछ चीजें हैं जो आवश्यकताएँ हैं, जैसे कि एक निश्चित मात्रा में भोजन, ईंधन और आश्रय। लेकिन ज्यादातर चीजें हमारे पास हैं क्योंकि किसी और के पास भी हैं, और कई मामलों में इन अतिरिक्त चीजों का होना या न होना लोगों को खुश या दुखी करता है। उनके बारे में उपदेश देने और डांटने के बजाय समस्या को संभालने का सबसे प्रभावी तरीका यह होगा कि हम कपड़ों, घरों, साज सज्जा, रीति रिवाजों आदि में इन फैशनों को निर्धारित करने वाले कारक बने। सुनने वालों को यह स्वीकार करना चाहिए कि सक्रिय व्यवसाय में प्रत्येक व्यक्ति की खुशी और सफलता उनके गाँव, शहर, राज्य, राष्ट्र की सरकार के साथ घनिष्ठ रूप से जुड़ी हुई है। चरित्र में कमी वाले व्यक्तियों के लिए किसी शहर या राष्ट्र की सरकार पर नियंत्रण खतरनाक हो सकता है। ऐसी स्थितियाँ न केवल रचनात्मक पूर्ण बेहतर कार्यक्रमों को चलाने से रोकती है, बल्कि दुष्ट लोग अपनी शक्ति का उपयोग ब्लैकमेल करने या जितना हो सके भ्रष्टाचार करने के लिए कर सकते हैं। वे समुदाय के सबसे बुरे तत्वों के साथ ताकतों को जोड़ते हैं। इस प्रकार सभी के स्वास्थ्य, खुशी और समृद्धि को खतरे में डालते हैं। समय और धन में थोड़े से व्यवस्थित निवेश के साथ किसी भी समुदाय के सर्वश्रेष्ठ लोग राजनीति को नियंत्रित कर सकते थे। कुछ लोग इस तरह की कार्रवाई को अपनी ओर से एक त्याग मान सकते हैं, लेकिन समस्या का एक अध्ययन निश्चित रूप से दिखाएगा कि इस तरह की कार्रवाई कुछ समय के लिए निवेश के लायक होगी। जब स्वास्थ्य, खुशी और उपयोगिता के संदर्भ में विचार किया जाता है तो इस तरह के निवेश की जरूरत के बारे में कोई सवाल ही नहीं उठाता है। निवेश में ऋण और उपहार दोनों शामिल हैं। योजना सार्वजनिक उपयोगिताओं, होटलों, थिएटरों और अन्य उद्यमों के मेजबान के लेनदारों की स्थिति में सर्वोत्तम हितों को रखने पर विचार करती है, जो जनता की राय, वोट और कार्यों को बहुत अधिक निर्धारित करते हैं। यह सलाह नहीं दी जाती है कि लोग विविध स्टॉक खरीदें, यहाँ तक कि अच्छे कार्यों की पूर्ति के लिए भी। हम में से प्रत्येक को इक्विटी यानी न्याय संगतता धारण करनी चाहिए और अपने स्वयं के व्यवसाय का जोखिम उठाना चाहिए। लेकिन ऐसा कोई कारण नहीं है कि हमें अन्य लोगों के व्यवसाय में जोखिम उठाना चाहिए।
उद्योग की आज की सबसे बड़ी आवश्यकता यह है कि कंपनियों के शेयरों का स्वामित्व उन लोगों के पास हो जो उनके साथ अधिकारियों, वेतन श्रमिकों या ग्राहकों के रूप में जुड़े हुए हैं। इस प्रकार अनुपस्थित स्वामित्व को समाप्त किया जा सकता है। हालाँकि इस हद तक कि हम बाहरी इक्विटी में निवेश करते हैं, क्या हमें इसे मुख्य विचार के रूप में समुदाय की भलाई के साथ काम नहीं करना चाहिए? मंदिर सोच रहे हैं कि वे जनता पर अपनी पकड़ क्यों खो रहे हैं, क्यों लॉज, म्यूचुअल बेनिफिट एसोसिएशन, बीमा कंपनियाँ आदि इतनी तेज़ी से बढ़ रहे हैं, जबकि मंदिर पिछड़ रहा है। वास्तविक कारण यह है कि मंदिर लोगों तक पहुँचने के लिए बैलगाड़ी का उपयोग कर रहा है, जबकि लॉज, पारंपरिक लाभ संघ आदि आधुनिक बीमा विधियों की तेज मोटर कार का उपयोग कर रहे हैं। मंदिर को अपने दुर्भाग्य से निपटने के लिए कोई रास्ता निकालना चाहिए। यदि लॉज के किसी सदस्य को उस लॉज द्वारा भौतिक रूप से मदद की जाती है जब उसे इसकी आवश्यकता होती है, लेकिन मंदिर से कुछ भी नहीं मिलता है, तो वह स्वाभाविक रूप से मंदिर के बजाय लॉज को अपना समर्थन देता है। इसका मतलब यह नहीं है कि मंदिर को आपसी बीमा में मिला लेना चाहिए, लेकिन मंदिर को अपने दुर्भाग्य को किसी भौतिक तरीके से मदद करने के लिए कुछ और करना चाहिए, खासकर बीमा के कारोबार में। यह भी सुझाव दिया गया है कि मंदिर की सदस्यता के लिए एक निश्चित मात्रा में जीवन और स्वास्थ्य बीमा बनाए रखने की आवश्यकता होनी चाहिए। निश्चित रूप से यह सदस्यता के लिए कुछ फार्मूलों की सहमति से बेहतर आवश्यक होगा, जिसे कुछ लोग समझते हैं। सभ्यता की इन नई ताकतों को नियंत्रित करने का मतलब हमारे लिए समय और शायद पैसे में एक निश्चित मात्रा में बलिदान होगा। हालाँकि जो कुछ भी इसके लायक है, उनके लिए बलिदान की आवश्यकता होती है। परिवार तब सफल हुए हैं जब उन्होंने सबसे बड़ा त्याग किया है। आज लोगों को जलाया नहीं जाता है, क्योंकि समुदायों को इस बात की परवाह नहीं है कि क्या माना जाता है। फिर भी शक्ति के विकास के लिए बलिदान आज भी उतना ही आवश्यक है जितना पहले था। बलिदान के सबसे बड़े अवसर उन निगमों में समय और पैसा लगाने के संबंध में है जो वास्तव में हमारे लोगों के स्वाद, इरादे, उद्देश्यों, खुशी और सफलता को निर्धारित करते हैं। फिर भी अगर हमें ऐसा करना चाहिए तो शायद हम इसे बलिदान नहीं समझेंगे। कई बार लोगों ने कठिन चीजों का सामना किया है और एक महान बलिदान करने के उद्देश्य से आगे बढ़े हैं और बदले में बलिदान एक आशीर्वाद साबित हुआ है। ये सभी उद्यम एक समूह के रूप में लाभदायक हैं और हमारे लिए उतने ही लाभदायक होने चाहिए जितने कि अब उन्हें संचालित करने वाले उद्यम के लिए है। यदि सेवा प्रदान करने के इच्छुक व्यक्तियों द्वारा उद्यम संचालित किया जाता है तो इनमें से कई अधिक लाभदायक होंगे।
कई मामलों में, जैसा कि बिक्री विक्रेताओं के मामले में होता है, नियंत्रण पहले से ही अच्छे लोगों के हाथों में होता है, लेकिन इन अच्छे लोगों में संगठन और दूरदृष्टि की कमी होती है। उदाहरण के लिए, ऊपर बताए गए लाखों बिक्री विक्रेताओं में से शायद एक तिहाई मंदिर के सदस्य हैं और उन्हें इस तरह के आंदोलन में सहयोग करने में खुशी होगी यदि उन्हें दिखाया जा सके कि कैसे काम करना है। यदि हमारे देश के सर्वश्रेष्ठ लोग बुद्धिमानी से और सामूहिक रूप से धार्मिकता के हित में उपयोग करेंगे तो वे पर्दे के पीछे जो वे अब कचरे की टोकरी में फेंक रहे हैं या यंत्रवत हस्ताक्षर करके वापस लौट रहे हैं, एक जबरदस्त आगे कदम बढ़ाएँगे। इसके लिए किसी अतिरिक्त निवेश की आवश्यकता नहीं होगी, बल्कि हमारे पास पहले से मौजूद निवेशों के संबंध में जिम्मेदारी की भावना होगी। इसके अलावा यह माना जाता है कि यदि हम ऐसा करते हैं तो हमारा नुकसान कम होगा और हमारा लाभ अधिक होगा। निवेश से होने वाले नुकसान का विश्लेषण अनुपस्थित स्वामित्व की मूलभूत परेशानी का सुझाव देता है। वर्तमान प्रणाली के तहत अनुपस्थित स्वामित्व कुछ हद तक आवश्यक है, लेकिन इससे जुड़ी बुराइयों को बहुत कम किया जा सकता है। यदि सभी को यह एहसास हो जाए कि स्वामित्व के साथ कुछ जिम्मेदारी भी है, हाँ, भगवान की दृष्टि में हम शेयर धारकों को उन निगमों के कार्यों के लिए जिम्मेदार ठहरा सकते हैं जिनमें हम स्टॉक रखते हैं और उनके रोजगार में लाखों लोगों की सफलता या विफलता के लिए जिम्मेदार हैं। धन्यवाद। Hindi audio book dot com. आपका दिन शुभ हो। सफलता क्या है? अध्याय दस। सफलता उत्पादक गुणों का विकास। Hindi audio book dot com. जब कोई धार्मिक रूप से सही व्यवसाय पर आधारित होता है और सही प्रकार के लोगों से जुड़ा होता है और फिर भी आगे बढ़ने में असमर्थ होता है, तो उसके पास क्या उपाय है? इस प्रश्न का उत्तर हमें फिर से उन छह गुणों की ओर वापस ले जाता है, अर्थात ईमानदारी, परिश्रम, बुद्धिमत्ता, आत्मबल, तीव्रता और किसी के काम में रुचि। यदि सुख के लिए भौतिक समृद्धि की एक निश्चित मात्रा आवश्यक है, तो इन अमूर्त गुणों की एक निश्चित मात्रा आवश्यक मात्रा में समृद्धि को सुरक्षित करने के लिए आवश्यक है। हमारी अंतरात्मा, स्वास्थ्य, पत्नियां, व्यवसाय, रुचियां और मित्र अधिकांशतः हमारे स्वयं द्वारा ही निर्मित होते हैं, लेकिन इन छह अमूर्त गुणों के विकास के लिए हम प्रार्थना पर निर्भर हैं। ईश्वर के साथ हमारे स्व आध्यात्मिकता के संपर्क पर निर्भर है। मैं सत्य निष्ठा पर चर्चा करके स्पष्ट कर देता हूँ। हम मान लेते हैं कि अखंडता की कमी हमारी कमजोरी में से एक है। जैसे कि पहले सुझाव दिया गया था, बहुत से व्यक्ति जो स्वाभाविक रूप से ईमानदार हैं, उन्हें ईमानदारी कारक के बजाय इन छह गुणों में से कुछ को विकसित करने की आवश्यकता होगी।
ईमानदारी विरासत में मिली या हासिल की जा सकती है। ईमानदारी और बेईमानी दोनों ही काफ़ी हद तक आदत के मायने हैं। बेईमानी की आदत अक्सर जीवन में सजा के डर, असफलता के डर या उपहास के डर से बन जाती है। लोग चुनाव या दृढ़ संकल्प के माध्यम से बेईमान नहीं होते हैं। जो लोग कमज़ोर, शारीरिक या मानसिक रूप से कमज़ोर होते हैं, वे सबसे अधिक बेईमानी की आदतों में पड़ने के लिए उत्तरदायी होते हैं। जो लोग स्वाभाविक रूप से शारीरिक और मानसिक रूप से मज़बूत होते हैं, वे आमतौर पर दूसरों की राय और आलोचना से स्वतंत्र होते हैं और इसलिए आमतौर पर ईमानदार होते हैं। शारीरिक रूप से मज़बूत और अच्छे स्वास्थ्य वालों के लिए ईमानदार होना आसान है। जिस तरह से एक बच्चे के साथ उनके माता पिता व्यवहार करते हैं और एक लड़का अपने पहले नियोक्ता से जो प्रशिक्षण प्राप्त करता है, वह बाद के वर्षों में आदमी की ईमानदारी को निर्धारित करने के लिए बहुत कुछ करता है। इसका मतलब यह है कि ईमानदारी काफ़ी हद तक एक आदत है और अगर कोई चाहे तो इसे हासिल या विकसित किया जा सकता है। हालाँकि यह निश्चित रूप से याद रखना चाहिए कि हम में से प्रत्येक को ईमानदार या बेईमान होना चाहिए। यह कोई निष्पक्ष आधार नहीं है। हम रोज़ाना या तो ईमानदारी की आदतें या बेईमानी की आदतें प्राप्त कर रहे हैं। सफलता के लिए अभिन्नता के महत्वपूर्ण महत्व को ध्यान में रखते हुए हम सभी को ईमानदार आदतों को प्राप्त करने का प्रयास करना चाहिए। जो पहले से अधिक सत्यनिष्ठा विकसित करना चाहता है, वह क्या कर सकता है? केवल एक ही निश्चित तरीका है और वह है प्रार्थना के माध्यम से। बातचीत शुरू करने से पहले, एक बयान देने से पहले, एक पत्र लिखने से पहले इस मौन प्रार्थना को दोहराएँ। हे भगवान, मैं ईमानदार होना चाहता हूँ। मुझे अभी ईमानदार बनाओ। मुझे पूर्ण सत्य बताने का साहस दें, यह जानते हुए कि सत्य अंत में सभी के लिए सर्वोत्तम है। इसका मतलब यह नहीं है कि हमें सच बोलने में इतना मंदबुद्धि और विचारहीन होना चाहिए कि किसी की भावनाओं को ठेस पहुँचे। हमें गोल्डन रूल का उपयोग अखंडता के संबंध में करना चाहिए, जैसा कि हर दूसरे संबंध में होता है। ईमानदारी का अन्य सभी की तरह इस्तेमाल या दुरुपयोग किया जा सकता है, लेकिन हमें हमेशा आत्मा और मन से ईमानदार होना चाहिए। इसके अलावा जब हम सब सच नहीं बताते हैं तो हमारा प्रतिधारण किसी और के हित में होना चाहिए, न कि व्यक्तिगत लाभ के लिए। उदाहरण के लिए, किसी भी आदमी को कभी सफलता नहीं मिली क्योंकि उसे काम करने के लिए कहा गया था। लोग सफल नहीं हो सकते अगर उन्हें काम करने के लिए मजबूर किया जाता है। परिश्रम कोई बंधुआ मजदूरी नहीं, यह सफलताओं की आधारशिलाओं में से एक है। लेकिन मान लीजिए किसी को अपने काम से प्यार नहीं है तो वह क्या कर सकता है?
सच कहूँ तो उसे दो में से एक काम करना चाहिए। उसे या तो उस व्यवसाय में जाना होगा जिससे वह प्यार करता है, या फिर उसे अपने वर्तमान कार्य में रुचि उत्पन्न करनी होगी। पेशा बदलना बल्कि जोखिम भरा काम है। इसके अलावा हर बार प्रयास करने पर यह और अधिक जोखिम भरा हो सकता है। एक बहुत ही सही कहावत है जगह जगह रुड़कने वाला पत्थर काई इकट्ठी नहीं कर सकता है। एक व्यक्ति जो एक स्थान पर नहीं बसता है या एक स्थान पर रुचि से कार्य नहीं करता है, वह धन या स्थिति या जिम्मेदारियों या प्रतिबद्धताओं को जमा नहीं कर सकता, जिसकी व्याख्या इस तरह से की जाती है। जिस युवक ने खुद का सही विश्लेषण किया और एक ऐसी लाइन में प्रवेश किया जिसके लिए वह फिट है और अच्छे धार्मिक लोगों के साथ है, उसे जीवन में बाद में कोई बदलाव नहीं करना चाहिए। यदि विश्लेषण से पता चलता है कि उसे मर्चेंडाइज में जाना चाहिए तो इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि वह क्या बेचता है, बशर्ते यह कुछ ऐसा है जो लोगों को स्वास्थ्य, खुश या अधिक समृद्ध बनाता है। किसी के लिए यह कहना बकवास है कि वह किराना व्यवसाय से प्यार करता है, लेकिन कपड़ों के व्यवसाय से नफरत करता है। एक आदमी तार्किक रूप से व्यापार से प्यार कर सकता है और विनिर्माण से नफरत कर सकता है, या इसके बजाय अगर उसे एक वैध उत्पाद की बिक्री पसंद नहीं है तो उसके लिए किसी अन्य उत्पाद को बेचना आसान नहीं होगा, या यदि वह एक आवश्यक वस्तु का निर्माण पसंद नहीं करता है तो उसके लिए अन्य वस्तु का निर्माण करना आसान नहीं होगा। इसलिए वह उस व्यवसाय को पसंद करना सीख सकता है जिसमें वह पहले से लगा हुआ है। इसका एक अपवाद वह व्यक्ति है जो शुरुआत में या तो अपनी विशेषताओं का विश्लेषण किए बिना परिस्थितियों के बल पर काम की गलत लाइन में चला गया या जिसने उसका गलत विश्लेषण किया। यदि एक सही विश्लेषण होता जाए तो बाद में जीवन में यह दर्शाता है कि किसी ने अपने जीवन कार्य को चुनने में एक अलग गलती की है। एक पुरुष या महिला को सफल या खुश रहने के लिए मेहनती होना चाहिए। इसके अलावा रोजगार के आंकड़े स्पष्ट रूप से इंगित करते हैं कि दो अलग अलग बदलाव एक आदमी को कभी भी कर लेने चाहिए। चूँकि व्यवसाय के सभी क्षेत्रों में लंबे समय में लगभग समान अवसर होते हैं, इसलिए बदलने का उनका एकमात्र बहाना उस विशिष्ट समूह के लिए अयोग्यता है जिसके साथ वह संबद्ध है या उन लोगों का चरित्र जिनके साथ वह काम कर रहा है। यह हमें इस सवाल पर लाता है कि वह व्यक्ति क्या करेगा जो व्यवसाय के क्षेत्र में है, जिसके लिए वह फिट है, लेकिन फिर भी काम करना पसंद नहीं करता है। ऐसे आदमी के लिए एक ही मदद है और वह है प्रार्थना। एक व्यक्ति जो चार बुनियादी समूह में से एक है, जिसके लिए वह उपयुक्त है, वह हमेशा प्रार्थना के माध्यम से काम के लिए रुचि प्राप्त कर सकता है। प्रार्थना वह महान आर्थिक शक्ति है जो मनुष्य को मेहनती बनाती है।
यह एकमात्र शक्ति है जो चीज़ों को करने में उस आनंद को, उत्पादन में उस खुशी को, उद्योग के लिए उस प्रेम को पुनर्जीवित और प्राप्त करेगी। उसी तरह प्रार्थना के द्वारा आत्मबल और साहस का विकास किया जा सकता है। प्रत्येक संपत्ति के साथ एक ज़िम्मेदारी होती है। हर क्रिया के साथ प्रतिक्रिया होती है। प्रतिभा के व्यक्ति कुछ मायनों में लौकिक रूप से कमज़ोर होते हैं। ऊर्जा और दृष्टि वाले पुरुषों में उन लोगों की तुलना में कहीं अधिक प्रलोभन होते हैं, जिनके पास यह ऊर्जा और दृष्टि नहीं होती है। यह स्वाभाविक ही है कि जो सबसे प्रतिभाशाली है, उन्हें व्यवसाय को बहुत अधिक फैलाने और बहुत सारे उपक्रमों में शामिल होने के लिए लुभाया जाना चाहिए। सक्षम व्यवसायी जहाँ भी जाता है, उसे इतने अवसर दिखाई देते हैं, वह लगभग हर उस व्यक्ति में संभावनाएँ देखता है जिससे वह मिलता है। मोटे तौर पर इन अवसरों को देखने की उनकी क्षमता ही उन्हें एक सफल व्यवसायी बनाती है। हालाँकि हर आदमी के पास सीमित समय और ऊर्जा होती है। यदि वह बहुत अधिक कार्य करता है तो वह बहुत अधिक भार के नीचे दबने और नीचे गिरने का जिम्मेदार है। सत्यनिष्ठा, मेहनत और आत्मबल पर टिकने वाले बहुत से पुरुष नीचे गिर जाते हैं, क्योंकि वे एक कार्य पर ध्यान केंद्रित नहीं करते हैं। वे एक ऐसे लड़के की तरह है जिसके पास कई बंडल हैं, जितना वह संभवतः पकड़ सकता है, उससे एक और ज़्यादा पकड़ने की वह कोशिश करता है। वह हमेशा एक बंडल को गिराता है और जैसे ही वह उसे उठाता है, वह दूसरे बंडल को गिरा देता है। सबसे सफल व्यवसायी वे हैं जो केवल एक उत्पाद के उत्पादन, निर्माण या बिक्री पर ध्यान केंद्रित करते हैं। वे व्यक्ति जो व्यापार करते हैं लेकिन निर्माण नहीं करते हैं, या वे व्यक्ति जो निर्माण करते हैं और किसी और को माल देते हैं, वे सबसे सफल होते हैं। जैसे जैसे हम अपना ध्यान भटकाते जाते हैं, हम कमज़ोर और कमज़ोर होते जाते हैं, जब तक कि किसी एक दिशा में हमारे प्रयास बहुत कम होते हैं। एक आदमी अलग अलग चीज़ों को अस्थिर कर देता है, लेकिन जब उनमें से एक या अधिक गलत हो जाते हैं या आदमी खुद बीमार हो जाता है तो मुसीबत आ जाती है। मेधावी लोगों की कई असफलताएँ इस तथ्य के कारण होती है कि कुछ गलत होने की वजह से वे बीमार थे या कुछ गलत हो गया क्योंकि वे बीमार थे। इसलिए तीव्रता या एकाग्रता निश्चित रूप से सफलता के लिए आवश्यक गुणों में से एक है। यह एक ऐसा गुण है जिसे युवा और बूढ़े दोनों को ध्यान से देखना चाहिए। व्यवसाय की एक पंक्ति पर अपना सारा समय, विचार और ऊर्जा केंद्रित करके और उस व्यवसाय को अच्छी तरह से जानकर ही युवक एक सफल शुरुआत कर सकता है। इसलिए कहावत है, यदि आप किसी व्यक्ति को अपने खेल में नहीं हरा सकते तो आप निश्चित रूप से उसे उनके खेल में नहीं हरा सकते।
इसका सीधा सा मतलब है कि हमें एक व्यवसाय पर ध्यान केंद्रित करना चाहिए और यदि हम उसमें सफल नहीं हो सकते हैं तो हम निश्चित रूप से दो व्यवसायों में या दूसरे साथी के व्यवसाय के क्षेत्र में सफल नहीं हो सकते हैं। बुज़ुर्गों को भी इसी तरह की चेतावनी पर ध्यान देना चाहिए, खासकर वे जो व्यवसाय से रिटायर हो चुके हैं। जो पुरुष अपनी लाइन में सफल हुए हैं, वे सोचते हैं कि वे किसी और लाइन में उतने ही सफल हो सकते हैं। अक्सर एक रिटायर्ड व्यक्ति इस प्रकार अपने पूरे जीवन काल की संपत्ति को खो देता है। इसलिए ग्रीन पेस्टुराइट्स एक ऐसी बीमारी है जिससे युवा और बूढ़े दोनों को बचना चाहिए। ध्यान भटकने के इस प्रलोभन को केवल प्रार्थना के माध्यम से पूरा किया जा सकता है और इस पर विजय प्राप्त की जा सकती है। इस जहर के लिए निरंतर और उत्साही प्रार्थना ही एकमात्र प्रतिरोधक है। इसे सफलतापूर्वक पार करने का यही एकमात्र तरीका है। कई लोगों की प्रार्थना होनी चाहिए कि हमें उस मोहक अटकलों में न ले जाएँ, बल्कि हमें उस नए उद्यम में जाने से बचाएँ। यदि यह हमारी प्रार्थना है तो हमें उन सभी लोगों से दूर रहना चाहिए जिनके पास प्रमोटर्स की पेशकश करने और उनसे बचने के लिए नए प्रस्ताव हैं। उनके विज्ञापन या सर्कुलर न पढ़ें। यही तर्क शेष गुणों पर भी लागू होता है। बुद्धि, किसी के काम में रुचि और दूसरों के लिए सामान्य सहानुभूति और स्वयं के कार्य में रुचि। शिक्षक और व्यवसायी यह कहने में सही है कि इन छह गुणों को किताबों में नहीं पढ़ाया जा सकता। वे आध्यात्मिक गुण है और इसलिए इन गुणों को हमारे जीवन और अनुभवों का एक हिस्सा बनना चाहिए। जिस प्रकार क्वार्ट माप से विद्युत का माप नहीं किया जा सकता, उसी प्रकार गणितीय सूत्रों या किताब विद्या द्वारा आध्यात्मिक गुणों का अनुमान या शिक्षण नहीं किया जा सकता है। सफलता पर कई लेखकों की सबसे बड़ी गलती सफलता और आध्यात्मिक विकास के बीच घनिष्ठ संबंध को पहचानने में उनकी विफलता रही है। इसलिए निष्कर्ष इस प्रकार है। नंबर एक, सफलता ही सच्चा सुख है। सफलता और खुशी भौतिक की बजाय आध्यात्मिक है, लेकिन एक वस्तु की तरह खरीदी या बेची नहीं जा सकती, न तो इसे तोला जा सकता है और न ही मापा जा सकता है। इस तथ्य को जितनी जल्दी सभी वर्ग, अमीर और गरीब समझ लेंगे, दुनिया के लिए बेहतर होगा। नंबर दो, आधुनिक परिस्थितियों में सुख के लिए एक निश्चित मात्रा में भौतिक समृद्धि आवश्यक है। हालाँकि इस प्रकार की सफलता उम्र और समुदाय के साथ बदलती रहती है। भौतिक समृद्धि की अधिकता मदद के बजाय नुकसान है। जब तक भौतिक समृद्धि प्राप्त करने से व्यक्ति आध्यात्मिक रूप से विकसित होता है, तब तक ये भौतिक चीज़ें सहायता के रूप में कार्य करती है। लेकिन जब वे आध्यात्मिक विकास को मंद करने लगते हैं तो वे सच्ची सफलता के लिए हानिकारक होते हैं।
नंबर तीन, सफलता और खुशी का मूल नियम है प्रत्येक क्रिया के लिए समान और विपरीत प्रतिक्रिया होती है। इसका मतलब है कि हम तभी सफल हो सकते हैं जब हम दूसरों को सफल होने में मदद करते हैं। इसका अर्थ है कि हमारे अपने चरित्र, स्वास्थ्य और समृद्धि दूसरों के धर्मी, स्वस्थ और समृद्ध होने पर निर्भर है। इसका मतलब है कि हम जो बोते हैं वही काटते हैं। नंबर चार, जिस संरचना को हम सफलता कहते हैं वह एक धार्मिक आधार पर आधारित है, जिसके लिए एक स्पष्ट विवेक, अच्छे स्वास्थ्य, एक धर्मी नियोक्ता या व्यावसायिक सहयोगी और एक सहायक पत्नी की आवश्यकता होती है। लेकिन संरचना स्वयं अखंडता, उद्योग, बुद्धिमत्ता, तीव्रता, पहल और रुचि जैसे गुणों से बनी है। नंबर पांच, ये सूक्ष्म सफलता गुण प्रकृति में आध्यात्मिक है और इन्हें किताबों से नहीं सीखा जा सकता है और न ही पैसे से खरीदा जा सकता है। उन्हें केवल प्रार्थना के माध्यम से विकसित और प्राप्त किया जा सकता है। इस प्रकार यह स्पष्ट है कि सफलता का यह पूरा प्रश्न मनुष्य के धर्म के साथ घनिष्ठ रूप से जुड़ा हुआ है। अंतिम विश्लेषण में सच्ची सफलता वास्तव में हमारे जीवन, हमारे घरों और हमारे व्यवसाय में सच्चे धर्म की प्रतिक्रिया है। धन्यवाद। Hindi audio book dot com. आपका दिन शुभ हो।